हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं। तो बच्चों, मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की इस पाठशाला में आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ। आप सब बच्चे कक्षा बारहवीं में पढ़ रहे हैं और आप सब बहुत ही जोश और उमंग के साथ मेरे साथ पढ़ेंगे, राइट? इसमें मुझे कोई डाउट नहीं है। क्यों? क्योंकि आप सब मेरे साथ Doubtnut में जो पढ़ रहे हैं, तो फटाफट बच्चों जल्दी से जुड़ते रहिए, फटाफट कमेंट, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, तो बच्चों हम आज क्या पढ़ने वाले हैं? हम रसायन विज्ञान का ऑर्गेनिक जो पार्ट है उसे आज शुरू करेंगे, राइट? तो डरने की कोई बात नहीं है, बिल्कुल जोश के साथ पढ़ना है, बहुत इजी है। ऑर्गेनिक Chemistry जितना इजी कोई सी भी Chemistry नहीं होती है, इसलिए हम बहुत ही आसानी से इसे समझ लेंगे। ओके, हम चैप्टर का नाम क्या है, आज क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, इन सबको डिस्कस करेंगे ताकि हम चीजों को आसानी से समझ सकें, राइट? हम आज क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम देखते हैं कि हम आज टॉपिक जो है उसका परिचय, फिर उसका क्लासिफिकेशन, उसका नामकरण और उसके बाद उसके जो बॉन्ड्स हैं उनकी प्रकृति कैसी होती है, उन सबको डिस्कस करेंगे, राइट? आपका टॉपिक क्या है उसको भी हम समझ के ही उस तक पहुंचेंगे ताकि मेरे बच्चे चैप्टर का नाम भी अच्छे से याद कर सकें। तो आपको स्क्रीन पर दो इमेजेस दिखाई दे रही हैं। एक में तो रुमाल में पता नहीं क्या है जिससे व्यक्ति बेहोश हो गया, और एक व्यक्ति क्या कर रहा है, प्लांट्स पर कुछ छिड़क रहा है। क्या कर रहे हैं ये, जरा ध्यान देंगे। हम लोग मूवीज में देखते ही हैं, है ना, कि किडनैपर्स आते हैं, रुमाल में कुछ डालते हैं और बेहोश करके बच्चों को किडनैप करके ले जाते हैं। अरे ये कर क्या रहे हैं? ये उस रुमाल पर जितने भी किडनैपर्स होते हैं वो क्या करते हैं, क्लोरोफॉर्म डालते हैं, जो किसका पार्ट है आज के टॉपिक का, जो नाम क्या है जिसका, हैलोएल्केन और हैलोऐरीन, राइट। वहीं पर हैलोएल्केन का पार्ट तो समझ में आया, क्लोरोफॉर्म किसका पार्ट है, हैलोएल्केन का। वहीं पर आपको दिखाई दे रहा है एक व्यक्ति प्लांट पर कुछ छिड़क रहा है। कभी-कभी प्लांट जो होते हैं उन पर कीड़े मकोड़े लग जाते हैं ना, छोटे-छोटे जानवर लग जाते हैं, तो वो क्या होते हैं, वो क्या कर रहे होते हैं, वो फसल को नष्ट कर देते हैं। तो जितने भी कीटनाशी दवाइयां होती हैं, उन सब में कौन सा पदार्थ होता है? हैलोऐरीन, यानी वन ऑफ द काइंड क्या क्या होता है आपका? हैलोऐरीन होता है। ओके, बात समझ में आई? यानी आपके चैप्टर का नाम क्या है बच्चों? हैलोएल्केन और हैलोएरीन्स, राइट। तो अब चलते हैं हम आगे थोड़ा। अब आप सोच रहे होंगे मैम हैलोएल्केन हैलोऐरीन तो आपने नाम बता दिया, अब ये चैप्टर हम कैसे पढ़ेंगे? डोंट वरी, हम आराम से पहले कुछ जनरल बातें करेंगे, उसके बाद हैलोएल्केन और हैलोऐरीन पढ़ाएंगे ताकि आपको वो चीजें समझ में आ जाए, राइट। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि हम हैलोएल्केन और एरिन की जब बात कर रहे होते हैं तो हमें ऑर्गेनिक Chemistry में ये चैप्टर सबसे पहले रखा गया है। तो ऑर्गेनिक Chemistry में हम क्या पढ़ने वाले होंगे बेटा? ऑर्गेनिक शब्द आते ही, कार्बनिक शब्द आते ही आप सबके दिमाग में ये क्लिक कर जाता है कि हम सब किसको पढ़ेंगे? कार्बन को पढ़ेंगे। किसको पढ़ेंगे? कार्बन। और कार्बन के साथ में जो बंध बनाने वाले हैं हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और एक्स। ये एक्स क्या है, राइट? कार्बन के साथ तो सभी बंध बनाते हैं क्योंकि कार्बन की बॉन्डिंग नेचर बहुत अच्छा होता है। तो ये क्या है, एक्स क्या है? एक्स जो है वो एक हैलोजन शब्द दिया गया। एक्स को क्या दिया गया? हैलोजन, जिसका अर्थ होता है क्या? नमक, राइट? नमक युक्त यौगिक। ओके, अब नमक बनाने वाले यौगिक हैलोजन। अब इसको हैलोजन ही क्यों कहा गया? क्योंकि आप हैलोजन तत्वों के बारे में तो सबने देखा है, fluorine, chlorine, bromine, iodine, right? ठीक है, देखा है ना? अब आपने देखा होगा ये किसी भी धातु के साथ जुड़ जाए तो नमक ही बनाता है, एक लवण ही बनाता है। जैसे NaCl एक लवण है, KCl एक लवण है, इस तरह से KBr ये भी एक लवण है। तो इस तरह से जितने भी X यानी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जिसके साथ भी जुड़ा, जिस धातु के साथ भी जुड़ा, उन सब में लवण बनाया, नमक बनाया, तो इसे नाम दिया हेलोजन और जिसे रिप्रेजेंट किया X, और X का मतलब हुआ चार तत्वों का समूह। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। अब अब क्या करें? अब हम आते हैं जब कार्बन हैलोजन के साथ जुड़ता है, किसके साथ जुड़ता है? हैलोजन के साथ जुड़ता है, तो कार्बन हैलोजन के साथ जुड़कर क्या बनाता है? हेलो। पर कार्बन को हम लोग जनरली आर से रिप्रेजेंट करते हैं और ये आर इसको कहते हैं हम लोग एल्केन। क्या कहते हैं राजा बच्चों? एल्केन। तो ये हुआ हैलोएल्केन। क्लियर? कार्बन जब हैलोजन के साथ जुड़ गया। अब बच्चों कार्बन की वैलेंसी बेटा कितनी होती है? चार होती है। चारों वैलेंसी पर हैलोजन, हाइड्रोजन, अन्य तत्व भी जुड़ सकते हैं। तो हैलोएल्केन समझ में आ गया। वहीं पर जब अपन इसकी बात करते हैं तो एक बात पता होना चाहिए, कार्बन एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री होता है। कैसे? आपको ये बात पता होनी चाहिए। तो एक डिग्री दो डिग्री मतलब क्या? जैसे कार्बन जिस हैलोजन के साथ जुड़ा हुआ है वो एक अन्य कार्बन से ही जुड़ा हो, एक ही कार्बन से, तो एक डिग्री। वहीं पर यदि कार्बन जो हैलोजन से जुड़ा है वो अन्य दो कार्बन से जुड़ा है, दो डिग्री। और वहीं पर यदि वो कार्बन तीन अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ है तो उसे हम कहते हैं तीन डिग्री। बात समझ में आ गई मेरे बच्चों? तो फटाफट कमेंट में यस मैम लिख देंगे। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट बात है जो आपको पता होनी चाहिए। अब आता है सेकंड, अपन आगे बढ़े तो हमें ये पता होना चाहिए हैलोऐरीन, एरीन शब्द का क्या मतलब होता है। बेंजीन रिंग जो एरोमेटिक कंपाउंड है उसमें एरीन शब्द लिया गया है, ठीक है, और जिसका अर्थ क्या होता है? सुगंधित पदार्थ, राइट। ये क्यों आया सुगंधित शब्द, कहाँ से आया? एरोमेटिक कंपाउंड जो होते हैं वो शब्द आया एरोमा से, और एरोमा का अर्थ होता है गंध युक्त पदार्थ, सुगंध युक्त पदार्थ, राइट। तो सुगंधित हाइड्रोकार्बन जो होते हैं उन्हें हेलो, उन्हें क्या कहते हैं? एरिन्स कहते हैं। और वहीं पर यदि हेलोजन जुड़ जाए तो कहा जाता है हैलोऐरीन, राइट। यानी कि बेंजीन रिंग आपके पास ये रही। ओके बच्चों, तो ये बेंजीन, अब बेंजीन को कहते हैं एरीन, ओके। और ये इसके साथ में हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, वहां पर यदि क्या जुड़ जाए बच्चों, हेलोजन जुड़ जाए, तो हम उन्हें क्या कह देते हैं? हैलोऐरीन कह देते हैं, राइट। बात क्लियर हो गई। और ये सुगंधित पदार्थ होते हैं। टॉपिक क्लियर होगा, बात समझ में आ गई। ओके, अब हम फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, ये चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में इनसे बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी। यदि आज ये बात क्लियर, आगे सारे टॉपिक्स क्लियर, राइट। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लिया, ओके डन। चलते हैं आगे। अब आते हैं अपने टॉपिक पर। क्या है टॉपिक?
हैलोएल्केन और हैलोऐरीन क्या है, राइट। हैलोएल्केन कार्बन के साथ में किसका जुड़ जाना राजा? हेलोजन का जुड़ जाना एल्केन। वहीं बेंजीन रिंग में किसका जुड़ जाना? हेलोजन का जुड़ जाना, क्या कहलाता है? हैलोऐरीन। चलो थोड़ी सी परिभाषा को बनाने की कोशिश करते हैं। क्या अपने पास कार्बन जिसकी चार वैलेंसी है, एच एच एच, इसको क्या कहते हैं? Methane, right, plus X halogen. यदि किसी भी कार्बन हाइड्रोजन युक्त यौगिक में, किसी कार्बन हाइड्रोजन युक्त यौगिक में कार्बन में से क्या हाइड्रोजन का यदि विस्थापन कर दिया जाए, किसके द्वारा? हेलोजन के द्वारा। क्या कर दिया जाए? विस्थापन कर दिया जाए, तो बनने वाला जो नया यौगिक है उसे हम कहते हैं क्या? हैलोएल्केन। एल्केन क्यों कह रही हूं? अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर हाइड्रोजन को डिफाइन ना करूं, केवल कार्बन हाइड्रोजन में यहाँ दिखाऊं, तो मैं उसे एल्केन से ही बोलूंगी, क्योंकि जब तक आपको पूरी वैलेंसी क्लियर नहीं हो जाती तब तक हम उसका नामकरण नहीं कर सकते हैं, राइट। तो ये हो गया हैलोएल्केन। अब आ जाता है दूसरा हैलोऐरीन। तो यहाँ पर भी अपने पास यदि यहाँ पर हाइड्रोजन है और वो यहाँ से हटाकर उसको अपन किसके द्वारा हटाएं? हेलोजन के द्वारा, तो अपना क्या बन जाता है बच्चों? हैलोऐरीन। फटाफट कमेंट में लिखो, समझ में आ रहा है या नहीं, जल्दी बात क्लियर हो गई होगी। डन, ओके जी, ओके क्लियर। तो अब हैलोएल्केन क्या होता है, हैलोऐरीन क्लियर हो गया है। तो हम अब इसकी परिभाषा जो मैंने समझाई है क्या वही है, फटाफट चेक कर लेते हैं, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फटाफट ले लिया, ओके चलो जी चलो। अब आती है इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार। हैलोएल्केन हैलोऐरीन ऐसे हाइड्रोकार्बन है जिसमें एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणुओं को हेलोजन परमाणुओं से प्रतिस्थापित कर दिया गया है। हैलोएल्केन और हैलोऐरीन के बीच प्राथमिक अंतर यह है कि हैलोएल्केन ओपन चेन हाइड्रोकार्बन से प्राप्त होते हैं, जबकि ये सुगंधित हाइड्रोकार्बन यानी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जिसे बेंजीन रिंग कहा जाता है। ये तो परिभाषा मेरे बच्चों को याद हो गई है क्योंकि हमने समझ ली है, राइट। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे बच्चों, मैं स्क्रीनशॉट इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप ये नोट्स बनाएंगे, ओके। जल्दी से जल्दी फटाफट चलते हैं आगे। अब आपके सामने एक डायग्राम बनाया हुआ है।
है ना, जिसमें अपन देख रहे हैं रिएक्शन में क्या लिखा गया है कि आर और एक्स, ये क्या है, एल्केन, अभी मैंने बताया था आर को एल्केन कहते हैं, और एच अभी डिफाइन नहीं है, कार्बन की वैलेंसीज पता नहीं है क्या होनी है। ओके, तो अपन एल्केन तभी होता है जब कार्बन होगा, कार्बन तो होगा पर कितने क्या जुड़े हुए होंगे ये क्लियर नहीं, तो एल्केन शब्द दिया। ओके, फिर हाइड्रोजन जोड़ दिया। अब इन बॉन्ड को तोड़ना है और वहां पर बंध जब टूटता है तो वो बंध में क्या होता है बच्चों, ध्यान दो, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक बंध में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो, ये सबको पता है ना, इलेवेंथ में पढ़कर आए हो इसलिए यहाँ पर ये सब चीजें आपको पता है। जिसको नहीं पता है वो इलेवेंथ में ऑर्गेनिक Chemistry जरूर पढ़ लें, हमने वीडियो बना रखे वहां जाकर देख लें। ओके, तो वहां पर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा, तो एक यहाँ से बंध टूटा तो ये अपना इलेक्ट्रॉन लेकर जाता है और यहाँ पर हेलोजन जो है जाकर के जुड़ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, जैसे ही बंध टूटा और बंध टूटने से क्या बन गया, हाइड्रोजन तो निकल गया, माइनस का मतलब निकलना, प्लस का मतलब जुड़ना, और ये हो गया आर एक्स। ओके, क्लियर हो गई बात। ठीक है, बॉन्ड जो होते हैं एक बंध में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये सबको पता होना चाहिए। क्लियर? आगे मैं इसकी मैकेनिज्म भी बताऊंगी, लेकिन अभी इतना पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, आगे एरिन, एरिन का मतलब बेंजीन रिंग, यहाँ पर भी हाइड्रोजन का निकलना माइनस और हेलोजन का जुड़ना प्लस, ये यहाँ पर जुड़ गया और ये बन गया बेंजीन रिंग के ऊपर X, halo arene. Clear topic? Halogen तो पता ही है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, चार तत्वों का समूह है। क्लियर? ओके जी, ओके, फटाफट लाइक करते जाएं, कमेंट करते जाएं मेरे प्यारे बच्चे। समझ में आ गया? अब चलते हैं आगे। अब क्या है जी, अब ये कह रहे हैं हैलोएल्केन और हैलोऐरीन का वर्गीकरण। बच्चों ध्यान दो, आपने शुरुआत की हैलोएल्केन से, ठीक है, क्लियर हो गया। एरिन भी ठीक है, क्लियर हो गया। बेंजीन रिंग पर हेलोजन, हैलोऐरीन, कार्बन की एक श्रृंखला है उस पर एक्स का लग जाना, haloalkane, that's it. Okay, अब क्लासिफिकेशन क्या है? क्लासिफिकेशन तीन प्रकार से किया गया है। कितने प्रकार से किया गया है भाई? तीन प्रकार से किया गया है, जरा ध्यान दो, ठीक है। तीन प्रकार से क्या, जब कार्बन हेलोजन से जुड़ा हुआ है या फिर बेंजीन रिंग है उसमें भी हेलोजन जुड़ा हुआ है, तो ये कार्बन के साथ जब हेलोजन जुड़ता है तो ये हेलोजन की संख्या कितनी है, यानी हेलोजन परमाणु की संख्या के आधार पर कितने प्रकार के हो सकते हैं? मोनो, डाई और ट्राई। ठीक है, मोनो मतलब एक कार्बन से एक ही हेलोजन जुड़ा हो, अगर डाई है तो दो हेलोजन, ट्राई है तो तीन हेलोजन। ठीक है, एक कार्बन श्रृंखला है, कार्बन कार्बन की एक श्रृंखला समझ में आती है ना? अगर नहीं आती है तो ऐसा देख लो, ये कार्बन की एक क्या है बच्चों, श्रृंखला है, जिसमें क्या होता है, श्रृंखला होती है तो उसमें कार्बन के वैलेंसेस को पूरा करने के लिए हाइड्रोजन जोड़ते हैं, तो हेलोजन भी जोड़ा जा रहा है। अब एक हेलोजन जोड़ा मोनो, दो हेलोजन जोड़े डाई हेलोजन, तीन जोड़े तो ट्राई हेलोजन। ओके, तो ये संख्या के आधार पर हो गया। अब चलते हैं, दूसरा आता है कि कार्बन के साथ जब हेलोजन जुड़ा हुआ है, ये सेम स्थिति किसमें है, एरिन्स में भी है। ओके, तो don't worry, be happy. Okay, चलते हैं। जब ये जुड़ा हुआ है तो ये कार्बन जो है वो किस कंडीशन में है, sp2, राइट। इस स्थिति के आधार पर इनको कितने भागों में बांटा है, दो प्रकार से बांटा है। क्या क्या कहा गया है, एक तो कहा गया है इसका वाइनिल, वाइनिल हैलाइड, और दूसरा दिया गया है क्या, एरिल हैलाइड। ध्यान देना बच्चों, क्लियर, बात समझ में आ गई। तीसरा वही कार्बन हेलोजन, ये बेंजीन के साथ भी है राजा, ध्यान देना, ओके, डरना नहीं। फिर ये आया तो इसमें जो ये कार्बन है इसकी संकरण स्थिति sp3, ठीक है। तो कितने भागों में बांटा, तो बांटा एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड, फिर बांटा एलिलिक हैलाइड और फिर बांटा बेंजिलिक। क्लियर, बात समझ में आ गई। जरा ध्यान देना, वाइनिलिक हैलाइड का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान देना। कार्बन डबल बॉन्ड फिर कार्बन और ये हेलोजन हो गया वाइनिलिक। एरिल का मतलब क्या है, बेंजीन रिंग से डायरेक्ट क्या जुड़ा हुआ होना, हेलोजन। ओके, ये सब मैं आपको एक प्रॉपर एक पूरी सारणी जो होती है टेबल, उसके अंदर बना के भी दूंगी, इसमें आप स्क्रीनशॉट लेना, पर एक शॉर्ट नोट आपके पास होना चाहिए जो आपको पता हो क्लियरली, ठीक है। एरिल का मतलब बेंजीन से डायरेक्टली एक्स जुड़ा हो, और वाइनिल का मतलब डबल बॉन्ड हो, यानी sp2 कार्बन हो गया ना। sp2 तो समझते हो ना, sp2 कार्बन, जिस कार्बन में कितने डबल बॉन्ड हो, जिसमें ट्रिपल बॉन्ड हो वो क्या होता है sp, और जिसमें सिंगल बॉन्ड हो वो क्या होता है, राइट, sp3। तो एल्किल में क्या होता है, डायरेक्ट सिंगल, ये कार्बन, ये कार्बन और यहाँ हेलोजन। एलिलिक में क्या होगा, डबल बॉन्ड, फिर कार्बन, फिर कार्बन, फिर हेलोजन। और बेंजिलिक में क्या होगा, बेंजीन रिंग, उसके बाद में कार्बन, फिर हेलोजन। तो ये सब क्या है मेरे राजा बच्चों, sp3 कार्बन है। ओके डन, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो, ऐसे ही डायग्राम बना करके पूरा आपको इसी तरह से लिखना है, ये एक शॉर्ट नोट है, ठीक है। अब फटाफट चलते हैं हम आगे, अपनी सारणी को चेक करते हैं। ये तो क्लियर तो हो ही गया ना, फिर भी आगे सिस्टमैटिक देखो। सबसे पहले क्या है, हेलोजन परमाणु की संख्या के आधार पर di halo alkane, di halo arene, tri halo alkane, tri halo alkane, है ना, और मोनो डाई हैलोएल्केन और मोनो डाई हैलोऐरीन, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है ना, इसमें एक हेलोजन परमाणु क्या होता है, दो हेलोजन परमाणु, तीन हेलोजन परमाणु। इसका एग्जाम्पल आपको देख सकते हैं, देखो ये रहा, एक, दो हेलोजन और तीन हेलोजन साथ साथ जुड़े हुए हैं कि नहीं है। फटाफट देखो, जल्दी से देखें, फटाफट दिख रहा है, एक ही हेलोजन है ना, मोनो डाईहेलाइड्स, डाईहेलाइड्स और मोनोहेलाइड्स, डाईहेलाइड्स और ट्राईहेलाइड्स। क्लियर, तीन हेलोजन जुड़े हुए हैं ना, एक, दो और तीन, ठीक है, समझ में आ गई होगी बात। जल्दी से चलते हैं वापस आगे। अगला क्या है, ये तो पहला आ गया, समझ में आ गया पहला तो। अब दूसरा देखो, ऐसे यौगिक जिनमें हेलोजन sp2 संकरित कार्बन से जुड़ा हुआ होता है, vinyl halide, aryl halide. Vinyl का मतलब पता चला ना क्या होता है, वाइनिल मतलब CH3 CH2, sorry CH2 CH2 double bond CHCl, right. sp2 carbon है ना बेटे, तो ये क्या है, वाइनिल। ओके, अब चलते हैं, इसमें यही परिभाषा लिखी हुई है। अब आता है एरिल। एरिल का मतलब क्या होता है, बेंजीन रिंग से जो जुड़ा हुआ है डायरेक्ट, वो क्या होता है, एरिल हैलाइड होता है, राइट। जैसे बेंजीन रिंग की बात करूं तो यहाँ पर बेंजीन रिंग बना दी मैंने, ये बेंजीन रिंग बना दी बेटा, ये डायरेक्ट यहाँ यदि हेलोजन जोड़ दिया तो ये क्या हुआ, एरिल हैलाइड। इसके एग्जांपल्स भी हम देखेंगे। ये बात क्लियर हो गई। एक बात और, फटाफट ध्यान देना कि जब अपन डाई हेलो एल्केन और एरिन की बात करते हैं तो डाई हैलोएल्केन जो होते हैं टू टाइप्स के होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं उनको अपन अभी डिस्कस करेंगे। वो क्या है आपके पास, ये रहे। डाई हैलोएल्केन जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, जेम डाई हेलाइड्स और विसिनल डाई हेलाइड्स। जेम डाई हेलाइड्स और विस डाई हेलाइड, राइट। जेम डाई हेलाइड मतलब क्या? सिंपल शब्दों में यदि कहा जाए कि अपने पास यदि एक कार्बन है, इस तरह से श्रृंखला है, तो यदि कार्बन की श्रृंखला में, कार्बन की इस श्रृंखला में यदि एक ही कार्बन पर दो हेलोजन हो या दो भिन्न भिन्न कार्बन पर दो हेलोजन्स हो तो उनकी प्रकृति बदल जाती है, राइट। एक ही कार्बन पर दो हेलोजन हो तो हम क्या कहेंगे, जेम डाई हेलाइड, और अलग-अलग विश डाई हेलाइड्स। मैडम कैसे याद रहेंगे नाम, मैं बताती हूँ, डोंट वरी, हम किस लिए हैं। देखो अगर अपन जैम की बात करें, जैम का मतलब अपन जैम लगा के खाते हैं ना, ब्रेड के ऊपर लगा के खाते हैं, तो पूरा स्प्रेड होता है, एक साथ ही तो होता है ना, वो अलग-अलग तो नहीं होता। तो जैम अब तो याद रहेगा, एक साथ लगाए खाते हैं ना, तो अलग-अलग तो नहीं होता, वो एकदम फैलाए साथ में ही फैला सकते हैं ब्रेड के ऊपर, जेम। ओके, विस, विस मतलब विषम, विषम मतलब भिन्न भिन्न संख्याएं, अलग अलग संख्याएं, तो वो क्या होगा, एक कार्बन पर तो नहीं होगा, इसका मतलब वो भिन्न भिन्न कार्बन पर होगा। तो जेम डाई हेलाइड्स और विसिनल, अब तो याद रहेगा। वेरी गुड, फटाफट लाइक करो, जल्दी से कमेंट करते जाओ। तो जब अपन बात करते तो देखो बेटा, यहाँ पर अपन ने लिखा कि अपन एक बात देखते हैं, ये लिखा सी एच, यहाँ पर इसको मैं इस तरह समझा रही हूँ, सी एच थ्री और यहाँ पर सी एच सी एल और ये सी एल। राजा कितने कार्बन है एक ही कार्बन पर, कितने क्लोरीन है, सॉरी दो, एक पर ही है ना, तो नाम दिया एथिलिडीन क्लोराइड। जेम डाई जो हेलाइड्स होते हैं उनके नाम में जब आप नामकरण करते हैं, मैं वहां और बताऊंगी, पर फिर भी जब आ गया है तो क्यों ना बता दिया जाए। तो नाम के पीछे क्या लगता है, इडीन लगता है। क्या लगता है, इडीन लगता है, एथिलिडीन, ओके है ना। तो एथिलिडीन क्लोराइड, डन। वहीं पर अगर वहीं ये हो सी और C, C H two, C H two, यहाँ पर सी एल, यहाँ पर, यानी दो अलग अलग कार्बन पर क्या होते हैं, दो अलग अलग हेलोजन्स या क्लोरीन जुड़े हुए हैं, तो हम विषम विसिनल डाई हेलाइड्स, जिसका नाम एथिलीन।
है ना। एथिलीन क्या होता है, एथिलीन क्लोराइड, डाई क्लोराइड। ओके, तो अपने को ये सब चीजें थोड़ी सी ध्यान में रखनी है ताकि आपको नामकरण समझ में आ जाए। ओके, ये तो इजी है, ये तो नामकरण आगे और अच्छे से बताऊंगी, पर ये क्लियर होना चाहिए। डन। अब चलते हैं इसका आईयूपीएसी नाम कैसे लिखेंगे। ये तो सामान्य नाम हो गए। अब आईयूपीएसी देखो, वन वन डाइक्लोरोएथेन, है ना, वन वन डाइक्लोरोएथेन। बात समझ में आ गई? वन वन डाइक्लोरोएथेन बेटा, इसको कट कर दो, यहाँ पर ये सही है, C H three C H C L C L. Okay, अब आता है one two dichloroethane, one two एक और दो डाइक्लोरोएथेन। वैसे इलेवन में आईयूपीएसी नामकरण बहुत अच्छे से पढ़ के आए हो, वहीं पर पढ़ लेना था ताकि बात समझ में आ जाए। अगर नहीं है तो अलग से आईयूपीएसी नामकरण का वीडियो वहां जाकर आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। ओके, कोशिश कीजिए कि आप जितना जल्दी समझें उतना इजी होगा। ओके, चलो फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट लो, जल्दी देखिए, बात क्लियर हो गई होगी। अब चलते हैं अपना अगला प्रकार जो क्या है बेटे, वो है अपना हैलोएल्केन और हैलोऐरीन, जिनमें क्या होता है, जिनमें हेलोजन एक sp3 बताया था ना अभी, अलग करके क्लासिफाइड करके, तो क्या है sp3 संकरित कार्बन से जुड़ा हुआ होता है। हो गया एलिलिक हैलाइड और बेंजाइलिक हैलाइड, राइट। और एक क्या है एल्काइल हैलाइड। बच्चों ध्यान देना, एल्किल हैलाइड का एग्जांपल मैंने क्या दिया था, जिसमें कार्बन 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 की एक श्रृंखला है, जिसमें यहाँ पर डबल बॉन्ड है, और ये क्या है कार्बन, हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो क्या हो आपका sp क्या हो sp3, है ना। तो इस प्रकार अपन देख सकते हैं कि कार्बन से जुड़ा हुआ जो हेलोजन है आपका वो क्या हो बेटे sp3 हो, राइट। क्लियर हो गई होगी बात। चलते हैं आगे, राइट। तो अब चलते हैं, ये तो हो गया आपका एल्काइल हैलाइड। अब आ गया एलिलिक हैलाइड। एलिलिक हैलाइड ये हो गया, ये कार्बन के साथ हेलोजन, फिर ये उसके बाद क्या हो, वो कार्बन जिससे ये जुड़ा हुआ हो वो क्या हो, sp3 हो, sp3 हो, तभी जाके हम क्या कह पाएंगे उसको, ये क्या हो, ये कार्बन जो है वो क्या हो, sp3 हो। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, एलिलिक हैलाइड। बात समझ में आ गई? मैंने वही समझा दी थी कि कार्बन जो हेलोजन से जुड़ा हुआ है वो क्या हो, sp3 हो, उसके अगला sp2 हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो एलाइलिक जो हैलाइड है, एल्काइल जो हैलाइड है वो तो क्या होता है, sp3 होता है, इसमें यहाँ डबल बॉन्ड होता है, और बेंजाइलिक में कुछ ऐसा होता है। मैं ये सब बता चुकी हूँ, लेकिन आपको फिर भी पता हो इसलिए। बेंजाइल, ओके, इसको पता है क्या बोलते हैं? इसको बेंजाइल बोलते हैं, इसको बेंजाइल बोलते हैं। हेलोजन लगा तो हेलाइड, राइट। अब इनके अपने को परिभाषा समझ में आई गई है तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। डन, चलें आगे, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, आराम से देखो, जल्दी से आपको समझ में आ जाए। डन, चलते हैं आगे। देखो बच्चों, ये है आपकी बेंजीन रिंग, ओके। ये बेंजीन रिंग जिससे हेलोजन तुरंत जुड़ा हुआ है और यहाँ डबल बॉन्ड है, तो ये कार्बन कैसा राजा? sp2, ये भी कार्बन sp2, ये भी कार्बन sp2, ये भी कार्बन sp2 है ना। तो sp2 carbon से डायरेक्टली यदि क्या हो, जुड़ा हुआ हो कौन? हेलोजन, तो हम किस क्या कहते हैं इन सबको? Aryl halide. Okay done. अब चलते हैं आगे। जब कार्बन, जब कोई बेंजीन रिंग से डायरेक्ट हेलोजन नहीं जुड़ा हो, एक कार्बन के बाद हेलोजन हो, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? जल्दी बताओ, क्या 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 क्या, जल्दी जल्दी जल्दी, क्या कहते हैं? बेंजिल हैलाइड। क्या कहते हैं? Benzyl halide. बात समझ में आ गई होगी। इस प्रकार अपन अपना जो क्लासिफिकेशन है उसको टोटली क्लियर कर चुके हैं। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। डन, ओके। अब चलते हैं हम आगे। अपना अगला टॉपिक है नामकरण। नामकरण क्या होते हैं? आपका भी तो बचपन में नामकरण हुआ था ना, वैसे ही कार्बन जब हाइड्रोजन हेलोजन के साथ जुड़कर कोई यौगिक बनाता है तो उसका भी नामकरण होता है। ये दो पद्धतियां हैं, IUPAC और एक है आपकी कौन सी कॉमन नेम, जिसे हम सामान्य नाम भी कहा जाता है। अपने होते हैं ना, अपने भी तो घर का नाम और बाहर का नाम अलग अलग होता है, वैसे इनका भी है। कॉमन नाम का मतलब प्रचलित भाषा में जो बोला जाता है डेली यूज में, और IUPAC international पद्धति है जो आप कहीं पर भी जाकर यदि इस नाम से तत्व को बुलाएंगे तो वहां पर जाना ही जाएगा, राइट। तो इसी प्रकार यहाँ तत्व यौगिक जो हैं उनका भी नामकरण किया गया है। कॉमन नेम जब भी होता है बच्चों ध्यान देंगे तो कॉमन नेम के अंदर क्या होता है, ध्यान देना, सुनना कि हम क्या कह रहे हैं। कॉमन नेम जब भी आप लिखें तो कार्बन का जो भी नामकरण हो उसके कार्बन की जो संख्या आप लिखेंगे उसके पीछे इल लगा देना।
ठीक है, क्या लगा देना? इल, कॉमन नाम में, ठीक है। आईयूपीएसी में नहीं, आईयूपीएसी में अलग मेथड होता है, राइट। ये आप इलेवेंथ में पढ़े हैं ना, यस और नो, फटाफट फटाफट बताओ, पता होना चाहिए, है ना। तो इल लगा देना। फिर भी मैं देखो थोड़ा थोड़ा बेसिक आपको बताते बताते जा रही हूँ ताकि आपको बिल्कुल भी ऐसे ना लगे कि हम क्या पढ़ रहे हैं, नया तो नहीं है, तो ध्यान देना। जैसे अब अपने पास क्या है, सबसे पहले एक फॉर्मूला दिया हुआ है C H three C L, एक कार्बन, एक कार्बन को क्या कहते हैं? मेथ, राइट। क्या कहते हैं बच्चों? एक कार्बन है तो क्या लिख दिया? मेथ, प्लस उसके नाम के पीछे अगर सामान्य नाम है तो क्या लगाओगे? इल, और यहाँ पर क्या है आपके पास? क्लोराइड, राइट, लिख दिया। तो इनको मिलाया तो क्या बन गया? मेथिल क्लोराइड। ओके, बात समझ में आई। क्लोरीन नहीं लिखते हैं, Cl2 के रूप में व्यक्त करना पड़ता है। Cl it means chloride. Chloride क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि जब आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर क्लोरीन जो है वो माइनस चार्ज में आता है, तो वहां नाम के पीछे क्या लगता है राजा? आइड लगता है। क्या लगता है? आइड लगता है। ओके डन, चलें। ओके जी, तो यहाँ लिख दिया क्लोराइड। ये छोटी छोटी बातें जो मैं बता रही हूँ उनको आप नोट करेंगे। ओके, अब आईयूपीएसी नाम, ऐसे में सारे नाम हो जाएंगे। देखो C H two, C H three, C H two B R, ethyl bromide, ठीक है। अब कितने कार्बन है, ये तृतीयक क्यों हुआ, ध्यान देना, एक दो तीन और यहाँ पर B R, C H three, C H three, C H three. बेटा अभी पीछे बताया था एक कार्बन जिससे हेलोजन जुड़ा है वो तीन अन्य से जुड़ा है तो उसे कितना डिग्री? तीन डिग्री। तीन डिग्री हिंदी में क्या लिखा? तृतीयक। कार्बन टोटल कितने? चार। ब्यूटिल, चार को क्या कहते हैं? ब्यूटिल, याद है ना, ब्यूटिल। और फिर क्या लिख दिया? ब्रोमाइड। ओके डन, चलते हैं आगे। अब आते हैं, ये सामान्य नाम है chloroform, C H C L three, right, trichloromethane, इसका आईयूपीएसी नाम होगा, वो अपन बाद में देखेंगे। अब आओ यहाँ पर एथिलीडीन ब्रोमाइड, क्यों बच्चों ध्यान दो, C H three C H B R B R, right. कितने बी आर? दो बी आर. कितने कार्बन पर? एक ही कार्बन पर दोनों बी आर लग गए, तो क्या कहलाया? एथिलीडीन ब्रोमाइड। क्लियर? ये किसका है एग्जाम्पल? डाई हैलोएल्केन का। ओके, आगे आओ, देखो ये क्या है, एलिलिक हो गया ना, यहाँ पर हेलोजन, उसके बाद में ये क्या है, दूसरा जो कार्बन है वो sp2 है, पहला sp3 है, राइट है। तो यहाँ पर एलिल आयोडाइड। अरे वाह मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, जल्दी कमेंट करो कि समझ में आया या नहीं, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, अब आईयूपीएसी नामकरण पर आते हैं। देखो फॉर्मूले में जब भी आईयूपीएसी नाम लिखते हैं तो क्या करते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन को हमेशा क्या लगाते हैं, आगे, इसे हम कहते हैं पूर्व लग्न, है ना, chloro, bromo, iodo, fluoro, right. तो क्लोरो लगा दिया, एक कार्बन है तो मेथेन, दो कार्बन है तो एथेन, ठीक है। आइए फटाफट चलते हैं, क्लोरोमेथेन। अब बी आर कितने, दो carbon, bromo ethane, two bromo two methyl propane. कैसे हुआ, ध्यान दो, यहाँ पर फॉर्मूला लिख रही हूं मैं आपके सामने, C H three, C H three, C H three और बी आर. आईयूपीएसी नामकरण में क्या करते हैं, एक श्रृंखला का चयन करते हैं। कर लिया श्रृंखला का चयन, एक दो तीन, सबसे लंबी श्रृंखला यही है, एक दो तीन, ये भी हो सकती है। सबसे लंबी श्रृंखला का चयन करो, एक दो तीन, कोई सी भी श्रृंखला लो, सब में तीन ही है, तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर का ब्रोमीन कितने पर है, दो पर है, तो क्या लिखा, टू ब्रोमो। फिर इस कार्बन की श्रृंखला में एक मेथिल समूह नहीं आया ना, तो ये प्रतिस्थापी हुआ ना, तो प्रतिस्थापी में वो पहले लिखेंगे टू मेथिल और यहाँ लिख दिया प्रोपेन, राइट। बात समझ में आ गई होगी, ये सब बातें आपको आती है, ये मैं जानती हूँ, इसीलिए मैं फटाफट आपको क्लियर कर रही हूँ। ओके, अब आता है ट्राइक्लोरोमेथेन, क्योंकि तीन क्लोरीन है वहां पर। ये देखो यहाँ पर सी एच, इधर सी एल, इधर सी एल, सी एल और यहाँ भी सी एल, एक दो तीन, ट्राइक्लोरो, एक ही कार्बन है, मेथेन। अब ये one one dibromo ethane, one one एक पर ही तो है दोनों, one one dibromo ethane, three iodo prop one ene. कैसे आया, थ्री आयोडो, वन टू थ्री, कितने पे आयोडीन, तीन, क्योंकि आईयूपीएसी नामकरण ये कहता है कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड हो तो नामकरण वहां से अंकन शुरू करें जहां से द्वियाबंध को कम से कम अंक मिले। ओके, तो वन टू थ्री, तो वन टू थ्री आ गया। तो यहाँ पर थ्री पे क्या है, थ्री आयोडो प्रॉप यानी तीन कार्बन तो प्रॉप, और एक नंबर पे क्या है? इन, तो वन इन, राइट। आईयूपीएसी नामकरण भी समझ में आ गया है। जल्दी से फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। डन। अब चलते हैं आगे। ये क्या है? हैलोएल्केन के नामकरण समझ में आ गए। अब पढ़ते हैं हेलो एरिन का नामकरण। हेलो एरिन्स का नामकरण कैसे? बेटा हेलो एरिन में सामान्य नाम जब भी आप करें तो वहां पर आपको पता होना चाहिए कि इस पोजीशन को इप्सो कहते हैं, इसको ऑर्थो, इसको मेटा और इस पोजीशन को पेरा कहते हैं। बात समझ में आई? इप्सो जहां पर कोई ना कोई ग्रुप होगा तभी ऑर्थो मेटा पेरा होगा, अदरवाइज नो, राइट। तो अब देखो यहां पर अपन ने इसको कोई भी नाम ऑर्थो नहीं देंगे, यहाँ कोई नाम ही नहीं है। इसके बाद यहाँ पर कोई समूह हो तो उसे ऑर्थो मेटा पेरा में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो आईयूपीएसी में तो क्या होता है, वन टू थ्री इसलिए नामकरण देते हैं, और सामान्य भाषा में जो होता है ऑर्थो मेटा और पेरा लिखते हैं, राइट। डन। चलो आगे। तो यहाँ लिखा है क्लोरोबेंजीन। क्यों नहीं लिखा ऑर्थो मेटा और पेरा? क्योंकि इप्सो पोजीशन पर ही ग्रुप जुड़ा हुआ है, उसके बाद कोई ग्रुप नहीं है। सेकंड में चेक कर लेते हैं। सेकंड में यहाँ पर और यहाँ पर देखो, यहाँ पर ऑर्थो क्लोरो टोलुइन, ऑर्थो क्यों लगाया? क्योंकि यहाँ ग्रुप जुड़ा हुआ है, ये इप्सो पोजीशन हो गई और ये ऑर्थो, राइट। तो ये ऑर्थो क्लोरो टोलुइन पर आईयूपीएसी नाम क्या कहता है? आईयूपीएसी में देखो यहाँ तो कुछ भी नहीं है, तो वन क्या लिख सकते हैं? मोनो हेलो एरिन लिखा हुआ है, मोनो हेलो एरिन भी लिख सकते हैं या फिर क्या लिख सकते हैं? क्लोरोबेंजीन भी लिख सकते हैं। दोनों सामान्य नाम और आईयूपीएसी नाम क्लियर हो गया। अब लिखते हैं फेनिल क्लोराइड भी लिखा जा सकता है। अब इसका आईयूपीएसी नाम समझ में आ जाएगा। क्या है, कितने कार्बन पर है क्लोरीन? दो पर, एक पर तो ये है दो, तो टू क्लोरो टोलुइन। टोलुइन शब्द नाम सुना है ना पहले भी? यस, बेंजीन में सी एच थ्री लगता है तो क्या है? टोलुइन। सेकंड देखो यहाँ पर क्या है, वन टू और थ्री। आईयूपीएसी में क्या लिखोगे? थ्री क्लोरो टोलुइन, लेकिन यहाँ इप्सो ऑर्थो और ये मेटा, ठीक है। तो ये क्या हुआ? एम मतलब मेटा, क्लोरो टोलुइन। आ गई बात समझ में? तो ये हुए बेटा इसके आईयूपीएसी नाम और ये हुए इसके सामान्य नाम। सबको क्लियर हो गए होंगे तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से मेरे प्यारे बच्चे, जल्दी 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 जल्दी। ओके डन, ओके चलो जी आगे। अब अगला टॉपिक आता है कार्बन हेलोजन बंध की प्रकृति। कार्बन हेलोजन बंध की प्रकृति कैसी होती है? बच्चों आप सब कार्बन के बारे में जानते हैं, हेलोजन के बारे में भी जानते हैं, राइट। आपने एक बात सुन रखी होगी, विद्युत ऋणता शब्द सुना है? विद्युत ऋणता का क्या मतलब होता है? बंध में उपस्थित इलेक्ट्रॉन को जो तत्व अपनी ओर आकर्षित कर ले वही उसकी विद्युत ऋणता कहलाती है। या यूं कहूं, इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता जितनी ज्यादा, विद्युत ऋणता उतनी ही अधिक होती है, राइट। तो अपन देखते हैं कि अपने पास कार्बन और हेलोजन है। ये बंध में हेलोजन की विद्युत ऋणता जो है वो क्या है? ज्यादा है। किसकी तुलना में? कार्बन की तुलना में। कार्बन की क्या है? कम है। तो इस बंध में कितने इलेक्ट्रॉन? दो। वो किस तरफ शिफ्ट होते हुए नजर आएंगे? हेलोजन की तरफ। जैसे ही हेलोजन की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे तो कार्बन पर क्या चार्ज आएगा बेटा? प्लस, और हेलोजन पर क्या चार्ज आएगा? माइनस, राइट। जब किसी भी यौगिक में तत्वों पर प्लस माइनस चार्ज उपलब्ध हो जाता है या आ जाता है तो उन तत्वों के मध्य ध्रुवीय गुण उत्पन्न हो जाते हैं। कौन से गुण? ध्रुवीय गुण। और इस बंध को ध्रुवीय बंध कहा जाता है, राइट। तो कार्बन हेलोजन के मध्य कौन सा बंध पाया जाता है? ध्रुवीय बंध पाया जाता है। बंध की प्रकृति कैसी हुई राजा? ध्रुवीय, ध्रुवीय, राइट। क्योंकि यहाँ पर हेलोजन की विद्युत ऋणता कार्बन से अधिक है। मैंने विद्युत ऋणता का मीनिंग बता दिया है, तो आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। डन, क्लियर, बात समझ में आई। जब यहाँ पर अपन देखते हैं कि इनका बंध ध्रुवीय है तो इनमें क्या होता है, बंध की सामर्थ्यता क्या होगी, बंध की लंबाई क्या होगी, इसके ऊपर भी अपन डिस्कस करेंगे कि उससे पहले आप इसका फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। ओके, चलो जी फटाफट देखते हैं इसकी परिभाषा।
बंधन की प्रकृति को समझना आवश्यक है क्योंकि यह इस प्रकार के बंधन वाले यौगिक की क्रियाशीलता को निर्धारित करता है, राइट। अब चलते हैं दूसरा, क्रियाशीलता को तो निर्धारित कर रहा है, एक अधिक क्रियाशील है, एक उसकी तुलना में कम, हेलोजन अधिक कार्बन कम। सेकंड क्या कह रहा है? सेकंड कह रहा है कि CX बंध प्रकृति में अत्यधिक ध्रुवीय है। हमने बात कर ली है क्योंकि हेलोजन परमाणु में विद्युत ऋणात्मकता अधिक होती है, कार्बन परमाणु विद्युत धनात्मक होते हैं। क्या होते हैं? विद्युत धनात्मक होते हैं। कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज देखा ना अभी, और हेलोजन पर नेगेटिव चार्ज होता है। डन, चलते हैं आगे। अगला क्या कह रहा है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में अंतर के परिणाम स्वरूप सिग्मा बंध एकल बंध जोड़ी से है हेलोजन परमाणु की और इलेक्ट्रॉन घनत्व आपस वापस आ जाता है। कार्बन हेलोजन में सिग्मा बंध है और ये सिग्मा बंध में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो किस तरफ आ जाते हैं? हेलोजन की तरफ आ जाते हैं। तो बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे। आपको स्क्रीन पर सी एच थ्री और एक्स नजर आ रहा है ना? देखो, जब ये अपन देखते हैं कि यहाँ पर पॉजिटिव है इस कार्बन पर और यहाँ पर माइनस, क्यों? क्योंकि हेलोजन की विद्युत ऋणता ज्यादा है, ये ध्रुवता आ जाती है, इसलिए इस बंध को ध्रुवीय बंध कहते हैं। डन। अब चलते हैं आगे फटाफट। अगला इसमें टॉपिक क्या कह रहा है? हेलोजन समूह की विद्युत ऋणता ऋणात्मकता एक दूसरे से भिन्न होती है जैसे जैसे हम समूह में नीचे की ओर आते हैं। ध्यान दो बच्चों, Fluorine, chlorine, bromine, iodine, right. अब ऊपर से नीचे की ओर आप आ रहे हैं, आ रहे हो? जब आप ऊपर से नीचे की ओर आते हो और एक बाएं से दाएं ओर आते हो तो क्या होता है? ऊपर से नीचे की ओर जब आते हैं तो परमाणु क्रमांक बढ़ता है, है ना? बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है? बढ़ता है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन के लिए अपन बात करें तो अपन देखते हैं कि यहाँ पे जो इनका परमाणु क्रमांक है वो क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, बढ़ जाता है। जैसे फ्लोरीन का कितना होता है? नौ होता है, राइट। क्लोरीन का कितना होता है? सत्रह होता है। होता है कि नहीं होता है? तो ये क्या हो गया? डिफरेंस आ गया ना। इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं तो आकार में क्या हो जाती है? वृद्धि हो जाती है। इससे इसका आकार क्या होता है? इसका आकार इतना तो क्लोरीन का इतना बढ़ गया, आकार बढ़ गया। आकार बढ़ने के कारण क्या होता है? फ्लोरीन परमाणु समूह में सबसे छोटा होता है, तो सही बात है, धीरे धीरे आकार और बड़ा और बड़ा हो जाएगा। धीरे धीरे आकार में क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। डन। अब जैसे जैसे आकार बढ़ता है तो हम इसको कैसे समझ सकते हैं? अब इनके बॉन्ड की सामर्थ्यता को समझेंगे हम।
एक बात और, विद्युत ऋणता में क्या आएगी? फ्लोरीन की विद्युत ऋणता सबसे ज्यादा होती है, ऊपर से नीचे आई घटेगी। क्यों? क्योंकि आकार बढ़ रहा है तो ये इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता धीरे धीरे क्या होती जाती है, कम, क्योंकि ये नाभिक से दूर होते जाते हैं। ओके, चलें आगे, चलते हैं आगे। इसको फटाफट स्क्रीनशॉट ले, ऊपर से नीचे आने पर क्या होता है जल्दी से देखें फटाफट। क्लियर हो गई बात? जल्दी से देखो, जल्दी से आगे चलते हैं। ये कह रहा है कि आयोडीन परमाणु सबसे बड़ा होता है, इस प्रकार फ्लोरीन में सबसे अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। ये तो बात हमने कर ली, मैंने बता दी आपको, ये बात तो हो गई। और उसके बाद फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और अंत में आयोडीन होती है। सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आयोडीन, क्यों? क्योंकि उसका आकार सबसे बड़ा होता है। डन, समझ में आया? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से। डन, अब चलते हैं हम आगे। एक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है? एक्स मतलब हेलोजन्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दिखाई गई है। Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Datas जो होते हैं हमेशा बात हमेशा वैल्यू के साथ करनी चाहिए, ये नीट वाले बच्चों के लिए स्पेशली। जब तक तुम्हें डाटाज में क्लियरिटी नहीं होगी तब तक आपको वो डिफरेंस पता नहीं चलेगा, राइट। आकार बढ़ रहा है क्लियर, पर डाटा क्लियर होना चाहिए, यानी कि पॉइंट्स में जो वैल्यूज है वो अपने आप देखो तीन पॉइंट नौ आठ, one six, nine six, six six कम हो रही है ना पॉइंट्स में वैल्यू, यानी आकार तो बढ़ रहा है तो इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करने की क्षमता घट रही है। के डन, चलते हैं आगे। क्या कह रहा है? कार्बन परमाणु की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.55 है, सीएफ के बीच विद्युत ऋणात्मकता का अंतर अधिकतम होता है, इसीलिए सीएफ उन सभी में सबसे अधिक ध्रुवीय होता है। बंध में सबसे ज्यादा ध्रुवता CF, Cl, CBr, CI। सबसे ज्यादा ध्रुवीय कौन सा होगा? सीएफ, क्योंकि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी होती है? फ्लोरीन। क्यों? सबसे छोटा इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता सबसे ज्यादा होती है। डन, चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है कि इससे संबंधित कुछ पैरामीटर्स हैं, जिसमें सबसे पहला है बंध की लंबाई। बंध की लंबाई क्या कहना चाहती है? सोचो, ऊपर से नीचे आते हैं तो आकार बढ़ता है, तो बॉन्ड डिस्टेंस बढ़ता है, बढ़ेगा ना? क्यों? क्योंकि अपन कार्बन फ्लोरीन आकार छोटा, कार्बन क्लोरीन बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे, तो ये बॉन्ड की जो डिस्टेंस होगी, ये बॉन्ड की जो डिस्टेंस होगी, ये तो कार्बन है, ठीक है। अब ये फ्लोरीन, अब इसके साथ इसका बॉन्डिंग, अब ध्यान देना कार्बन तो इक्वल जैसा है वैसा ही रहना है, फ्लो क्लोरीन बॉन्ड बढ़ गया, अब यहाँ पर देखो, ये और बढ़ा, और डिस्टेंस बढ़ गया, फिर ये तो एक ही है, पर ये और ये और डिस्टेंस बढ़ गया। डिस्टेंस बढ़ रहा है ना धीरे धीरे, इस तरफ डिस्टेंस बढ़ रहा है ना, तो बंध की लंबाई क्या हो रही है, धीरे धीरे बढ़ रही है, यानी कि बाएं से दाएं जाते हैं तो बंध लंबाई बढ़ती है। दिख रहा है ना बंध की लंबाई को बढ़ते हुए? जल्दी से फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। ओके डन, वेरी गुड, जल्दी से देखें। ओके चलते हैं आगे, फटाफट देखो, ये तो इसकी बात लिखी है, हम नीचे आते तो आकार बढ़ता है तो सीएफ बंध में अंतर सबसे छोटा होगा और सीएफ बंध सबसे बड़ा होगा, इससे प्रकार दर्शाया जा सकता है, राइट, सी आई। ठीक है, क्लियर हो गई बात। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, जल्दी से देखें। क्लियर, आगे चलते हैं। देखो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, बॉन्ड लंबाई सबसे ज्यादा किसकी, सी आई की, कार्बन आयोडीन की। देखो डाटास देखो, 1.39, 1.78, 1.93, 2.14, 2.14 आ गई है। पता है यही चीज, ये चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं इसीलिए आपको वैल्यू के साथ बता रही हूँ क्योंकि बच्चों को वैल्यू जब तक नहीं पता होगी वो स्पेसिफिक रूप से उसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे। ओके, तो बात क्लियर हो गई ना, चलते हैं आगे, जल्दी से देखो फटाफट। अगला बंध एंथैल्पी क्रम, मतलब कि जो बंध की एंथैल्पी होती है, जो ऊर्जा होती है, तो सबसे ज्यादा तोड़ने में कि, किसकी ज्यादा, सबसे ज्यादा ऊर्जा किसको चाहिए, तो सीएफ बंध की लंबाई सबसे कम, अच्छा, और सीआई बंध की लंबाई सबसे ज्यादा, जिसकी लंबाई ज्यादा और जिसकी लंबाई कम, तो इस सामर्थ्यता किसकी ज्यादा, पावर किसमें ज्यादा, जरा ध्यान देना। जैसे आप और आपका फ्रेंड है, ओके, सबके मित्र तो होते हैं, एक मित्र आपके पास रह रहा है तो आपकी उसकी बॉन्डिंग कैसी होगी, अच्छी होगी। वहीं पे वो मित्र जब दूर चला जाएगा तो आपके साथ उसकी बॉन्डिंग कैसी होगी, धीरे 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 कम होती जाएगी, राइट, हाँ या ना। तो कोई भी व्यक्ति आपको यदि झगड़ा कराना चाहता है फ्रेंड्स के बीच में, तो जो नजदीक मित्र रह रहा है क्या उसमें झगड़ा हो पाएगा? नहीं, क्योंकि कोई बात होगी या शॉर्ट आउट हो जाएगी। लेकिन वहीं पर जो दूर रह रहा है तो उसके साथ कैसे करोगे शॉर्ट आउट, वो तो दूर रह रहा है, आमने सामने ही तो बात होती है, बात करने से बात बनती है, तो बात तो नहीं बन सकती, तो वहां पर वो क्या हो जाएगा, रिश्ता टूट जाता है। इसलिए यहाँ पर सिमिलरली तो कार्बन फ्लोरीन के बीच में दूरी कम तो बंध प्रबल, और वहीं पर कार्बन आयोडीन के बीच में बंध की दूरी ज्यादा, बॉन्ड लेंथ ज्यादा, तो वो आसानी से टूट जाता है। तो सामर्थ्यता का पता चला, तो बंध प्रबल है तो ऊर्जा ज्यादा चाहिए, बंध दुर्बल है तो ऊर्जा कम चाहिए। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो देखो भाई ये क्या कहना चाह रहा है। कार्बन हेलोजन बंध की प्रकृति बॉन्ड एंथैल्पी क्रम पर निर्भर करती है। कार्बन और फ्लोरीन परमाणु का आकार बहुत समान है, इसलिए ऑर्बिटल एक दूसरे को ओवरलैप टूपी टूपी में पास पास है ना, इससे एक बहुत मजबूत बंध बन जाता है। और आयोडीन में परमाणु की तुलना में बहुत बड़ा होता है, इसलिए कक्षीय अंतःक्रिया बहुत कमजोर होती है। बात समझ में आ गई होगी। जल्दी से मैंने अभी एग्जाम्पल देके समझाया है, आपको बात क्लियर हो गई होगी। चलते हैं आगे। कमजोर बंधन शक्ति का निर्माण होता है, ये निष्कर्ष निकालते हैं कि बंधन की लंबाई जितनी कम, बंध उतना ही मजबूत। सीएफ की बंध लंबाई इतनी है ना, वहीं पर बंध को तोड़ने के लिए ऊर्जा की भी क्या मात्रा बढ़ जाती है, इसीलिए सीएफ में उच्चतम बंध एंथैल्पी होती है, जिसका क्रम ये है। यस और नो, जल्दी बताएंगे, जल्दी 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 बताएंगे। बात क्लियर हुई या नहीं? फटाफट झटाझट जल्दी मेरे बच्चों, क्लियर हो गई बेटा बात? फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी, यस और नो। ओके डन, चलते हैं आगे। आपके सामने स्क्रीन पर अब आया एक सवाल जिसको आपको लिखना है। नीचे दिए गए यौगिक का आईयूपीएसी नाम फटाफट कमेंट में लिखेंगे जल्दी से, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो। ये आपका होमवर्क है, आपको ये करके आना है। ये डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा ताकि आप वहां से इसको ले लें और उसके बाद में इसका आंसर मुझे कमेंट में लिखकर भेजें। बेटा जब तक आप होमवर्क नहीं लेंगे तब तक पढ़ाने और पढ़ने का मतलब नहीं होता है, क्योंकि हम पढ़ेंगे तभी हम कुछ बनेंगे। ओके, कहते हैं ना पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, वही है यहाँ पर। ओके, तो पढ़ो तभी आगे बढ़ोगे। जल्दी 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 फटाफट ले लिया। एक और क्वेश्चन है, इसको भी स्क्रीनशॉट मारो जल्दी से, आपको इसका भी आंसर कमेंट में लिखकर लाना है। आपको यदि आंसर इसका सही हुआ और नहीं आ रहा है तो मुझे पूछना, मैं अगली क्लास में जब आऊंगी तो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपको बताऊंगी। लेकिन अभी आपको ये सब करके लाना है, ये आपका होमवर्क है। तो फटाफट जल्दी से ये सब स्क्रीनशॉट लेकर आप अच्छे से करेंगे। आज जितना भी टॉपिक हमने पढ़ा है, आई होप आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फटाफट अच्छे से अगर समझ में आ गया है तो आप इसके नोट्स बनाएंगे और अच्छे से इसको लिखेंगे ताकि आपको बात समझ में आए। साथ साथ नोट्स बनाओ बेटा, ऑर्गेनिक में जब तक नोट्स नहीं बनेंगे तब तक बात समझ में नहीं आती है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। आज का टॉपिक है अपना हैलोएल्केन और हैलोऐरीन के विरचन की विधियां। बच्चों बच्चों, जनरली अपन जब बात करते हैं ना तो क्या होता है कि हम कई रिएक्शंस देखते हैं पर ये पता नहीं चलता कि ये होती कैसे हैं। जैसे अपन ने देखा कि कोई किडनैपर मूवीज में देखते हैं, किडनैपर आता है, रुमाल में कुछ सॉल्यूशंस को डालता है और किसी बच्चे को किडनैप करके ले जाता है, उसके मुंह पर लगा के उसको उठा ले जाता है, अगवा कर लेता है। तो ये हुआ क्या, ये ऐसी रिएक्शन कैसे क्रिया करके वो बेहोश हो गई, क्या बना था ये क्लोरोफॉर्म या फिर अन्य कई कीटनाशक पदार्थ जो होते हैं वो कैसे बनते हैं। ये सब haloalkanes और हैलोएरीन्स ही हैं, लेकिन इनका फॉर्मेशन कैसे होता है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं विरचन, निर्माण कैसे होता है, तो आज अपन वही पढ़ेंगे। बच्चों, विरचन की विधियां जो है आपकी बुक में दी गई हैं। आप सोच रहे होंगे कि बहुत हार्ड है मैडम, नहीं पॉसिबल है, लेकिन आज के बाद मैं ये आपसे गारंटी ले रही हूं कि आप कभी नहीं कहेंगे कि हमें हार्ड लग रहा है, क्योंकि पता है आज हम एक नए तरीके से इनको पढ़ेंगे। कैसे, आपको मेरे साथ साथ बने रहना है ताकि आपको उन चीजों को पता लगाया जा सके। तो बच्चों, अपन haloalkane और हैलोऐरीन की विरचन की जब विधियां पढ़ेंगे तो अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है भाई, दो चीजें हैं, haloalkane का विरचन भी होगा और हैलोऐरीन का भी। बच्चों, haloalkane, haloalkane और हैलोऐरीन, इनके निर्माण की विधियां अगर आप देखेंगे मोटा मोटी रूप में, यानी पूरा हाईलाइट करके बताऊं तो इसके तीन पार्ट हैं, फर्स्ट, सेकंड और तीन भागों में बांटा गया है। पहला एल्कोहल द्वारा, दूसरा है हाइड्रोकार्बन द्वारा, हाइड्रोकार्बन द्वारा, तीसरा है क्या, हेलोजन विनिमय द्वारा। आप अपनी बुक में NCERT में भी इस चीज को देख सकते हैं, मैच कर सकते हैं कि सही है या नहीं, लेकिन वहां पर थ्योरेटिकली बताया है जो हम लोग नहीं पढ़ेंगे क्योंकि बोरिंग चीजें नहीं, हम इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ेंगे, राइट। तो सबसे पहले जो एल्केन का निर्माण होगा वो एल्कोहल के द्वारा, हाइड्रोकार्बन द्वारा और हेलोजन विनिमय के द्वारा होगा, राइट। अब इनको भी क्लासिफाइड किया है, उसको मैं अलग चार्ट में दिखाऊंगी। आप मेरे साथ साथ जैसे मैं बना रही हूं वैसे ही नोट्स और चार्ट बनाएंगे बच्चों, प्लीज फटाफट जल्दी जल्दी, ओके। वहीं पर यदि हम बात करें तो हैलोऐरीन जो है वो टू टाइप से बताया गया है।
जिसमें सबसे पहले दिया गया है हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन के इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। सही है बच्चों, ये तो गया एक भाग। फिर दूसरा पार्ट इसका क्या है, सैंडमेयर, सैंडमेयर अभिक्रिया, यानी हैलोएरीन जो है उसमें दो पार्ट्स हैं, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया और दूसरी है सैंडमेयर अभिक्रिया। फटाफट ऐसे ही चार्ट आपको बनाना है और इसका फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आप अपने नोट्स में ऐसे ही लिख सकें। आगे हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, हम सबसे पहले पढ़ेंगे हैलोएल्केन जो है उसमें सबसे पहली विधि कौन सी है बेटा, एल्कोहल द्वारा, राइट। अब एल्कोहल द्वारा क्या, एल्कोहल में क्या, एल्कोहल जो है उसमें छह विधियां हैं जिसमें एक एक करके पढ़ेंगे, राइट। पहला हैलोएल्केन में सबसे पहले कौन सी विधि है, एल्कोहल द्वारा, यानी क्या कहना चाहता है, यानी आपको एक एल्कोहल तो लेना ही है, यानी कि आपके पास एल्कोहल यानी आर ओ एच तो होगा, साथ में यहां पर रिएक्शन कौन करेगा और प्रोडक्ट क्या बनेगा, हमेशा हमें पता है बच्चों, ध्यान देना, हेलो एरीन यानी सॉरी हैलोएल्केन क्या बनना है, हैलोएल्केन, यानी कि यहां पर कोई रिएक्शन करेगा और आपको बनाना है आर एक्स, राइट। कॉमन बात समझ में आ गई, यानी अपने को यहां पर जो है उसको लेना है एल्कोहल में, यहां पर किस किस की रिएक्शन कराऊं कि प्रोडक्ट आर एक्स बन जाए, राइट। तो सबसे पहले कहा एल्कोहल में किसकी रिएक्शन, हेलोजन अम्लों द्वारा। लिखते जाना बच्चों, हेलोजन अम्लों द्वारा, हेलोजन अम्लों द्वारा। बेटा हेलोजन मतलब एक्स, अम्ल हमेशा क्या रखता है, एच, तो यानी एच एक्स की रिएक्शन, सबसे पहली रिएक्शन किसकी राजा? एच एक्स की। सबसे पहला एल्कोहल में सबसे पहला कौन सा होगा? एच एक्स, राइट। क्लियर समझ में आई? तो अब रिएक्शन को देखते हैं, जरा ध्यान से देखना, सब बच्चे ध्यान से देखना। पहली रिएक्शन में क्या है? हेलोजन अम्ल, यानी हम एल्कोहल की रिएक्शन, एल्कोहल से किसकी, किसके साथ करानी है? एच एक्स के साथ। तो सबसे पहले रिएक्शन में चलते हैं, यहीं पे कर दूं या फिर चलो जी यहीं कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एल्कोहल हमेशा क्या रखना है ध्यान में, C two H five O H लेना है। एल्कोहल हमेशा एथिल ही लेना है, मेथिल एल्कोहल नहीं यूज करना है। पहला टॉपिक क्लियर हो रहा है ना, मैं धीरे धीरे इसीलिए समझा रही हूँ। सबसे पहले एल्कोहल की रिएक्शन करानी है, एल्कोहल में भी C two H five O H ही लेना है। उसके बाद उसके साथ अलग अलग कंपाउंड्स को अपन लेंगे और प्रोडक्ट आर एक्स बनाएंगे। डन, जरा ध्यान देंगे। तो अपने पास सबसे पहले अपन किसको रिएक्शन करा रहे हैं, सी टू एच फाइव, जैसे C H three C H two O H reaction with H X presence in Z N C L two. अब आप में से कई बच्चे सोच रहे होंगे मैम हमें ये सब याद रहेगा? बिल्कुल रहेगा, मेरा प्रॉमिस है आप लोगों से, याद रहेगा। बस इतनी सी शर्त है कि आप मेरे साथ कंटिन्यू बने रहें, राइट। तो पहली रिएक्शन में समझ में आया C H three C H two O H H X और जेड एन सी, प्रोडक्ट क्या बनेगा, याद क्या रखना, एल्कोहल में एच एक्स के साथ रिएक्शन। अब देखो एल्कोहल टूटेगा, यहां से टूटा, ऑक्सीजन क्या होता है, विद्युत ऋणी माइनस चार्ज, कार्बन पर हमेशा प्लस चार्ज, एच एक्स के बीच बंध टूटा, हाइड्रोजन पर प्लस, इस पर माइनस। क्लियर? प्लस के साथ माइनस राजा और माइनस के साथ प्लस, क्या बना जी product? C H three C H two X plus H two O. Done, बात समझ में आ गई होगी। Plus H two O, clear, बात समझ में आ गई होगी। सब बच्चों को जरा ध्यान से देना। ये देखो क्लियर हो गई रिएक्शन, एल्कोहल की रिएक्शन, हेलोजन अम्ल। यहाँ पर आप X की जगह Cl और Br use कर सकते हैं बच्चों, जरा ध्यान देना। आप फ्लोरीन को कभी नहीं लेंगे, आयोडीन को भी नहीं लेंगे। पता है क्यों? क्योंकि फ्लोरीन जो होता है लेस रिएक्टिव होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। वहीं पर अगर मैं बात करूं आयोडीन की, तो वो मोर रिएक्टिव होता है और क्या होता है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत कम होती है, इसलिए वो मोर रिएक्टिव होके आयोडीन गैस में जल्दी कन्वर्ट हो जाता है एल्किल हैलाइड बनने से पहले, इसलिए हम लोग आयोडीन यूज नहीं करते।
फ्लोरीन जो है उसे हम लोग वो क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव मोर होता है, रिएक्शन नहीं करता है जल्दी से, इसलिए वो क्या होता है, हमेशा हम उसे लेस रिएक्टिव कहते हैं। डन, ये बात क्लियर हो गई। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। अब आते हैं अपन सेकंड रिएक्शन पर। पहली रिएक्शन क्या है, हेलोजन अम्लों के साथ हो गई। अब अपन दूसरी रिएक्शन चलते हैं। एल्कोहल जो रिएक्शन करेगा, ये एल्कोहल जो रिएक्शन करेगा बेटा वो होगी क्या, हेलोजन अम्ल के बाद में दूसरा PCl3 या यूं कहूं PX3 के साथ अभिक्रिया होगी और प्रोडक्ट बनेगा RX। ठीक है, एल्कोहल जो है अब किसके साथ रिएक्शन करेगा, फास्फोरस ट्राईहेलाइड के साथ। किसके साथ, फास्फोरस ट्राईहेलाइड, ट्राईहेलाइड या फास्फोरस ट्राईक्लोराइड। ठीक है, इसी के साथ एक और आएगी रिएक्शन, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड या पेंटाहेलाइड, पर उस वो नेक्स्ट है। तो पहले एक रिएक्शन समझ में आई, अब दूसरी जल्दी से देखो। अब अपन को तो अल्कोहल तो फिक्स है, क्या लेना है भाई जल्दी बताओ, C two H five O H plus P C L three, product क्या बनना है पता नहीं, जरा खोल कर देखें बच्चों, जरा ध्यान दो, यहाँ पर कितने हैं, तीन है ना, तो अपने को यहाँ पर भी क्या लगा देना है, तीन लगा देना है, ताकि हम लोग अच्छे से प्रोडक्ट को प्राप्त कर सकें। ओके, ध्यान रखना यहाँ तीन है तो ही यहाँ पर तीन लगाया गया है। डन जी, चलते हैं आगे। तो लिखो C two H five O H, C two H five O H, C two H five O H. Done. साथ में क्या है, P C L three, P C L C L C L बच्चों। ओके, यहां से बंद टूटेंगे, टूट गए, और यहां से भी टूटेंगे। तो यहां से देखो ये टूटा, ये यहां से ये जुड़ गया। हमेशा रिएक्शन को ऐसे लिखो कि वह टूटता और जुड़ती हुई नजर आए। रिएक्शन को हमेशा कैसे अरेंज करते हैं, हमेशा मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटती और जुड़ती हुई नजर आए। ठीक है, तो बन गया, रिएक्शन में आ गया, क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो ये पर क्या बना देखो जरा, ये क्या है बच्चों, फास्फोरस। प्रोडक्ट में क्या बना, हाइड्रोजन H three P एक है, ऑक्सीजन भी कितना बेटा? Three, H three P O three phosphoric acid. Clear? उसके बाद आपके पास क्या बचा हुआ है? C two H five, C two H five और क्लोरीन जोड़ दो भाई, कितने मोल? तीन mole C two H five C L. Yes और नो? जल्दी से बताओ, जल्दी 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 जल्दी। बात समझ में आई या नहीं? क्लियर? ओके जी, डन। ये तो हो गई आपकी रिएक्शन दो कंप्लीट। किसमें? एल्कोहल में। किसके निर्माण में? हैलोएल्केन में। एथिल क्लोराइड। यहाँ भी क्या बन रहा है? एथिल क्लोराइड, लेकिन यहाँ पर एक्स को डिफाइन नहीं है, एक्स को आप डिफाइन कर सकते हैं, मैंने बताया क्लोरीन और ब्रोमीन से। डन। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें, आगे चलते हैं। अब वही एल्कोहल में ही, अपन एल्कोहल ही तो पढ़ रहे हैं, एल्कोहल द्वारा इसमें ही अपनी तीसरी, तीसरी विधि कौन सी है? Alcohol reaction with PCl5, product में क्या बनेगा जरा ध्यान देंगे, राइट। PCl5, PCl5 के साथ रिएक्शन कैसे करता है पता है बच्चों? जो छोटे होते हैं ना, कुछ यूँ कह दूं, जिनको थोड़ा सा कम किस चीज का ज्ञान होता है, तो अपन देखते हैं ना वो ज्यादा बड़ाई करते रहते हैं। वहीं पर जो लोग ज्यादा गुणवान होते हैं वो उतना ही विनम्र होते हैं, है ना। वैसे या यूं कह दूं, कोई पेड़ है, जब तक उस पर फल नहीं आता तब तक वो हिलता डुलता रहता है, जैसे ही फल आता है वो झुक जाता है। वैसे ही अगर कोई भी प्रोडक्ट में रिएक्टेंट की मात्रा ज्यादा है तो वो आराम से रिएक्शन करता है। वहीं पर अगर थोड़ी मात्रा हो, ज्यादा उबल उबल कर वो आगे आता है, है ना। जैसे PCl3 था तो उसमें तीन ही थे ना, तो उसने कहा नहीं मैं अकेला तीन हूं ना, तो मैं तीन ही अल्कोहल के साथ रिएक्शन करूंगा। पर बेचारा PCl5 बेचारा बहुत ही भोला सा बोला मैं पांच हूं तो कोई बात नहीं, पर मैं एक अल्कोहल के साथ ही रिएक्शन कर लूंगा। कितना विनम्र है आप लोगों की तरह, राइट। तो आ जाइए जरा रिएक्शन करते हैं। अब PCl5 reaction एक मोल के साथ ही करता है, यानी एक मोल अल्कोहल के साथ PCl5 का ही एक मोल, जबकि तीन मोल अल्कोहल PCl3 के साथ रिएक्शन करते हैं। तो देखो जरा रिएक्शन में क्या हो रहा है, C two H five O H react with किसके, PCl। तो PCl को बच्चों आप, मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ, जरा ध्यान देना। यहाँ आप लिखेंगे C two H five O H और यहाँ लिखा P C L C L राइट। अब इसको हम कैसे बनाएंगे? मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करोगे वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। तो हमने अरेंज किया, ये देखो ये टूटा, राइट। आपको भी ऐसे ही तोड़कर देखना है ताकि आपको रिएक्शन हमेशा याद रहे। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बच्चों, आपके सामने ही है। पहला प्रोडक्ट ये रहा, दूसरा ये रहा और तीसरा ये रहा। पहला प्रोडक्ट क्या है? C two H five C L, जो बनना ही था, प्लस क्या एच सी एल, प्लस क्या P O C L three. रात बात समझ में आ गई? यस और नो फटाफट कमेंट में लिखते जाएंगे, जल्दी से जल्दी। क्लियर हो गई तो फटाफट बताते जाओ कि आपको समझ में आ गया है। क्लियर हो गई PCl5 के साथ रिएक्शन बच्चों? यस। आगे चलते हैं, थर्ड की जगह अब आएंगे हम फोर्थ रिएक्शन में। अब बच्चों जो फोर्थ रिएक्शन है वो है आपकी थायोनिल क्लोराइड के साथ। ये एक नेम रिएक्शन है, alcohol reaction with SOCl2, thionyl chloride के साथ। ये एक नेम रिएक्शन है, वो मैं रिएक्शन के बाद बताऊंगी। तो ये रिएक्शन जब होती है तो इसका इंपॉर्टेंट पार्ट भी है, ये पीरिडीन की उपस्थिति में होती है। किसकी उपस्थिति में राजा? पीरिडीन। ओके जी, ओके, यस यस यस, फटाफट कमेंट करते जाएंगे। चलो जी चलो, थायोनिल क्लोराइड की रिएक्शन कैसे करेंगे जरा देखेंगे। मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। ये thionyl chloride SOCl2, thionyl chloride का फॉर्मूला क्या होता है? SOCl2, ये थायोनिल क्लोराइड है बच्चों, ठीक है। अब इसको तोड़ो जी तोड़ो, ये टूटा, राइट। अब इसमें प्रोडक्ट क्या बना है? इसमें बना है C2H5Cl। फटाफट कमेंट में लिखो क्या प्रोडक्ट बन रहा है, जल्दी जल्दी सब बच्चे। प्लस आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है ना क्या बन रहा है, प्लस HCl प्लस SO2। चलें जी आगे, कुछ इंपॉर्टेंट बातें इसमें जो याद रखनी है। सबसे पहले ये एक नेम रिएक्शन है जिसका नाम क्या है? डार्जन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? डार्जन अभिक्रिया। सेकंड, यह किसकी उपस्थिति में होती है? पिरिडीन की उपस्थिति में होती है। क्यों? क्योंकि इसमें जो उत्पाद सह उत्पाद बन रहे हैं इसमें जो सह उत्पाद बन रहे हैं वो क्या है? H H C L plus S O two, और ये दोनों किस फॉर्म में है? गैस फॉर्म में है। तो गैस फॉर्म में होने के कारण इनमें HCl जो है उसका अवशोषण कौन कर लेता है? पिरिडीन, और इन्हें में शुद्ध अवस्था में हैलोएल्केन प्राप्त हो जाती है। तो यह एक औद्योगिक रूप से सबसे शुद्ध अवस्था में हैलोएल्केन प्राप्त करने की विधि भी है, इसलिए हम इसे इंपॉर्टेंट भी लगा लेते हैं। बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बताएंगे, फटाफट यस मैम लिखेंगे। तो डार्जन अभिक्रिया में पता चल गया कि जो दो गैसीय उत्पाद बनते हैं उनमें HCl का अवशोषण जो है वो पिरिडीन कर लेते हैं, इसीलिए इस अभिक्रिया के दौरान हम क्या यूज करते हैं? पिरिडीन यूज करते हैं। डन, बात समझ में आ गई मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को? ओके, तो फटाफट चलते हैं आगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे की ओर हम बढ़ते हैं। अब चलते हैं अपन आगे बच्चों, अपनी एल्कोहल से कौन सी रिएक्शन? अब पांचवी रिएक्शन। पांचवी रिएक्शन क्या है? पांचवी रिएक्शन है हेलोजन के साथ अभिक्रिया। किसकी? एल्कोहल की, राइट। तो हम लोग यूं लिखते हैं कि हेलोजन के साथ रिएक्शन मतलब एल्कोहल अभिक्रिया करते हैं X2 के साथ और प्रोडक्ट क्या बनेगा? विरचन की विधि में प्रोडक्ट तो पता है क्या जी, आर एक्स, लेकिन कैसे? और ये रिएक्शन होती है बच्चों लाल फास्फोरस की उपस्थिति में। ओके डन। अब ये कैसे बनेगा भाई, लाल फास्फोरस की उपस्थिति में कैसे होगा? तो जरा ध्यान देंगे सब बच्चे आराम से। देखो बच्चों, सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले लाल फास्फोरस यानी P4, बारहवीं में ही आपका P block एक चैप्टर आएगा जिसमें हम फास्फोरस को पढ़ेंगे बहुत ही अच्छे से, राइट। वहां पर लाल फास्फोरस, काला फास्फोरस, श्वेत फास्फोरस सब आएंगे, तो लाल फास्फोरस P4 से रिप्रेजेंट किया जाएगा। ओके, तो लाल phosphorus reaction with halogen Br2, आप Cl2 भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इनकी रिएक्टिविटी लगभग इक्वल होती है। ओके, अब जब इनकी रिएक्शन हुई तो क्या होगा कि ये फास्फोरस इसके साथ रिएक्ट करेगा और फॉस्फोरस बन जाएगा क्या, बी आर थ्री, क्योंकि फॉस्फोरस पर चार्ज क्या होता है बेटा, माइनस थ्री, और बी आर तो प्लस में भी है और माइनस में भी है, तो ये प्लस के साथ रिएक्शन कर लेगा, तो पी बी आर थ्री बन गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये संतुलित नहीं है। यहाँ दो बी आर है, यहाँ तीन है, यहाँ चार है, तो यहाँ पर चार फॉस्फोरस है ना, तो यहाँ पर क्या लगा देंगे राजा, चार। चार फास्फोरस तो हो गए, पर बी आर कितने हो गए, बारह, तो हम यहाँ क्या लगा देंगे बच्चों, सिक्स। क्लियर, यस और नो, जल्दी से बताएंगे। बात समझ में आ गई? तो अब फोर बी आर अपने पास आ गया। ये पी बी आर थ्री या P C L three, as similar as sound हो रहा है ना, तो ये रिएक्शन का क्या हो गई, फास्फोरस टेट्राक्लोराइड जैसी हो गई। तो हम यहाँ पर क्या लेंगे भाई, एल्कोहल के कितने मोल, C two H five O H, तीन मोल लेना पड़ेगा, क्योंकि ये जितना छोटा उतना खोटा है। ये चाहता है कि मेरे पास एल्कोहल जो है कम नहीं होने चाहिए। बेचारा पी सी एल फाइव क्या करता है, ऐसे ही रिएक्शन कर लेता है। प्लस कितना बच्चों, पी बी आर थ्री, यहाँ पी लिखा, यहाँ पर बी आर, यहाँ पर भी बी आर और यहाँ पर भी राजा बी आर. ये रिएक्शन वापस वही हो गई और प्रोडक्ट में क्या बन गया, प्रोडक्ट में बना तीन mole C two H five C L plus क्या, H three P O three. Yes या नो, जल्दी से कमेंट में बताओ। यस मैम, आपको बात समझ में आ गई होगी। क्लियर हुआ टॉपिक? यस मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को जल्दी से कमेंट करो फटाफट फटाफट फटाफट। आगे चलते हैं, last but not the least, इसका तो लास्ट टॉपिक आ गया। छह रिएक्शन थी ना, छठी रिएक्शन कौन सी है? एल्कोहल के साथ रिएक्शन करेगा कौन भाई? धातु हैलाइड, कौन सा? एन ए बी आर या फिर एन ए सी एल, जो भी आप लेना चाहें, लेकिन थोड़ा सा ध्यान करना, कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी हैं यहाँ। ओके, और ये रिएक्शन जो होती है वो किसकी उपस्थिति में होती है? कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर की प्रेजेंट में होती है, राइट। क्या है, कैसा है, फटाफट देख लेते हैं ज्यादा समय को गवाते हुए।
आइए जी आइए, C two H five O H साथ में लिख दिया एन ए बी आर, साथ में लिख दिया एच एच एस ओ फोर। बच्चों आपको मॉलिक्यूल तोड़ना आता है तो इससे ज्यादा खुशी की बात नहीं हो सकती है, लेकिन अगर नहीं भी आता तो घबराना नहीं, मैं आपको यहाँ पर सिखा रही हूँ। एच टू एस ओ फोर कैसे टूटता है? Plus minus plus minus, right. अब अपने पास क्या है? ये रहा अपने पास माइनस माइनस, ये रहा प्लस। तो बच्चों ध्यान दो, अगर हम इन दोनों को मिला लें, राइट, तो क्या बनेगा? और वहीं पर बच्चों हम किनको मिला लें? इन दोनों को भी मिला लें तो क्या बनेगा, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो अपने पास क्या प्रोडक्ट बनेगा? तो अपने पास क्या बन गया? एच बी आर। लेकिन ये तो है वैसे का वैसे ही रह गया, तो गड़बड़ हो गई ना, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो हम क्या करेंगे, हम थोड़ा सा इसको चेंज करते हैं। क्या करेंगे भाई, अपन यहाँ पर इसको थोड़ा सा कट कर देंगे, यहाँ से कर दिया ना कट, ये हो गया आपका क्या, यहाँ पर Na plus B R minus, यहाँ पर H plus H S O four minus. तो ये तो ठीक है, यहाँ पर ये तो बन गया। क्या बना प्रोडक्ट, जरा ध्यान देना, इन तीनों से जो प्रोडक्ट बना, जरा ध्यान देना क्या बना, ये बना आपका N A H S O four, ठीक। अब आओ, ये यहाँ से टूटा है, ये प्लस में है, ये माइनस में है, ये और ये क्या हो गए दोनों मिलकर, ये दोनों मिलकर हो गए क्या, एच टू ओ। और मेन प्रोडक्ट क्या बन गया, C two H five B R. फटाफट कमेंट में लिखो, देखो सब बच्चों को समझ में आ रहा है, इसीलिए फटाफट फटाफट कमेंट में लिख रहे हैं। बिल्कुल जी, वेरी गुड, ऐसे ही पढ़ते रहो मेरे बच्चों, आपको ऑर्गेनिक सबसे इजी लगने लगेगी। क्लियर हो गया बच्चों? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। छह की छह रिएक्शन कंप्लीट हो गई। एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता देती हूँ यहाँ पर, कि इसी रिएक्शन में क्वेश्चन आ जाता है, जरा यहीं पर देख लें तो ज्यादा अच्छा है, जल्दी समझ में आ जाएगा कि हम लोग NaBr जब लेते हैं तब तो हम लोग कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर लेते हैं, लेकिन जब पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्शन करवाई जाती है तो हम क्या नहीं लेते, कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर नहीं लेते, क्योंकि पोटेशियम आयोडाइड कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ जब रिएक्शन करता है तो क्या कर लेता है, आई टू बना लेता है।
किसके बनने से पहले ही? आर एक्स बनने से पहले ही, यानी कि आई टू आर एक्स को बनने ही नहीं देता। इसीलिए हम लोग कंसंट्रेट H two S O four का यूज पोटेशियम आयोडाइड के साथ में कभी नहीं करते, because of iodine is more reactive, इसीलिए वो तुरंत किसमें कन्वर्ट हो जाती है, टूटकर आई टू में कन्वर्ट हो जाती है। क्लियर जी क्लियर, यस और नो? फटाफट कमेंट में लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चे। चलो जी, ये हो गई छह रिएक्शन कंप्लीट। देन बढ़ते हैं आगे, अब चलते हैं सेकंड। सेकंड पोर्शन क्या है बच्चों? सेकंड बात अपने पास तो था, दूसरा जो था वो था हाइड्रो कार्बन द्वारा। हाइड्रोकार्बन द्वारा क्या बच्चों, जल्दी बताओ, हाइड्रोकार्बन से किसका निर्माण? हाइड्रोकार्बन से एल्केन्स का निर्माण। क्लियर? एल्केन निर्माण ही पढ़ रहे हैं अपन। अब हाइड्रोकार्बन में क्या? हाइड्रोकार्बन में अपन एक तो करेंगे एल्केनों का हेलोजनीकरण और दूसरा अपन क्या करेंगे, अपन करेंगे एल्कीन के द्वारा। राइट, चलें जी आगे। तो सबसे पहले इसमें दो ही तो पार्ट है, एक और दो। याद है आपको हाइड्रोकार्बन में दो ही पार्ट थे। हाइड्रोकार्बन में एल्केनों के हेलोजनीकरण द्वारा, एल्केनों के हेलोजनीकरण द्वारा, राइट। और सेकंड क्या था? सेकंड क्या था बच्चों? सेकंड आपका था क्या भाई, याद करो, एल्कीनों द्वारा। चलें जी चलें, यस, क्लियर। अब एल्केन, बच्चों ध्यान दो, एल्केन मतलब आर आर है ना। अब ये एल्केन हेलोजनीकरण नाम से स्पष्ट है, हेलोजनीकरण मतलब हेलोजन का जुड़ना, नाइट्रीकरण यानी नाइट्रोजन का जुड़ना, सल्फोनीकरण मतलब कि SO4 का जुड़ना। तो ना, इस तरह से किसी के भी नाम के पीछे करण लग जाता है, मतलब वो उसके साथ जुड़ जाता है, राइट बात है। तो अब अपन चलते हैं कि आर आर एल्केन है, उसकी रिएक्शन अपन किसके साथ कराते हैं, अगर हेलोजन के साथ कराते हैं तो अपने पास क्या बनता है, आर एक्स बनता है। साथ ही ये अभिक्रिया हमेशा बच्चों प्रकाश की उपस्थिति में, पॉइंट टू नोटेड मेरे बच्चों, पॉइंट टू नोटेड। क्या कि जब भी हेलोजनीकरण होगा वो हमेशा प्रकाश की उपस्थिति में होता है, बिकॉज ऑफ यहाँ पर समांश विखंडन होता है। कौन सा विखंडन होता है? समांश मतलब समान भागों में ये टूटते हैं और ये मुक्त मूलक अभिक्रिया द्वारा संपन्न होती है। ये रिएक्शन किस विधि द्वारा? मुक्त मूलक। मैं लास्ट में लिख दूंगी ताकि बात क्लियर रहे। चलें जी आगे, तो फटाफट लिख लेते हैं कि अपने को ये रिएक्शन कैसे करनी है। एल्केनों के हेलोजनीकरण। एल्केन बच्चों C H three, C H two, C H three plus C L two, presence of H nu. जरा ध्यान दो बच्चों, यहाँ पर आपको समांश विखंडन करना है, यानी मुक्त मूलक अभिक्रिया। मैंने आपको बताया था पहला जो अपन ने क्लास ली थी उसमें कि बेटा एक बंध जब बनता है उसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, अगर दोनों एक एक अपना ले लेते हैं तो समांश विखंडन, अगर एक तत्व दोनों इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं और एक के पास कुछ नहीं बचता तो विषमांश विखंडन होता है। राइट राइट राइट। तो फटाफट टाइम को कंज्यूम नहीं करते हुए जल्दी जल्दी, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो ये सी एच थ्री राजा, सी एच टू और यहाँ पर सी एच टू और ये एक एच, तीन में से दो ये तीन हो गए, दो और एक तीन, सी एच थ्री को तोड़ दिया। अब यहाँ पर इसको तोड़ा तो यहाँ पर भी ये मुक्त मूलक, ये मुक्त मूलक क्या बन गया बच्चों? C H three, C H two, C H two, C L plus H C L. अगर आप इसको अधिक में लेते हैं तो ये है क्या हो जाता है, पूरी तरह से क्या हो जाता है, हाइड्रोजन को रिप्लेस करके वहां पर हर जगह क्या आ जाता है, क्लोरीन आ जाता है। तो हेलोजनीकरण समझ में आया, क्लियर हो गया। अब इसमें क्या होता है कि हमेशा ध्यान रखो, ये एक मुक्त मूलक, मुक्त मूलक अभिक्रिया द्वारा संपन्न होती। डन, बात समझ में आ गई होगी। अब दूसरी है एल्कीन द्वारा। बेटा आप लोगों ने इलेवेंथ में एल्कीन से अलग-अलग यौगिक बनाते हुए देखे हैं ना, देखे हैं ना, सबने देखा है। तो यहाँ पर भी एल्कीन की जब रिएक्शन होती है तो अलग-अलग प्रोडक्ट बनते हैं। वहां पर आपने एक नाम सुना था, क्या? जरा सुनना तो, मार्कोनिकॉफ का नियम याद है? जल्दी जल्दी कमेंट में लिखो। यस मैम याद है, क्योंकि आप मेरे होनहार बच्चे हैं, राइट। तो एल्कीन से जब अपन एल्किल हैलाइड बनाते हैं तो वहां पर मार्कोनिकॉफ नियम लगता है, और वहां पर मार्कोनिकॉफ नियम क्या करता है वो मैं यहाँ पर समझाऊंगी। मार्कोनिकॉफ नियम याद है? मैं बोल के बताऊं? फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी जल्दी, किसको याद है, जल्दी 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 फटाफट। मार्कोनिकॉफ नियम वो होता है जिसमें किसी भी एल्किल हैलाइड का निर्माण करना है तो हमेशा एल्कीन जो होगी वो क्या होगी, असममित होगी। क्या होगी भाई? असममित एल्कीन होगी। असममित एल्कीन में हाइड्रोजन वहां जुड़ेगा जहां हाइड्रोजन की संख्या पहले से क्या हो, अधिक हो। हाइड्रोजन सदैव वहां जुड़ता है जहां हाइड्रोजन की संख्या अधिक हो, ये मार्कोनिकॉफ। और यदि हाइड्रोजन जहां कम हो वहां हाइड्रोजन चला गया तो उसे एंटी मार्कोनिकॉफ नियम कहते हैं। जरा फटाफट ध्यान देंगे कि एल्कीन की क्रिया जब अपन किससे कराएं बच्चों, एल्कीन में मैं दो पार्ट करके आपको यहीं पर समझा दे रही हूं, जरा ध्यान देंगे राजा कि अपने पास एक तो है C H two double bond C H two reaction with H C L, वहीं पर अपने पास है C H three C H two double bond C H two. ये सममित है क्योंकि बीच में तोड़ो तो बराबर टूट रहा है, यहाँ तोड़ो तो एक तरफ C H three C H two और एक तरफ केवल सी एच टू है, तो ये है असममित। इसे क्या कहते हैं बच्चों? सममित। क्या कहते हैं? सममित। जरा ध्यान देंगे, ठीक है। और ये क्या है बच्चों? असममित। ओके डन, चलते हैं जी आगे। अब अपन देखते हैं बेटा कि इनमें कैसे क्या होता है। यहाँ पर मार्कोनिकॉफ नियम नहीं लगेगा क्योंकि ये सममित है, मार्कोनिकॉफ नियम लगता है यहाँ पर। ओके, तो सममित वाले पे चलते हैं। यहाँ से इसको तोड़ा, एक पर प्लस किसी पे भी लगा दो माइनस, और यहाँ पर तो भाई प्लस यहीं पे लगेगा और सी एल माइनस, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस, तो प्रोडक्ट क्या बन गया राजा? C H two C L C H two H. Yes और नो? फटाफट ध्यान देंगे बच्चों, जल्दी से फटाफट। क्लियर हो गई बात? ये प्लस है और ये क्या है? माइनस है। अब आते हैं मार्कोनिकॉफ नियम से।
क्या होता है? मार्कोनिकॉफ नियम से दो चीजें हैं। क्या कहता है कि C H three C H two और यहाँ पर भी सी एच टू, ठीक है। यहाँ पर अपन तोड़ें तो यहाँ पर प्लस और यहाँ पर माइनस, या फिर यूं भी कर सकते हैं plus minus C H three C H two C H two और एक जगह यहाँ माइनस और यहाँ प्लस, ठीक है। हमेशा ध्यान रखो, वैसे तो आपने इफेक्ट्स को पढ़ा हुआ है, इंडक्टिव इफेक्ट, थोड़े थोड़े नाम तो याद रखने होंगे। इंडक्टिव इफेक्ट नाम सुना है, प्रेरणिक प्रभाव पढ़ा है, थोड़ा सा पढ़ा है, मैं यहाँ ज्यादा नहीं, थोड़ा हिंट ही करूंगी ताकि बात क्लियर हो जाए, जरूरी है। सी एच थ्री समूह जो होता है ना बच्चों, वो हमेशा इलेक्ट्रॉन देता है। क्या करता है? इलेक्ट्रॉन देता है। इंडक्टिव इफेक्ट, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव के कारण जो इलेक्ट्रॉन देता है वो धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव, जो इलेक्ट्रॉन लेता है वो ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव होता है। ठीक जी, चलो तो यहाँ पर अगर हम यहाँ पर माइनस है तो माइनस और यहाँ पर प्लस, ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये इसको दे रहा है, तो ये हो गया धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव, और यहाँ पर ये प्रेरणिक प्रभाव फॉलो नहीं कर रहा है क्योंकि माइनस चार्ज वहां पर नहीं आ सकता है, लेकिन हम समझने के लिए ये कार्य कर रहे हैं। अब बच्चों H प्लस और Cl माइनस, ठीक है, हाइड्रोजन वहां जहां हाइड्रोजन की संख्या क्या, यहाँ पर सॉरी बच्चों यहाँ टू नहीं आएगा राजा, सी एच ही आएगा, गलती से एच टू लिख दिया, आ गई। अब यहाँ पर अपन देखते हैं, ठीक है, अब हाइड्रोजन यहाँ आ रहा है, यदि यहाँ पर क्या है प्लस और यहाँ पर माइनस, चलो ध्यान दे ध्यान दे ध्यान दे ताकि बात एकदम क्लियर, सी एच प्लस यहाँ माइनस और यहाँ पर प्लस प्लस माइनस, ठीक है। अब मैं अलग कलर के पेन से दिखा देती हूँ। अगर हाइड्रोजन यहाँ आता है तो क्या होगा, अगर हाइड्रोजन कहाँ पर आए, यहाँ पर आए तो क्या होगा, राइट। तो ध्यान दो, हाइड्रोजन पहले से ज्यादा वहीं पर आ रहा है तो क्या होगा, C H three C H C L और C H two H, right, हाँ या ना। वहीं पर अगर हम यहाँ पर बात करें C H three C H, यहाँ पर एच और यहाँ पर C H two C L, हाइड्रोजन वहां जहां हाइड्रोजन की संख्या कम, तो वो होता है एंटी मार्कोनिकॉफ। तो ये क्या है? एंटी मार्कोनिकॉफ। हाइड्रोजन वहां जहां हाइड्रोजन पहले से अधिक, मार्कोनिकॉफ। यस और नो। इसलिए जो उत्पाद मार्कोनिकॉफ नियम का पालन करता है वो क्या होता है? वो अधिक स्थायी होता है, अधिक स्थायी होता है। यस और नो मेरे बच्चों, जल्दी जल्दी बताएंगे, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। ले लिया जी, बात समझ में आई? यस मैम, जल्दी लिख दो प्लीज मेरे बच्चों, मेरे बहुत ही अच्छे बच्चे हैं। चलते हैं आगे। एल्कीन द्वारा एक तो समझ में आ गया, मार्कोनिकॉफ से नियम से एच एक्स की क्रिया क्लियर हो गई। अब अपन एल्कीन में ही किसका रिएक्शन करवाएंगे? सेकंड जो है वो वहां पर देखना है आपको। सेकंड जो एल्कीनों द्वारा होनी है रिएक्शन, उसमें अपने को ध्यान रखना है क्या, एल्कीन की रिएक्शन में एल्कीन का भी हाइड्रोजन हेलोजन के साथ, तो एल्कीन की रिएक्शन किसके साथ? X2 के साथ, और क्या बन जाना है? RX। क्लियर? तो फटाफट देखते हैं रिएक्शंस को। CH2 double bond CH2 plus Cl2 या Br2, जो भी आपको ठीक लगे आपन लिख देते हैं। यहाँ से बंध टूटा, हेलोजनीकरण में वही समान विखंडन, यहाँ मुक्त मूलक, यहाँ पर भी क्लोरीन क्लोरीन मुक्त मूलक, और प्रोडक्ट बन गया CH2 single bond CH2 Cl Cl। Done. Okay जी, बात समझ में आ गई होगी। बच्चों, आपने अल्कोहल के द्वारा छह विधियों को पढ़ लिया। फिर दूसरी बार में आपने क्या पढ़ लिया? दूसरी बार में आपने पढ़ लिया हाइड्रोकार्बन में, जिसमें एल्केन और एल्कीन दोनों हैं। एल्केन में आपने पढ़ लिया किसकी रिएक्शन? हेलोजनीकरण की। एल्कीन में आपने पढ़ ली HX और दूसरी क्या पढ़ ली? हेलोजनीकरण, इसमें भी पढ़ ली, राइट। अब अपन आते हैं अपना लास्ट इसके अंदर हैलोएल्केन के निर्माण की जो लास्ट विधि है वो कौन सी है राजा? हेलोजन विनिमय द्वारा। बात समझ में आई? तो अब अपन जो है वो अपन देखते हैं कि अपने पास जो अगली विधि है वो क्या है बच्चों। हेलो, ये स्क्रीनशॉट ले लिया होगा ना सबने, फटाफट फटाफट जल्दी। तो चलते हैं हम आगे अपनी अगली विधि को शुरू करते हैं, और वो विधि कौन सी है? अगली विधि है आपकी क्या?
हेलोजन विनिमय, हेलोजन विनिमय, जल्दी ध्यान दें, हेलोजन विनिमय। ओके, अब हेलोजन विनिमय क्या है, हेलोजन विनिमय विधि कौन सी होती है, ठीक है। इसके अंदर भी दो रिएक्शन है और नेम रिएक्शन है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके जी, ओके, यस और नो, जल्दी से ध्यान करेंगे फटाफट। क्या है हेलोजन विनिमय, उसमें सबसे पहली है फिंकेलस्टाइन अभिक्रिया। इसमें कितनी नेम रिएक्शन आ गई? तीन। पहली डार्जन और दूसरी फिंकेलस्टाइन, तीसरी स्वार्टज अभिक्रिया। अब ये नाम मैम कैसे याद रहेंगे, अभी मैं बताती हूँ मेरे बच्चों, don't worry, be happy. स्वार्ट, पहले डार्जन आई थी ना, चलो डार्जन बता देती हूँ। डार्जन अभिक्रिया में आपने वो टार्जन टार्जन मूवी नहीं देखी जिसके अंदर क्या होते हैं, गाड़ी भी अपने आप बातें करती है, अपने आप चल लेती है, है ना। तो वहां पर क्या होता है, बीच में एक मॉलिक्यूल होता है और उसके क्या होते हैं, ऐसे लगता है वो जो कांच निकले हुए ना साइड में, वो उसके हाथ हैं और फिर वो चला अपने आप चल रही है, ऐसा आता ना। वैसा ही हमारा क्या है, ऐसा एक मॉलिक्यूल है जिसमें इधर इधर क्या लिखा हुआ है, क्लोरीन, और बीच में क्या है, सल्फर बड़ा सा है, है ना। तो थायोनिल, थायो बड़ा क्लोराइड, ऐसा सीएल, डार्जन अभिक्रिया हुई। दूसरी फिंकेलस्टाइन। अब फिंकेलस्टाइन का मतलब होता है, जरा आप ध्यान दो, कुछ व्यक्ति कमजोर हो, छोटे बच्चे होते हैं ना, आप जैसे छोटे छोटे हो तो क्लास में बहुत सारे शैतान बच्चे होते हैं, उनमें कुछ बहुत होशियार होते हैं ना, बहुत दादागिरी दिखाते हैं, मॉनिटर हैं, ज्यादा बोल मत, कुछ कर देंगे, ये वो करते हैं ना। बेचारे कमजोर जो छोटे छोटे भैया बहन होते हैं, उनको तो हर कोई डांट के चला जाता है, हर कोई उठा के फेंक देता है कि मेरी जगह खड़ा हो जा। ये क्या था, करते हैं ना हम ऐसा, देखते हैं ना। तो वहीं पर अब अपन देखते हैं कि सबसे सॉलिड है कोई व्यक्ति और वो कमजोर व्यक्ति को फेंक रहा है, तो वहां पर कौन सा नाम हो जाएगा, फिंकेलस्टाइन। अब मैडम कैसे, हमें तो बात समझ में नहीं है, ध्यान दो। अपन क्या पढ़ रहे हैं, हेलोजन विनिमय पढ़ रहे हैं ना। हेलोजन में सबसे दुर्बल व्यक्ति कौन, बेचारा आयोडीन, इसको कोई नहीं लेता, कहते हैं ये रिएक्टिव होता है, रिएक्टिव होता है, काय का रिएक्टिव होता है, कोई यूज ही नहीं करने देते कोई।
तो इसको क्या किया, सोडियम ने कहा तू टेंशन मत ले, तू कमजोर है पर मैं तेरे साथ हूँ। पर कहें तो क्या हो, पर सोडियम के साथ जुड़ करके आयोडीन को ऐसी लात मारी किसने, क्लोरीन ने। और क्या हो गया, रिएक्शन का नाम फिंकेलस्टाइन। फेंक दिया किसको, आयोडीन को। दुर्बल आयोडीन है ना, तो अब याद रहेगा कि सोडियम पावरफुल है, दुर्बल व्यक्ति आयोडीन के साथ जुड़ करके रिएक्शन करता है तो क्लोरीन उसको लात मार के भगा देता है। आगे बात समझ में। वहीं पर आगे स्वार्टज अभिक्रिया, पहले इसको समझो फिर स्वार्टज का भी बताऊंगी। ओके, चलो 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 चलो। फिंकेलस्टाइन में अपन क्या करते हैं बेटा, R X reaction with N A I, clear, क्या बनेगा, हैलोएल्केन ही बनेगा, पर यहाँ C two H five C L plus N A I is equal to, बेटा तोड़ेंगे plus minus plus minus, chlorine पे क्या आता है माइनस चार्ज, क्लोरीन ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है भाई कार्बन से, तो प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, हो गई जी, हो गई। आंसर क्या आया राजा बच्चों, आंसर आया C two H five I plus N A C L. Yes और नो, क्लियर हो गई बात? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, फटाफट फटाफट फटाफट। अगली रिएक्शन है राजा स्वार्टज। स्वार्ट में कुछ लोग स्वार्थी बहुत होते हैं, होते हैं ना, बहुत होते हैं। बस मेरा काम होना चाहिए, दूसरे से मतलब नहीं, जो भी आए मुझे दे दे, जो भी आए मुझे दे दे, स्वार्थी। ऐसा हमारी आवर्त सारणी में कौन है जी? हमारी आवर्त सारणी में केवल और केवल एक मात्र फ्लोरीन है। ऐसा इतना नालायक है, इतना नालायक है, जो भी जिसके पास भी इलेक्ट्रॉन ले, ले लो, भले ही जगह नहीं हो फिर भी कहता है दे दो दे दो दे दो। कहाँ रखोगे तुम, साथ में थोड़ी लेकर जाओगे, पर क्या करें, आदत से मजबूर हैं, राइट ना। तो फ्लोरीन है, यहाँ भी अपन क्या करेंगे, तो उसे फ्लोरीन स्वार्थी है तो कौन सी अभिक्रिया, स्वार्टज अभिक्रिया। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे पता है, अपन यहाँ रिएक्शन करेंगे R X reaction with A G F. बेटा यहाँ पर आप ए जी एफ की जगह H G two F two भी ले सकते हैं, बट मोस्ट प्रोबेबिलिटी यही है कि आप ए जी एफ ही लें। और ये एक मात्र ऐसी विधि है जिसमें फ्लोरीन का यूज किया जा रहा है, यानी एल्किल फ्लोराइड के निर्माण की ये एकमात्र ऐसी विधि है, राइट। स्वार्टज अभिक्रिया ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। R X A G F, okay. तो यहाँ अपन क्या लिख सकते हैं, C two H five C L plus A G F plus minus plus minus.
क्लियर जी क्लियर। C two H five, फटाफट बता जाओ क्या क्या बनेगा। C two five, C two H five F plus क्या बना, A G C L, silver chloride. आ गई जी बात समझ में? हाँ, यहाँ आप बी आर भी लिख सकते हैं, नो इशू। ये बातें क्लियर हुई या नहीं? ये एकमात्र ऐसी विधि है फ्लोराइड निर्माण की जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से देखें। Okay okay okay, very important name reactions, मैंने आपको ट्रिक्स भी बता दी है, तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सबको ये याद भी हो जाएगी। मैं नेक्स्ट क्लास में पूछूंगी जरूर। चले जी आगे, आगे चलते हैं अगली विधि में। अगली विधि कौन सी है? अगली विधि कौन सी है भाई? कौन सी विधि ले सकते हैं हम? अब अपने पास अपनी लास्ट आती है क्या? ये तो क्लियर हो गया सब, हैलोएल्केन खत्म। अब हम पढ़ेंगे हैलोऐरीन। हैलोऐरीन सबसे इजी है, बेचारी भोली भाली हैलोऐरीन, हैलोऐरीन है ना। हैलोऐरीन से हम लोग कितने प्रकार? दो प्रकार, दो प्रकार देख लिए, कौन कौन से बताया था ना वहां पर, कौन सी थी क्या? जल्दी जल्दी बताओ नाम, फटाफट जल्दी देखो, फटाफट पीछे फटाफट क्या था, मैंने चार्ट में लिखवाया था ना, जल्दी बताओ जल्दी, कौन सी विधि थी? अच्छा, नाभिक स्नेही नहीं था वो, इलेक्ट्रॉन्स स्नेही था। Okay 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 okay, electrons स्नेही प्रतिस्थापन, अभी क्या उसको करेक्शन कर लेना भाई, ठीक है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास पहली रिएक्शन क्या थी, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। और यहाँ पर क्या है, दूसरी क्या है, दूसरी रिएक्शन है आपकी कौन सी, फटाफट बताओ जल्दी। अब मैं नहीं लिखूंगी, अब मैं आपसे ही पूछूंगी, आप ही बताएंगे जल्दी से। वो भी नेम रिएक्शन है कौन सी, सैंडमेयर अभिक्रिया, सैंडमेयर अभिक्रिया।
ओके, चलते हैं आगे। चलें जी चलें, क्लियर हो गई बात, चलें। ओके चलिए फटाफट शुरू करते हैं, जिसमें अपन देखते हैं क्या, अपन देखते हैं यहाँ पर अपने पास इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया कौन सी होती है। इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया में अपन देखते हैं कि अपने पास एरीन, तो ये रहा एरीन, ठीक है, यहाँ पर बीच में ये निकाल दिया, एरीन के ऊपर लगाया सी एच थ्री और यहाँ पर लिखा सी एल टू, ठीक है। अब ये हेलोजनीकरण जो होगा वो F E C L three की उपस्थिति में, एच म्यू की उपस्थिति में नहीं। क्यों? क्योंकि अगर वो होगा तो वो समांश विखंडन करेगा, और समांश विखंडन करेंगे तो यहाँ पर बेंजीन रिंग में समांश विखंडन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो रिंग है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ओके, तो यहाँ पर समांश विखंडन नहीं हो सकता, इसलिए F E C L three की उपस्थिति में हमेशा क्या होता है, विषमांश विखंडन होता है। और यहाँ पर H क्या करेगा, एक विषमांश विखंडन करेगा, सी एल सी एल विषमांश विखंडन होंगे, और सॉरी विषमांश विखंडन होंगे ना, तो यहाँ पर क्या हो गया, एक प्लस और यहाँ पर माइनस। चलते हैं आगे, और यहाँ पर आती है बात अगली, क्या यहाँ पर आती है बात, हम देखते हैं यहाँ पर ये, ये हुआ आपका यहाँ से प्लस इधर माइनस, और ये यहाँ पर अटैक, और ये बन गया C H three benzene ring में, और यहाँ जुड़ गया सी एल, यहाँ पर भी जुड़ सकता है और पेरा पे भी जुड़ सकता है। ऑर्थो मेटा पेरा पता है ना, मैंने लास्ट क्लास में समझाया हुआ है इसलिए आपको पता है। ऑर्थो क्लोरोटोलुइन, पेरा क्लोरोटोलुइन, जल्दी बताओ किसका नाम क्या है, ए का नाम क्या है, बी का नाम क्या है, फटाफट कमेंट में लिखते जाएंगे, जल्दी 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 आंसर करेंगे मेरे प्यारे से बच्चे, जल्दी। आगे चलते हैं जी, सैंडमेयर अभिक्रिया, नाम थोड़ा छोटा लिख देते हैं क्योंकि ये रिएक्शन थोड़ी बड़ी है, इसको समझाना है पूरा मुझे, तो यहाँ लिख दे रही हूँ सैंडमेयर अभिक्रिया। ठीक है जी बच्चा लोग, सैंडमेयर अभिक्रिया क्या होती है, मैं पहले रिएक्शन लिखती हूँ फिर उसको एक्सप्लेन करूंगी। डन। सैंडमेयर अभिक्रिया में होता है कि benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride जो है किसकी उपस्थिति में? Cu2Cl2 की उपस्थिति में या X2 की उपस्थिति में क्या करता है? एरिल हैलाइड का निर्माण कर देता है। किसका निर्माण कर देता है? एरिल हैलाइड का निर्माण करती है, नाइट्रोजन गैस को उत्सर्जित कर देता है। अब ये रिएक्शन हुई कैसे, जरा ध्यान देंगे। इस रिएक्शन में सबसे पहले जरा ध्यान देंगे बच्चों, एनिलीन आता है। क्या आता है? एनिलीन। बेंजीन रिंग पर किसका जुड़ना? NH2 का। मॉलिक्यूल हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। तो एनिलीन से पहले, इससे पहले भी एक मॉलिक्यूल मैं बना के दिखा देती हूँ ताकि बात क्लियर हो जाए। सबसे पहले आपको लेना है NaNO2 sodium nitrate react with किसके साथ? HNO किसके साथ? 3 के साथ, सॉरी HNO2 के साथ। क्या बना, जरा ध्यान देना। यहाँ पर सोडियम, यहाँ पर NO2, सॉरी बच्चों HCl के साथ, सॉरी है ना, HCl के साथ। तो यहाँ पर आ गया आपका क्या, Cl, और यहाँ आ गया H। टूटे, ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, क्या हो गया? HNO2 plus NaCl। यहाँ तक तो क्लियर है, किसी को कोई भी डाउट तो वो पूछ सकता है जल्दी से। NaNO2 reaction with HCl तो क्या बन गया? HNO2 और NaCl। यहाँ तक क्लियर, डन डन डन। आगे चलते हैं, अब इसी को कंटिन्यू करेंगे, राइट। अब अपने पास क्या है, अब अपने पास जरा ध्यान देंगे, एनिलीन है जिसमें हाइड्रोजन इस तरह से लगे हुए हैं। फिर अपने पास क्या है बच्चों, N double bond O O H, और अपने पास क्या है, NaCl। यस और नो, जल्दी बताओ, अभी पीछे था ना, यस और नो, फटाफट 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 हो गई जी। ओके, आप देखो मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करोगे टूटता और जुड़ता नजर आए। यहां से ये गया, यहां से ये गया, और क्या क्या बच गया, जरा ध्यान देंगे। अपने पास क्या आ गया, बेंजीन रिंग पर एक बार छोड़ देते हैं, साथ में क्या बना हुआ है, NaOH, साथ में क्या बना हुआ है, H2O।
और यहाँ पर क्या लिख दिया राजा बच्चों, यहाँ लिख दिया हमने क्या बेटे, यहाँ लिख दिया N two plus X minus. इसे ही क्या कहते हैं, बेंजीन डाइएजो। डाइएजो क्यों बोलते हैं? नाइट्रोजन के जब दो एटम एक साथ जुड़ जाते हैं तो उन्हें हम कहते हैं बेंजीन, बेंजीन डाइएजोनियम हेलाइड या क्लोराइड। अगर Cl लिख दिया तो क्लोराइड, X है तो हेलाइड। डन, क्लियर। चलते हैं आगे। अब शुरू करते हैं अपन अपनी रिएक्शन जो अपने को करनी है। अपने पास बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड आ गया, हाँ जी हाँ, ये इस तरह से होता है, पता है बच्चों, ये इस तरह से होता है। अगर आपको नहीं पता है तो ये देखो, और यहाँ पर अगर आप Cl लिखना चाहते हैं तो Cl माइनस. अब ये यहाँ से टूटा, यानी यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन थे ना वो कौन लेकर चला गया, नाइट्रोजन। तो यहाँ पर चार्ज क्या आ गया, प्लस। अब Cl माइनस यहाँ पर अटैक करेगा और ये है आपकी किसकी उपस्थिति में रिएक्शन, Cu2Cl2 की उपस्थिति में, और प्रोडक्ट बन गया क्या बच्चों, Cl plus N two. Yes और नो। आज हमने फाइनली क्या कर ली, सारी विधियां कंप्लीट कर ली। क्लियर हो गई ना, सारी विधियां हमने कंप्लीट कर ली है बच्चों। तो अच्छे से थोड़ा ध्यान देकर इन सबको रिवाइज करेंगे, अच्छे से मन लगाकर पढ़ाई करेंगे ताकि आपको सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाएं। ओके डन, समझ में आई बात कि नहीं आई? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, फटाफट फटाफट फटाफट। ओके यस मैम, बिल्कुल। तो बच्चों आज आपने जो कुछ भी पढ़ा है उसको अच्छे से रिवाइज करेंगे। जैसा मैंने चार्ट बनवाया है वैसा आप सब भी बनाएंगे, अच्छे से इनको लिखेंगे ताकि बातें क्लियर हो जाए। haloalkanes और हैलोऐरीन के क्या भौतिक व रासायनिक गुणधर्म। बच्चों ये भौतिक और रासायनिक गुणधर्म क्या होते हैं? हमेशा ऑर्गेनिक Chemistry जब भी पढ़ेंगे तो ये हमेशा साथ-साथ चलेंगे, तो इनके बारे में एक बेसिक नॉलेज पता हो तो हम इनको अच्छे से समझ सकते हैं। बेसिक नॉलेज मतलब क्या? जनरली हम लोग भौतिक चीजों की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अवस्थाएं देखी जाती है कि वो ठोस है, द्रव है या गैस है। फिर हम रंग देखते हैं, गंध देखते हैं, फिर उनके गलनांक, क्वथनांक देखते हैं और साथ ही हम ये भी चेक करते हैं कि वो किसके अंदर घुलता है और किसके अंदर नहीं घुलता, राइट। ये सब चीजें बेसिकली आपको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले अपन वही चीज पर बात करेंगे और अपन चलते हैं अपन साथ में करेंगे दोनों चीजों को कि हैलोएल्केन और हैलोऐरीन जो हैं उनके भौतिक गुणधर्म जो है वो कैसे होते हैं। तो मैं आपको इस तरह से समझाऊंगी कि आपको ऐसा लगे कि ये तो बहुत ही इजी है, पर इसके लिए मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहना है। फटाफट लाइक करो, कमेंट करते रहो, क्योंकि मैं आपके कमेंट देख रही हूँ, ऐसा नहीं है कि हम नहीं देख रहे हैं, राइट। पढ़ाई भी जरूरी है, सब चीजें जरूरी है, लेकिन जहां चीजें समझ नहीं आती है बेटा कमेंट में लिखो, मैं आपको वो चीज बिल्कुल समझाऊंगी और आपकी प्रॉब्लम जो भी है उसका जितना भी सॉल्यूशन मैं कर सकती हूँ वो मैं पक्का करके आपके सामने रख दूंगी। ओके, तो फटाफट चलते हैं बच्चों आगे। अपन सबसे पहले शुरू करते हैं अपना क्या बच्चों, अपन अपना टॉपिक शुरू करते हैं। अपन पढ़ेंगे सबसे पहले हैलोएल्केन और एरिन के भौतिक गुण, उसके बाद रासायनिक गुणों में आएंगे। तो सबसे पहले अपन लिखते हैं क्या बेटा, भौतिक गुण किसके, हैलोएल्केन, एल्केन के भौतिक गुण और हैलोऐरीन के। ठीक है जी, बात समझ में आई। अब हैलोएल्केन और हैलोऐरीन की जब बात करते हैं तो सबसे पहले आपको देखना है क्या अवस्था, कौन सी अवस्था, भौतिक अवस्था, राइट। अब भौतिक अवस्था हैलोएल्केन की कैसी होती है, जनरली अपन बात करते हैं कि भौतिक अवस्था में तो C H three, B R, C H three या C two H five C L या बी आर, ये जो होते हैं वो गैस अवस्था में होते हैं। किस अवस्था में होते हैं बच्चों, गैसीय अवस्था में होते हैं, राइट। उसके बाद जैसे जैसे अणुभार बढ़ता जाता है, अणुभार बढ़ता जाता है, अणुभार बढ़ता जाता है, वैसे वैसे वो द्रव और किस में पहुंच जाते हैं, ठोस में पहुंच जाते हैं, राइट। बात समझ में आ गई होगी। वैसे ही अगर अपन बात करें तो हैलोऐरीन की जो अवस्था होती है हमेशा कैसी अवस्था होती है, ये द्रवीय अवस्था में ही मिलते हैं। हैलोएरीन्स जो होते हैं हमेशा कौन सी अवस्था में मिलेंगे राजा बच्चों, द्रवीय अवस्था में मिलेंगे, राइट। सेकंड आता है, अपन सेकंड बात पर डिस्कस करते हैं तो वो है आपका क्या बच्चों, रंग। क्या है रंग। तो रंग कैसा होता है, जनरली ये रंगहीन होते हैं। क्या होते हैं, रंगहीन। लेकिन इनमें ही अगर आप ब्रोमीन और आयोडीन को यदि क्या कर दें, खुला छोड़ दें, वायुमंडल में खुला छोड़ दें, तो ये क्या हो जाते हैं, रंगीन हो जाते हैं, कलरफुल हो जाते हैं। लेकिन हैलोऐरीन हमेशा क्या रहते हैं बेटा, रंगहीन ही रहते हैं। जरा ध्यान देंगे, रंगहीन ही रहते हैं। कभी भी आप आयोडीन को देखोगे ना, एल्किल हैलाइड में आयोडीन को, है ना, तो आप, दे, आप देखोगे उसका कलर जो होता है वो येलो कलर का होता है, इसलिए ये कलरफुल हो जाते हैं। कब? जब ये वायुमंडल के कांटेक्ट में आ जाते हैं। लेकिन जनरल यदि आप बात करोगे हैलोएल्केन्स की तो वो रंगहीन, हेलो एरेन्स भी क्या होते, रंगहीन। क्लोरोबेंजीन को आप देखोगे तो वो व्हाइट कलर का कलरलेस आपको दिखाई देता है, किसी के साथ जुड़ने से कलर बन जाता है, राइट। आगे चलते हैं, अब आते हैं अपने टॉपिक पे। तीसरा टॉपिक अपना है बेटा क्या, गंध। अब ये गंध, इनकी जो गंध होती है वो कैसी होती है, ये जो कंपाउंड होते हैं इनमें क्या होती है, एक तीक्ष्ण सी गंध आती है, है ना। किसके अंदर आती है, आप देखेंगे कि इनके अंदर जो गंध आती है वो मधुर गंध होती है। क्या होती है, मधुर गंध होती है। किन की बच्चों, इनकी हैलोएल्केन की। वहीं पर अपन बात करें तो अपन देखते हैं कि हैलोऐरीन जो होते हैं वो कैसे होते हैं बच्चों। हैलोऐरीन जो होते हैं वो क्या होते हैं, एरोमेटिक गंध वाले होते हैं, एरोमेटिक गंध वाले होते हैं। एरोमेटिक गंध क्या होती है, तीक्ष्ण ज्यादा होती है, यानी उसमें क्या होता है, ऐसे जलन सी गले में जो है और नाक में जो है थोड़ा जलन फील होने लग जाता है, ऐसी गंध होती है एरोमेटिक कंपाउंड्स की, तीक्ष्ण गंध होती है। एरोमा शब्द इसका गंध ही अर्थ होता है। और इनकी मधुर गंध होती है जो अच्छी लगती है, इसकी जो स्मेल आती है ना वो थोड़ी अच्छी अच्छी सी लगती है कि हाँ खुशबू ले सकते हैं आप उसकी, है ना, स्मेल ले सकते हैं, मधुर गंध होती है, राइट। ये क्लियर हो गया। इनमें होता है इनकी अवस्था, रंग, गंध। अब आते हैं अगला जो अपना टॉपिक है वो है गलनांक और वह क्वथनांक। अब यहाँ पर ये आएगा नहीं तो अपन आगे देखते हैं, ये चीज फटाफट आप उतारेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। चलें जी आगे फटाफट देखते हैं। अब अपन लिखते हैं कि अपने को पता है ना इधर क्या है, हैलोएल्केन है, है ना। अपन लिख देते हैं सी एक्स और इधर लिख देती हूँ मैं आर एक्स, एरोमेटिक और क्या है, एल्किल हैलाइड। क्लियर। तो अब देखते हैं अपना फोर्थ पॉइंट जो है वो क्या है बच्चों, गलनांक व क्वथनांक। गलनांक क्वथनांक क्या होता है बच्चों, है ना। गलनांक किसी निश्चित ताप पर पिघलना शुरू करता है, क्वथनांक उबलना शुरू करता है। तो हैलोएल्केन में अपन बात करें तो क्या होगा, हैलोएल्केन में जब आप गलनांक क्वथनांक की बात करते हैं तो इनके गलनांक क्वथनांक क्या होते हैं बच्चों, उच्च होते हैं। क्या होते हैं, उच्च होते हैं। क्यों, ध्यान देना सब, इनके गलनांक क्वथनांक उच्च इसलिए होते हैं क्योंकि इनमें कार्बन कार्बन की तुलना में कार्बन हेलोजन बंध जो होता है वो क्या होता है बच्चों, ध्रुवीय होता है। आपको मैंने बताया हुआ है, ध्रुवीय होने के कारण बंध क्या हो जाता है, प्रबल हो जाता है और वो आसानी से टूटता नहीं है, इसलिए इनके गलनांक क्वथनांक क्या हो जाते हैं, उच्च हो जाते हैं। बंध जो है वो क्या हो जाता है, प्रबल हो जाता है, इसलिए इनके गलनांक क्वथनांक क्या होते हैं, उच्च होते हैं। सेकंड थिंग, जहां से क्वेश्चन आता है, अगर समान कार्बन वाले हों, समान अणुभार वाले लिख दो, समान अणुभार वाले यदि एल्किल हैलाइड हैं तो उनमें क्या देखेंगे, तो उनमें अपन देखेंगे कि उनका जो भार है, इनका जो गलनांक है, क्वथनांक है, वो क्या होगा, C I, C B R, C C L और सी एफ। आप इसकी जगह आर भी लिख सकते हैं, R I, R B R, R C L और आर एफ। हमने सबसे ज्यादा क्वथनांक इसका क्यों लिखा है बच्चों, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, क्या कि अपन जनरली बात करते हैं कि आकार बढ़ने पर क्या होता है, आकार जब बढ़ता है तो क्या होता है, बंध दुर्बल हो जाता है और वो आसानी से टूट जाता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा कैसे कह दिया मैडम आपने, तो मैं ध्यान से सुनना इसका आंसर क्या है। अपन देखते हैं कि आकार बढ़ने के साथ साथ जब अणुभार बढ़ता है तो क्या होता है, अणुभार बढ़ने और आकार बढ़ने में एक ऐसा सिस्टम होता है कि वहां पर एक साइंटिस्ट आया फाजांस, उसने एक नियम दिया और कहा कि जब कोई भी धनायन ऋणायन की तरफ आकर्षित होगा, ये ऋणायन है और ये धनायन है, तो ऋणायन का आकार जितना ज्यादा होगा, धनायन स्थिर है, तो वो उतना ही ज्यादा उसे अपनी तरफ क्या करेगा, ध्रुवित करने की कोशिश करेगा, ध्रुवित करेगा, ध्रुवित करेगा तो उसमें ध्रुवीय गुण ज्यादा होंगे और ये बंध जो है प्रबल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि जब सहसंयोजक बंध की बात करते हैं तो जब दूरी बढ़ती है तो साझेदारी घट जाती है। जैसे अपन देखते हैं कि अपन ने दो दोस्त हैं और वो पास पास थे तब तो अच्छा रिलेशन था, लेकिन जैसे ही दूर हुए तो वो बंध क्या हो गया, टूट गया, इतना कनेक्ट नहीं रहा। लेकिन जब कोई भी ध्रुवित करता है यानी किसी को अपनी तरफ आकर्षित करता है तो वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए फिर भी वो उसको अपने पास ही रखेगा, खींच कर रखेगा, जाने नहीं देगा। वैसे ही जैसे हम यदि किसी को पसंद कर रहे हैं, अगर अपना कोई फ्रेंड है उसे अपन बहुत पसंद कर रहे हैं, तो उस समय क्या होता है कि उसको वो भले कितना भी गुस्सा हो, कितना भी मुंह फुला ले, अपन उसको मनाते हैं, नहीं यार तू मान जा, ऐसे मत कर, बार बार मनाते हैं ना। क्यों? क्योंकि वो अपने को पसंद है भाई, हम उसको आकर्षित कर रहे हैं, उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, तो वहां पर बंध क्या रहेगा, और मौजूद और ज्यादा मजबूत हो जाता है, और वो मजबूत होने की वजह से वहां पर वो आसानी से टूटता नहीं है। वहीं साझेदारी में यदि बंध की दूरी बढ़ रही है तो वहां ध्रुवता नहीं है, तो वहां पर वो बंध क्या हो जाता है, टूट जाता है। बॉन्ड की प्रवृत्ति पर निर्भर करता है कि वहां पर गलनांक क्वथनांक क्या होंगे। बात समझ में आई ना? तो यहाँ ध्रुवीय गुण है ना, इसलिए यदि आकार बढ़ रहा है तो वहां पर ध्रुवित गुण ज्यादा होंगे, वो प्रबल हो जाएगा और गलनांक क्वथनांक क्या हो जाएगा, उच्च हो जाएगा। इसीलिए आयोडीन आकार बड़ा है पर बंध ध्रुवित है, इसलिए वो प्रबल बंध होने के कारण वहां पर गलनांक क्वथनांक क्या हो जाते हैं बच्चों, बढ़ जाते हैं। It's a very important topic, यहाँ से क्वेश्चन आता है। क्लियर हो गई बात? बात शायद समझ में आ गई है। तो अब देखो, ये तो चलो बात क्लियर हो गई, यहाँ पर बात समझ में आ गई, इसको उतार लेना ऐसे ही, ठीक है। अब चलते हैं अपन आगे बच्चों। अब अपना जो क्या है गलनांक क्वथनांक की बात यहाँ पर हो गई, ये तो क्लियर हो गया। अब एक क्वेश्चन पूछते हैं कि गलनांक क्वथनांक में कि घनत्व क्या होगा, क्या होगा घनत्व। चलो गलनांक क्वथनांक की बात हो ही गई है तो घनत्व पर भी बात कर ले। तो कहा कि यदि घनत्व बढ़ता है, घनत्व मतलब क्या बच्चों, शाखाएं बढ़ती है। जैसे कार्बन एक दो तीन शाखित है, एक और दो ही शाखित है, शाखित है ही नहीं, तो यहां पर क्या है, घनत्व कम है, ठीक है। सॉरी, यहां पर घनत्व क्या हो रहा है, आप देखेंगे कि ये शाखित हो गया है तो कम हो गया है, यहाँ पर उससे ज्यादा है, यहाँ पर और ज्यादा। क्यों? क्योंकि लेयर बढ़ती जा रही है। यहाँ पर चार कार्बन को इस तरह रखा गया, एक दो तीन चार। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि अपने पास जो कार्बन है वो किस तरह जा रहे हैं, जगह ज्यादा घेर रहा है घनत्व ज्यादा, जगह कम घेर रहा है घनत्व कम। जब घनत्व कम हो जाते हैं, वो शाखित हो जाते हैं, तो वहां पर गलनांक क्वथनांक क्या हो जाता है, कम, वहां बंध आसानी से टूट जाता है। वैसे ही जैसे एक भाई, चार भाई हैं, एक ही घर में रहते हैं, सही बात है, तो वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से उन्हें कोई तोड़ नहीं सकता है। वैसे ही अगर यदि वो अलग-अलग हो जाएं, अलग-अलग घर में रह रहे हैं, तो कोई भी उन्हें आकर भड़का के जा सकता है, घर तोड़ सकता है ना। वही बात यहाँ पर है। तो यदि कोई भी एक साथ जुड़ा हुआ, एक ही श्रृंखला में है, तो क्या होगा, उसका गलनांक क्वथनांक उच्च होगा। वहीं शाखित हो जाते हैं तो गलनांक क्वथनांक निम्न हो जाता है। घनत्व कम, गलनांक क्वथनांक कम, घनत्व ज्यादा, गलनांक क्वथनांक भी ज्यादा। बात समझ में आ गई। तो अब वैसे ही अपन बात करते हैं हैलोएरीन्स में गलनांक और क्वथनांक की। तो गलनांक क्वथनांक जो है वो हैलोऐरीन में अपन देखें तो यदि हैलोऐरीन में अपन देखते हैं तो अगर मोनोहेलो एल्केन्स हैं, है ना, मोनोहेलो एल्केन्स है तो एक ही कार्बन एक ही हेलोजन हुआ, तो वहां पर तो उसमें ज्यादा अंतर नहीं है। लेकिन वहीं पर यदि आप क्या कर लें, डाई हैलोएल्केन की बात करें, किनकी, डाई हैलोएल्केन की, तो आप देखेंगे कि वहां पर उनके तापमान में क्या आ जाता है, गलनांक क्वथनांक में परिवर्तन आ जाता है। क्या आ जाता है, परिवर्तन आ जाता है। और वो परिवर्तन कैसा, तो कहा गया, क्वेश्चन पूछा गया कि ऑर्थो और मेटा का जो गलनांक क्वथनांक है वो कम होता है पेरा की तुलना में, ऐसा क्यों? क्योंकि पेरा में जो क्लोरीन होते हैं या फिर कोई भी हेलोजन होता है वो सममित होता है और अधिक स्थायी होता है, इसलिए उनके बंध को तोड़ना आसान नहीं है। वो अधिक स्थायी है क्योंकि वो सममित है, लेकिन जहां सममिति नहीं वहां उनके गलनांक क्वथनांक क्या होंगे बच्चों, वहां पर उसके गलनांक क्वथनांक हो जाएंगे क्या, निम्न हो जाते हैं। तो वहां गलनांक क्वथनांक आप देखेंगे कि ऑर्थो, मेटा और पेरा में सबसे ज्यादा गलनांक क्वथनांक होगा ऑर्थो, सबसे ज्यादा होगा पेरा, फिर मेटा, फिर ऑर्थो। समझ में आ गई बात? तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है कि अपन इसको कैसे समझ सकते हैं। गलनांक क्वथनांक समझ में आया या नहीं, फटाफट जल्दी से आप इसको उतारेंगे। आगे चलते हैं, गलनांक क्वथनांक के बाद अगला टॉपिक आता है बच्चों क्या, अपना विलयता, यानी कि हैलोएल्केन जो होती है उसमें विलयता और हैलोऐरीन जो होता है उसके अंदर विलयता को अपन चेक करते हैं कि वहां पर विलयता किस प्रकार की होती है, राइट। तो जल्दी से अपन शुरू करते हैं अपनी विलयता का कॉन्सेप्ट। जरा ध्यान देंगे विलयता पर, बात समझ में आ रही है ना, ध्यान से पढ़ो। विलयता तो विलयता मतलब घुलनशीलता। तो कहा कि समान समान में घुलता है, ठीक बात है। तो क्या हैलोएल्केन जल में घुलता है? ये भी ध्रुवीय है मैडम, बार बार गा रही है, और ये भी ध्रुवीय है, हाँ या ना? तो समान समान में घुलना चाहिए ना, फिर भी क्यों नहीं घुल रहा है? घुलता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो ध्रुवीय बंध है वो बहुत ज्यादा प्रबल है, और इसको तोड़ने के लिए जो ऊर्जा चाहिए उतनी ऊर्जा किसके पास नहीं है, जल के पास नहीं है। इसीलिए वो क्या नहीं कर सकता है, कार्बन हेलोजन बंध को तोड़ नहीं सकता, जो तोड़ नहीं सकता वो जोड़ भी नहीं सकता, तो वो इसके साथ जुड़ता नहीं है। इसीलिए उसकी विलयता क्या है, कम है। किसके साथ, जल के साथ। किसकी, हैलोएल्केन की। बात समझ में आई। ये अत्यधिक ध्रुवीय होने के कारण इनमें क्या होता है, प्रबल द्विध्रुव द्विध्रुव आकर्षण बल पाया जाता है और ये जल में क्या होता है, अल्प विलय होता है। ये क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है कि ध्रुवीय होते हुए भी क्यों नहीं घुलता, क्योंकि इतना बंध प्रबल है कि इसको जो ऊर्जा चाहिए बंध तोड़ने के लिए वो जल के अणुओं के पास नहीं है, राइट। वहीं पर यदि अपन देखें हैलोऐरीन की बात करें विलयता में, तो हैलोऐरीन जो होती है ये हमेशा क्या करती है, ये जल के साथ तो क्या है, अविलय, और वहीं पर किसके साथ विलय है, किसके साथ विलय है ये, ये विलय है आपके किसके साथ बच्चों, ये विलय है आपके ध्रुवीय, या यूं कहें कि आपको कहें कि बेंजीन के साथ, या यूं कहें कार्बनिक विलायकों के साथ विलय है। जल्दी से फटाफट उतारेंगे, देखिए जल्दी से नोट करेंगे कि आपको बात समझ में आई है या नहीं। क्लियर जी, क्लियर, बात समझ में आ गई है, फटाफट उतार लिया, डन। आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं, इसीलिए इतने जोश और शॉर्ट नोट जितना हो सकता है। शॉर्ट नोट का मतलब ये नहीं है कि हम टॉपिक्स छोड़ रहे हैं, नो, टॉपिक्स को कवर करते हुए वही बच्चों को दे रहे हैं जितनी तुम्हें आवश्यकता है, यानी कि टॉपिक एनसीईआरटी का पूरा क्लियर हो जाए, पूरा आपको समझ में आ जाए और आपको थ्योरी कम पढ़नी पड़े। ऐसे ही कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं तो आप अच्छे से लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए, पक्की बात है। तो चलिए जी आगे, ये हो गए आपके क्या बच्चों, ये हुए आपके भौतिक गुणधर्म हैलोएल्केन और हैलोऐरीन के। अब चलते हैं आगे, अब बढ़ते हैं अपन किसकी ओर, रासायनिक गुणधर्मों की ओर। बच्चों आज अपन हैलोएल्केन के रासायनिक गुणधर्म पढ़ेंगे। रासायनिक गुणधर्म शब्द आता है तो हमें क्या पता होना चाहिए, हमने पीछे विरचन की विधि पढ़ी थी, राइट। रासायनिक गुणधर्म, ठीक है, जरा ध्यान दो।
हमने विरचन की विधि पढ़ी, वहां पर हमें बनाना क्या था, हैलोएल्केन, राइट, यानी कि हमें आरएक्स बनाना था, तो हमें अलग अलग रिएक्टेंट चाहिए थे। जब अलग अलग रिएक्टेंट अपने को चाहिए थे तो वहां पर अपन क्या कर रहे थे, दो अलग अभिकारक लेकर आते, फिर प्रोडक्ट तो हमें पता था। लेकिन अब यहाँ पर हमें रिएक्टेंट पता है, प्रोडक्ट कुछ नया होगा। रासायनिक अभिक्रिया वही होती है जिसमें अभिकारक मिलकर के एक नया उत्पाद बनाते हैं, राइट। तो यहाँ पर अपने को क्या है, रिएक्टेंट पता है, प्रोडक्ट बनाना है। जबकि विरचन में क्या होता है, विरचन में रिएक्टेंट पता नहीं होता, प्रोडक्ट पता होता है। ये बातें जो मैं बीच-बीच में आपको बता रही हूँ, आप बच्चे इनको नोट्स में नोट करते जाएं, आपके लिए उतना ही इजी हो जाएगा। ओके, तो अपन देखते हैं कि आरएक्स यानी कि हैलोएल्केन निर्माण की आपके पास बच्चों तीन विधियां पर्टिकुलर है, जिसमें सबसे पहले कौन सी है ना, अपने पास है नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, जिसे अपन इंग्लिश में लिखते हैं क्या, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। क्या लिखते हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, राइट। ये दो प्रकार की होती हैं, इसे अपन शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं एस एन वन और एस एन टू, राइट। वहीं पर अपन देखते हैं सेकंड जो अभिक्रिया होगी वो होगी विलोपन अभिक्रिया। विलोपन अभिक्रिया मतलब कोई भी कंपाउंड जो है उसमें जो चला जाएगा वो चला ही जाएगा, वापस लौट कर नहीं आएगा। उसके बाद आप थर्ड पढ़ेंगे क्या, धातु के साथ, धातु के साथ क्रिया, राइट, यानी एल्किल हैलाइड जो है वो धातु के साथ क्रिया करेंगे। और वो दो धातुएं कौन सी होगी बच्चों, वो होगी मैग्नीशियम और आपकी होगी सोडियम। बात क्लियर हुई? यानी आज अपन ये सारा टॉपिक क्लियर करेंगे, बस उसके लिए मुझे आपका साथ चाहिए। आप देंगे ना? बिल्कुल, आप बहुत अच्छे हैं ना, इसीलिए तो, तभी तो मैं इतना शॉर्ट नोट आप लोगों के लिए लेके आती हूँ, मेरे अच्छे बच्चों के लिए। ओके, उतार लिया? चलो जी चलो आगे चलते हैं। अब हम शुरू करेंगे सबसे पहले नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया।
थोड़ा ध्यान से। नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया की यदि आप बात करते हैं बच्चों, तो नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया ये कहती है कि कोई भी न्यूक्लियोफाइल, अब आप सोच रहे होंगे कि न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, नाभिक स्नेही क्या होता है। नाभिक स्नेही वो होता है जो क्या करता है, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, अपनी तरफ पॉजिटिव चार्ज को क्या करता है, आकर्षित करता है। वो क्या होते हैं, नाभिक स्नेही। पॉजिटिव चार्ज को, नाभिक क्या होता है, पॉजिटिव ही तो होता है, तो पॉजिटिव चार्ज को जो अट्रैक्ट करेगा वो नाभिक स्नेही होगा। ठीक है, तो नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन मतलब कि कोई भी अगर पॉजिटिव चार्ज को कोई मॉलिक्यूल अपनी तरफ आकर्षित कर रहा है तो अपने में से कुछ हटा देगा, तो हेलोजन को हटाएगा, तो उसे अपन क्या कहेंगे, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। ध्यान से देखो, आराम आराम से समझेंगे, ज्यादा अपने को भागने की जरूरत नहीं, जितना होगा ठीक है, कोई जरूरी नहीं कि अपन सारा पढ़े, पर जितना पढ़े उतना अच्छा पढ़े। तो हम लिखते हैं नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। ओके, क्या होती है जरा ध्यान देना। आपके पास एल्किल हैलाइड है, ठीक है। अब ये एल्किल हैलाइड में क्या होता है, इस पर आंशिक धनावेश, इस पर आंशिक ऋणावेश। तो ये क्या करेगा, कोई भी इसके ऊपर, कोई भी अपने पास, जैसे अपन एक नेगेटिव चार्ज वाला ले लें तो ये अपना न्यूक्लियोफिलिक हो गया ना, हाँ या ना, तो ये न्यूक्लियोफिलिक इसके ऊपर अटैक करेगा और ये निकल जाएगा। तो यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर कौन जुड़ गया, न्यूक्लियोफाइल। किसको हटाकर, हेलोजन को हटाकर। तो क्या कहा, न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियस किसको अट्रैक्ट कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज को, तो कहते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन यानी प्रतिस्थापन किसका, हेलोजन का, तो उसे कहते हैं नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। बोलो जी बोलो, समझ आया कि नहीं? फटाफट कमेंट में लिखेंगे कि नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन किसे कहा जाता है। देखो इस सब में क्या होता है पता है, माइंड को बहुत ही ध्यान से चीजों को समझाना पड़ता है कि ये क्या हो रहा है। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि चीजें समझ में नहीं आती है, समझ में आती है पर हम उसको समझने की कोशिश नहीं करते। एफर्ट्स डालो, पक्का समझ में आएगा। ओके, तो आप लोग नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया समझ में आई। अब यहाँ सेकंड पॉइंट, ये कितने प्रकार की है? अभी आपने देखा कितने प्रकार की है, दो प्रकार की है, एस एन वन, एस एन टू। वो किस पर निर्भर कर रही है? न्यूक्लियोफिलिक आपका यही रहना है, राइट। पर अगर यहाँ पर अपन देखें कि अपने पास यदि रिएक्टेंट अभिकारक, अभिकारक एक है और वो उत्पाद बना रहा है, एक अभिकारक ही उत्पाद बना रहा है, तो वो होगी हमेशा कौन सी? एस एन वन। वहीं पर अभिकारक दो है और वो उत्पाद बना रही है एस एन टू। ठीक है, अब आप सोच रहे हो अकेला अभिकारक कैसे? अभिक्रिया अलग-अलग पदों में जरूर होगी, लेकिन वो एक अभिकारक वाला जो पद होगा वही क्या होगा, अभिक्रिया को क्लियर करेगा, या यूँ कहूँ अभिक्रिया को स्थायित्व प्रदान करेगा। तो हम जानते हैं ना, हमारे साथ कई लोग हैं, लेकिन जो हमारे साथ खड़ा है, हमें स्टेबल बना रहा है, हम उसी के साथ तो खड़े रहेंगे। तो वही क्या होता है, हमेशा अभिक्रिया का वेग होता है। ठीक है, तो कहा कि यहाँ पर अभिकारक एक उत्पाद बना देता है तो वो कहलाती है एस एन वन, दो अभिकारक मिलकर उत्पाद बनाते हैं तो एस एन टू अभिक्रिया कहलाती है। बात क्लियर हो गई होगी, यस और नो फटाफट कमेंट में लिखेंगे और आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, राइट, जल्दी से जल्दी। ओके डन, चलते हैं आगे। कई बच्चे कहते हैं कि मैम तो केवल स्क्रीनशॉट के लिए ही कह रहे हैं। नहीं बेटा, ऐसा नहीं है, स्क्रीनशॉट आप ना लें, पर हमारा फर्ज ये है कि हम आप बच्चों को जो चीज दे रहे हैं वो आप तक पहुंचे, स्टेबल रहे। इसलिए कहते हैं अगर आपको वो चीज नहीं करनी है कोई बात नहीं, आप बस पढ़ लें, ये हम टीचर्स के लिए बहुत है। ओके, क्योंकि टीचर ही होता है जो अपने स्टूडेंट को अपने से ऊपर देखना चाहता है, राइट। दुनिया में केवल आपको अपने पेरेंट्स और टीचर्स ही मिलेंगे बेटा जो आपको क्या चाहते हैं, एक नई ऊंचाई पर देखना चाहते हैं, वो आपको खुद से एक कदम आगे देखना चाहते हैं। ऐसे केवल टीचर और पेरेंट्स ही होते हैं और कोई नहीं देखना चाहता दुनिया में आपको ऐसा। इसलिए थोड़ा सा पढ़ाई पर ध्यान दो। ओके बेटा, तो चलते हैं आगे, शुरू करते हैं अब अपनी एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन, जिसे अपन हिंदी में क्या कहते हैं, एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया और द्विअणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, राइट। चलते हैं, सबसे पहले अपन बात करेंगे द्विअणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया पर। सबसे पहले किसकी बात करेंगे आप? द्विअणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, जिसे शॉर्ट में क्या लिखते हैं, जिसे शॉर्ट में क्या लिखते हैं, जिसे शॉर्ट में लिखते हैं एस एन टू। क्लियर जी बच्चों? ओके जी, ओके डन। आइए शुरू करते हैं। अब अपन चलते हैं आगे की ओर। अपन देखते हैं सबसे पहले ये क्या होती है। द्विअणुक जो अभिक्रिया होती है उसमें क्या होता है, ये अभिक्रिया एक ही पद में संपन्न होगी। एक ही पद मतलब आप जब रिएक्शन करेंगे तो ये अभिक्रिया एक ही पद में संपन्न होनी है। यहाँ पर जो OH ग्रुप है वो किस तरह से अटैक करेगा वो अपन यहाँ पर डिस्कस करेंगे, क्योंकि उत्पाद तो बनाना है ना, जरा ध्यान देंगे। सबसे पहले अपन लोग क्या करेंगे, द्विअणुक में अपन लेंगे एक डिग्री, यहाँ पर H H H और यहाँ लेंगे अपन क्या, Cl ले लिया। साथ में ही अपन लेंगे क्या, OH नेगेटिव। ये क्या है आपका न्यूक्लियोफिलिक, और ये क्या है आपका एल्किल क्या, मेथिल क्लोराइड। ठीक है, जरा ध्यान देंगे, क्या ध्यान क्या देंगे, अच्छे से ध्यान देना। आ जाओ, चलो थोड़ा लाइट कलर ले लेते हैं ना, डार्क नहीं समझ में आता। यहां पर OH है, ठीक है। अब OH या तो यहां पर अटैक करे या फिर इस तरह से अटैक करे, दो ही तरीके हो सकते हैं। कैसे अटैक करेगा, कैसे बंध को तोड़ेगा वो, ध्यान से देखना, ठीक है बच्चों। Cl पर कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव। यहां भी क्या चार्ज है, नेगेटिव। अच्छा, नेगेटिव नेगेटिव में अट्रैक्शन होता है?
या फिर रिपल्सन होता है? प्रतिकर्षण होता है या आकर्षण होता है? जल्दी कमेंट में लिखो फटाफट। क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है, राइट। तो जहां झगड़ा होगा वहां जाएंगे, जहां झगड़ा नहीं होता वहां जाओगे। ऑफ कोर्स जहां झगड़ा नहीं है वहां जाएंगे, झगड़ा नहीं हो वहीं पर जाएंगे ना। तो ये फ्रंट साइड अटैक नहीं करेगा। किस साइड करेगा अटैक? बैक साइड, यानी पश्च आक्रमण करेगा। इसे क्या कहते हैं? पश्च आक्रमण। ठीक बात है, पीछे की साइड में अटैक होगा तो क्या होगा, जरा ध्यान देंगे। पीछे की साइड जब आप अटैक कर रहे हैं तो कुछ रिएक्शन यूं होगी। क्या? सी, यहां एच, यहां एच, यहां पर भी एच, और यहां से कौन आएगा और यहां से कौन जाएगा, यहां पर Cl और यहां पर OH। यस और नो। जरा ध्यान से देखो कि आप देख रहे हैं कि ये OH पीछे से आ रहा है, आगे से Cl जा रहा है। यहां पर क्या हो रहा है? बॉन्ड मेकिंग, और यहां क्या हो रहा है? बॉन्ड ब्रेकिंग। यानी इधर बंध टूट रहा है, इधर बंध जुड़ रहा है। बात समझ में आ गई होगी। यानी अगर आप देखेंगे तो ये पीछे से अटैक कर रहा है ना, तो अब क्या होगा कि अब धीरे धीरे ये तो हट जाएगा, ये इस तरफ आ जाएगा, ये इस तरफ आ जाएगा, और वहां पर कौन चला जाएगा? OH। जरा ध्यान देंगे बच्चों, क्या ध्यान देंगे? जरा ध्यान देंगे कि आपके पास यहाँ पर H, इधर भी H, इधर भी H, और यहाँ क्या आ गया बच्चों? OH। यस और नो, क्लियर हो गई। यानी कि एक अवस्था यहाँ नजर आ रही है। क्या आ रही है? यहाँ पर एक बंद बनता हुआ और दूसरा बंद टूटता हुआ नजर आ रहा है, तो इसे हम संक्रमण अवस्था कहते हैं। कौन सी अवस्था कहते हैं? संक्रमण अवस्था कहते हैं। ये संक्रमण अवस्था क्या होती है? ये सबसे ज्यादा अस्थायी है। क्यों है बच्चों अस्थायी? क्योंकि क्योंकि यहाँ पर मॉलिक्यूल स्टेबल नहीं है, कहीं से बंध टूट रहा है, कहीं से जुड़ रहा है, और जुड़ भी नहीं रहा है, केवल प्रतीत हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में कोई स्टेबल कभी नहीं हो सकता है। जब स्टेबल होता है तो पूरा बन जाना चाहिए, डॉट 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 नहीं आएगा वहां पर, राइट। तो यहाँ पर संक्रमण अवस्था आती है जो कि क्या होती है, एक अस्थायी अवस्था होती है, और वहीं पर अपने पास ये क्या प्राप्त हो गया, उत्पाद प्राप्त हो जाता है। और उत्पाद में आप देखेंगे कि अभिकारक और उत्पाद को यदि आप देखेंगे तो आपके पास Cl जो था वो सामने था, जबकि OH क्या है, पीछे है। तो अपने को जो अभिक्रिया हुई वहां पर बैक बॉन्डिंग हुई और साथ में जो उत्पाद प्राप्त हुआ वो क्या हुआ, उसके एकदम विपरीत प्राप्त हुआ। इसलिए इस उत्पाद को हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिलोम। क्या कहते हैं, प्रतिलोम। सही है। तो अपन यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, अपने पास ये हुआ है, ठीक है, प्रतिलोम, यानी कि ये विपरीत, विपरीत अपने को क्या हुआ, अभिकारक के विपरीत उत्पाद प्राप्त हुआ है। बात समझ में आ गई? तो फटाफट जल्दी से इसको उतारेंगे ताकि आपको बात समझ में आ जाए और आप क्लियर हो जाएं कि अपन अभी क्या कर रहे हैं। समझ में आ गया? तो ये हुआ आपका क्या, रिवर्स रिएक्शन में क्लियर हो गई होगी बात कि अपन SN2 मैकेनिज्म कैसे। तो सबसे पहले अपन अगर बात करेंगे तो इसमें क्या-क्या पॉइंट्स आप लिख सकते हैं, क्या-क्या पॉइंट लिख सकते हैं बच्चों, जरा ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले यह अभिक्रिया क्या होती है, इस अभिक्रिया में क्या होता है, यह अभिक्रिया एक पद में संपन्न होती है, ठीक है। दूसरा, इसमें क्या होती है, अस्थायी संक्रमण अवस्था। तीसरा, इसमें यहां पर आपने एक डिग्री ही क्यों लिया है, दो डिग्री तीन डिग्री क्यों नहीं लिया, वो भी मैं बताऊंगी इसके आगे क्यों नहीं लिया, तो इसका रीजन मैं आगे लिखूंगी। यहां मैं लिख देती हूं, यहां एक डिग्री ज्यादा स्थायी होता है, फिर दो डिग्री और तीन डिग्री सबसे कम स्थायी होता है। क्यों, वो अपन अभी देखेंगे। तो बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया। और ये अभिक्रिया एक पद में संपन्न होने की वजह से इसे क्या कहते हैं अपन, क्या कहते हैं, SN2 अभिक्रिया। बात समझ में आ गई होगी। टू क्यों बोला, द्विअणुक क्यों बोला, क्योंकि इसमें अभिकारक एक साथ कितने भाग ले रहे हैं, दो भाग ले रहे हैं।
हैं। बात समझ आई? और अभिक्रिया का वेग सदैव किस पर निर्भर करता है? अभिक्रिया का वेग सदैव अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर करता है और इनकी सांद्रता कितना है? दो कोटि में है, इसलिए ये द्विअणुक अभिक्रिया कहलाती है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक कर दें और कमेंट कर दें जी। बिल्कुल जी बिल्कुल, ठीक है, आ गई बात समझ में। अब चलती हूं मैं आगे अपना क्वेश्चन लेकर जो मैंने छोड़ा है, क्या कि हमने यहाँ तीन डिग्री क्यों नहीं ली? क्योंकि यहाँ पर एक त्रिविमीय बाधा उत्पन्न हो जाती है। क्या हो जाती है बच्चों? त्रिविमीय बाधा उत्पन्न हो जाती है। क्या होती है बच्चों? त्रिविमीय बाधा क्या होती है? जरा सामने स्क्रीन पर सब बच्चे देखेंगे। आपको तीन डिग्री, दो डिग्री और एक डिग्री तो सबको पता ही है। तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर अपन ने देखा C H three, C H three, C H three और यहाँ पॉजिटिव चार्ज, या यूं लिख दो यहाँ पर सी एल, ठीक है। चलो सी एल लिख देते हैं, वरना कई बच्चों को क्या है कि समझ में नहीं आएगा, तो वो सोचेंगे मैडम क्या कर रही हैं, हमें पता नहीं चल रहा है। तो चलो जी चलो, हम भी नहीं बताते हैं। C H three, C H, इधर C H two, C H three और इधर C L. Then next C H three, C H two, C L. बेटा ये तीन डिग्री है, ये दो डिग्री है और ये एक डिग्री है, कोई दिक्कत? नो। अब चलते हैं हम बाधा, त्रिविमीय बाधा। अपने को क्या करना है? OH यानी न्यूक्लियोफिलिक का अटैक कराना है। अगर आप इस साइड से इसका अटैक कराते हैं तो OH का जाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ट्रैफिक जाम है बहुत ज्यादा, है ना। अभी मौसम क्या है, बारिश वाला है, तो हर जगह सड़कों पर जाम लग जाता है। तो क्या आप जल्दी से घर पहुंच पाएंगे? नहीं, वहां ट्रैफिक जोन ज्यादा है। वहीं पर यहाँ यदि भीड़ ज्यादा है तो क्या वो इस पर पहुंच पाएगा? नो। यहाँ पर OH की बात करें तो, यहाँ पर OH की बात करें तो यहाँ पर पहुंच पाएगा, थोड़ी भीड़ कम है, राइट। आप चाहें तो ऐसे भी देख सकते हैं, यहाँ पर इस सी एच थ्री को हटाकर आप यहाँ पर भी सी एच थ्री लगा सकते हैं। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर OH का जो अटैक है वो थोड़ा कम, और यहाँ पर आप देखेंगे कि आसानी से OH क्या कर सकता है, इसके ऊपर अटैक कर सकता है। यहाँ तो भीड़ और भी कम हो गई है। इसलिए बेटा हमने क्या किया था, बैक बॉन्डिंग जहां होती है, जहां पर पश्च आक्रमण होता है, वहां पर हम देखते हैं कि हमेशा एक डिग्री मोर क्या होता है, स्टेबल होता है, वहीं तीन डिग्री क्या होता है, कम स्थायी होता है, क्योंकि एक डिग्री में त्रिविमीय बाधाएं कम होती है और किसमें, दो डिग्री, एक डिग्री में सबसे कम और तीन डिग्री में सबसे ज्यादा होती है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लाइक कर दो जल्दी से जल्दी। ओके जी, ओके डन। ये हुआ आपका एस एन टू जो मैकेनिज्म के साथ एस एन टू रिएक्शन कंप्लीट। अब आते हैं अपन अपने टॉपिक पर। अगला क्या आता है बच्चों, एस एन वन अभिक्रिया। एस एन वन अभिक्रिया क्या होती है? एस एन वन अभिक्रिया में अपन देखते हैं कि यह अभिक्रिया दो पदों में संपन्न होगी, यानी इसमें एक ही अभिकारक दिखाई देगा, एक साथ दो नहीं, इसीलिए इसे एक अणुक अभिक्रिया भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं बच्चों? एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। ओके, चलो जी, चलो क्लियर हो गई। अब चलते हैं आगे बच्चों। अपन लेते हैं सबसे पहले C H three C C H three C H three C L. Clear. अब यहां पर अपन देखते हैं कि सबसे पहले क्या होता है, अपने को एक क्या होता है, अपन देखते हैं एक यहां से बंद टूटेगा, टूटेगा तो यहां पर क्या होता है, C H three C H three C H three और यहां पर पॉजिटिव चार्ज। क्लियर, बात समझ में आ गई सबको। यहां पर ये जो है, यहां पर बनता है कार्बोकेटायन, ठीक है। वहां पर एक संक्रमण अवस्था थी जो अस्थायी थी, पर यहां नहीं, सारे बंद पक्के, पॉजिटिव चार्ज भी पक्का, राइट। और वो स्टेबल भी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि तीन डिग्री में सब इसको इलेक्ट्रॉन देने वाले हैं, इसलिए ये बहुत अधिक क्या है बच्चों, स्थायी है। इसलिए कि स्थायी कार्बोकेटाइन यहां पर बनता है। बात समझ में आ गई। तो ये रहा आपका पहला स्टेप, प्रथम पद क्लियर। अब जब ये कार्बोकेटाइन स्टेबल आपके पास बन गया तो अब क्या होगा, अब कोई न्यूक्लियोफिलिक आएगा और वो फटाफट फटाफट क्या करेगा, न्यूक्लियोफिलिक OH नेगेटिव फटाफट फटाफट आकर फ्रंट से अटैक जल्दी से कर देगा और रिएक्शन तीव्र गति से संपन्न होगी।
और तुरंत अपने पास क्या बन जाएगा, प्रोडक्ट। यस और नो बच्चों, हाँ या ना, जल्दी से बताएंगे। बात समझ में आई? वहां पर अस्थायी संक्रमण अवस्था थी, मध्यवर्ती बन रहा था, अस्थायी मध्यवर्ती बन रहा था, राइट। जबकि यहाँ पर स्थायी कार्बोकेटायन बनता है। क्लियर? स्थायी कार्बोकेटायन बनने की वजह से जब सेकंड अपना रिएक्टेंट आता है तो वो फटाफट रिएक्शन करता है, जबकि ये एक धीमी गति से होने वाली अभिक्रिया है। जब कोई अभिक्रिया धीमी गति से होती है तो वही वेग निर्धारित कर देती है और अभिक्रिया वैसे ही संपन्न होती है। इसलिए इस अभिक्रिया में एक ही अभिकारक है, इसलिए इसे अपन एस एन वन कहते हैं। और इसमें कुछ भी नहीं हुआ है, प्रतिलोम उत्पाद भी प्राप्त नहीं हुआ है, कि उल्टा प्राप्त नहीं हुआ है, जैसा था वही। सामने था Cl तो सामने ही है OH, कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है। बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट लाइक करेंगे और आपको अच्छे से क्लियरली पता चल रहा है कि यहाँ पर अपने को तीन डिग्री उत्पाद जो है वो स्थायी प्राप्त हुआ है। क्लियर जी? ओके जी, ओके। चलते हैं फटाफट आगे। अब हम इसके बारे में क्या-क्या लिख सकते हैं वो देखते हैं। एस एन वन जो अभिक्रिया होती है वो अभिक्रिया कितने पदों में संपन्न होती है? दो पदों में संपन्न संपन्न होती है। बात समझ में आई? सेकंड, यहां पर क्या होता है? यहां पर तीन डिग्री सबसे ज्यादा स्थायी होता है, दो डिग्री सबसे कम और एक डिग्री सबसे कम। यहां पर स्थायी कार्बोकेटायन बनता है, स्थायी कार्बोकेटायन। बच्चों ये क्वेश्चन आता है, कार्बोकेटायन कहां पर बनता है? एस एन वन मैकेनिज्म में बनता है, वो स्टेबल होता है। और इसे हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ पर अभिक्रिया दो पदों में होती है लेकिन इसमें एक ही अभिकारक भाग लेता है, इसलिए इसका वेग निर्धारक पद प्राथमिक अभिक्रिया है और वह क्या होती है, उसमें एक ही अभिकारक होता है, इसलिए इसे प्रथम कोटि अभिक्रिया या फिर एस एन वन एक अणुक अभिक्रिया कहते हैं। बात समझ में आ गई होगी। यस और नो फटाफट कमेंट में लिखकर जाएंगे, जल्दी से जल्दी कमेंट में लिखते रहो, फटाफट बताते रहो ताकि बात क्लियर हो जाए। बात समझ में आ गई। S N one S N two reaction complete हो गई। सही बात है बच्चों। अब एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बहुत बार आता है, बोर्ड के एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, वो क्या है, जरा ध्यान देंगे। क्या कि जब आर एक्स KCN के साथ रिएक्शन करता है तो RCN बनाता है। वहीं पर RX यदि AgCN के साथ रिएक्शन करता है तो वो RNC बनाता है। क्यों? It's a very important question बच्चा लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान से देखेंगे और सुनेंगे। जिसने ये ध्यान से सुन लिया उसके लिए सारी रिएक्शंस इजी हो जाएंगी। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरा देखो जी, देखो क्या आरएक्स तो आरएक्स है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, एल्किल हेलाइड है। आप बात कर रहे हैं KCN की। KCN यदि आप देखते हैं बच्चों तो ये एक आयनिक प्रवृत्ति का बंध है। आयनिक मतलब यहां पर पोटेशियम पर प्लस और साइनाइड पर माइनस, जिसकी वजह से यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो गई, इलेक्ट्रॉन ज्यादा आ गए, इंक्रीज हो गई। यहां पर ये टूटेगा बेटा तो ये प्लस में और ये क्या है, माइनस में। तो यहां पर एल्किल जो है वो क्या पर रिएक्ट करेगा, इसके साथ रिएक्ट करेगा। अब क्वेश्चन आता है कि ये जो आर है वो कार्बन के ऊपर अटैक करेगा या फिर नाइट्रोजन पर, क्योंकि दोनों दोनों के पास ही इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, राइट, क्योंकि बंध आयनिक है। तो कहा गया कि कार्बन कार्बन जो बंध होता है वो प्रबल होता है कार्बन नाइट्रोजन की तुलना में, ये थोड़ा दुर्बल है, इसलिए यहां पर क्या किया जाता है, आर सी एन बनाया जाता है आर एन सी की तुलना में। बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर आर एन सी क्यों नहीं बनता, क्योंकि यहाँ पर बंध क्या है, आयनिक, आयनिक है तो यहाँ नेगेटिव चार्ज, दोनों इलेक्ट्रॉन धनी है तो कार्बन कार्बन बंध प्रबल होता है, ये बंध दुर्बल होता है, इसलिए प्रबल बंध ही बनाना चाहेंगे स्टेबल होने के लिए, तो वो कार्बन सीएन ही प्रोडक्ट बनाता है, इसलिए अपने पास प्रोडक्ट बनता है सीएन। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। तो अब सेकंड कहता है कि आर एक्स जब AgCN के साथ रिएक्शन करता है तो कहा कि ये आर एन सी क्यों बना रहा है, क्योंकि यहां पर हम देखते हैं यह सहसंयोजक बंध है। क्या है बच्चों, यह एक सहसंयोजक बंध है। सहसंयोजक बंध होने के कारण यहां पर क्या हुआ, समांश विखंडन हुआ और CN में देखा कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है वो कार्बन पर क्या है, दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या है, कम, पर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर अपना तो है ही, तो यहाँ इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है वो क्या है, ज्यादा है। तो अब क्या, आर के ऊपर प्लस और एक्स के ऊपर तो माइनस है ही, तो ये आर कहाँ अटैक करेगा, अब ये आर अटैक करेगा नाइट्रोजन के साथ, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है। इलेक्ट्रॉन का जो पावर है, इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है वो यहाँ कम है और यहाँ ज्यादा है, इसलिए वो यहाँ अटैक करके क्या प्रोडक्ट बना देगा बेटा, आर अंसी एल्किल आइसोसाइनाइड। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। तो फटाफट उतारेंगे जल्दी से, ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसको डिस्क्राइब करके आपको बताया है, आप थ्योरी में लिख सकते हैं। चलें आगे, अब बढ़ते हैं हम अपने अगले रिएक्शन में, जो रासायनिक अभिक्रिया का नाम क्या है भाई, विलोपन अभिक्रिया। अब ये विलोपन अभिक्रिया क्या है, कहा गया है ना डायनासोर विलुप्त तो हो गया तो वो भी वापस तो नहीं आ सकता, कि आ सकता है, क्या पता वापस ले आए, ले आए क्या? नहीं, ऐसा संभव नहीं है। जो विलुप्त हो जो चले जाते हैं वो कभी लौट कर नहीं आते हैं, इसीलिए विलोपन भी कुछ ऐसी ही अभिक्रिया है। यानी एल्किल हैलाइड जो है उनमें बेसिकली अगर आपको विलोपन जैसी अभिक्रिया देखनी है तो वहां पर जरा ध्यान देना कि वहां पर उस एल्किल हैलाइड में हमेशा क्या हो, beta carbon plus beta hydrogen is more necessary. अगर बीटा हाइड्रोजन है तभी रिएक्शन विलोपन होगी, अदरवाइज नहीं। विलोपन के लिए बीटा हाइड्रोजन जो होता है वो जरूरी है, जरूरी है, जरूरी है, ठीक है। तो चलते हैं कि विलोपन अभिक्रिया क्या है। विलोपन अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें एल्किल हैलाइड एल्कोहलिक KOH की उपस्थिति में किसका निर्माण करता है, एल्कीन का निर्माण करता है। तो इस अभिक्रिया को विलोपन अभिक्रिया कहते हैं। क्या होता है, एल्किल हैलाइड से किसका निर्माण, एल्कीन का निर्माण होता है। जहां एल्कीन का निर्माण होता है वहां पर विलोपन अभिक्रिया संपन्न होती है। बट उस रिएक्टेंट में क्या होना चाहिए, बीटा हाइड्रोजन कंपलसरी होना चाहिए। आप बच्चे सोचे मैडम हर दिन एक नया पंगा है, कभी एक डिग्री, कभी दो डिग्री, कभी अल्फा, हमें कैसे पता? अरे डोंट वरी भाई, मैं हूं ना आप लोगों के साथ। C H three C H two C L. बच्चों, कोई भी फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा है बेटे वो हमेशा अल्फा, ठीक। एक डिग्री कब होता है? जब एक कार्बन एक से जुड़ा है, जब एक फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ कार्बन दो कार्बन से जुड़ा है, फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा है, तो तीन डिग्री हो गया। अपने को नहीं बताना अभी, अपने को चाहिए अल्फा। अल्फा क्या होता है? जब कोई क्रियात्मक समूह जिस कार्बन से जुड़ा है वो हमेशा अल्फा और उसके पास वाला हमेशा बीटा कार्बन, उससे जुड़े हुए हाइड्रोजन क्या होते हैं? बीटा हाइड्रोजन होते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो अल्फा हाइड्रोजन बीटा हाइड्रोजन समझ में आ गए, ठीक है। अब चलते हैं अपनी रिएक्शन की ओर। चलो बच्चों, अब अपन देखते हैं कि अपने पास बीटा हाइड्रोजन युक्त यौगिक होना चाहिए। तो अपन ने लिखा C H three C H H C H two C L, right. ये आपका क्रियात्मक समूह, इससे जुड़ा हुआ कार्बन अल्फा, अल्फा से जुड़ा हुआ बीटा, बीटा से जुड़ा हुआ गामा, ठीक। एक दो तीन चार चलता रहेगा। अब इससे जुड़ा हुआ hydrogen beta hydrogen. Clear? Yes और नो जल्दी कमेंट में लिखो फटाफट। चलें, अब ये एल्कोहलिक KOH के उपस्थिति में हो रही है, तो यहाँ क्या होगा? यहां से बंद टूटेगा, यहां से बंद टूटेगा और क्या हो जाएगा? ये आपस में अलग हो जाएंगे। जैसे ये टूटेंगे तो क्या होगा? यहां से ये टूटा अपने इलेक्ट्रॉन छोड़ के, ये यहां से टूटा, तो ये हुआ, देखो जरा ध्यान से, C H three C H और यहां पर C H two. Chlorine electron लेकर जाएगा क्योंकि ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, तो यहां आएगा प्लस। हाइड्रोजन बेचारा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यहां आएगा माइनस। प्लस माइनस जुड़ करके क्या बन गया? C H three C H double bond C H two. क्या बेटा ये एल्कीन है क्या? हाँ, बराबर। नाम बताओ जल्दी, आईयूपीएसी नामकरण बताओ जल्दी, इसका क्या है? जल्दी से जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट। अब तो सबको आते हैं आईयूपीएसी नामकरण, इसलिए आप बताएंगे ही।
चलें जी चलें, ओके जी ओके, चलते हैं आगे। लास्ट में ये क्या कहना चाह रहे हैं, तो अब ये हो गई विलोपन अभिक्रिया एल्कीन। अब एक और चीज आई इसमें, क्या एल्कीन एक ही बनती है या अलग-अलग तरह की बनती है? तो इसी ग्रुप में, इसी रिएक्शन पर एक साइंटिस्ट आए सतजेफ। कौन से आए? सतजेफ आए, जिन्होंने एक नियम दिया, जैसे सतजेफ का नियम कहते हैं। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा वो एल्कीन अधिक मात्रा में बनेगी, अधिक मात्रा में बनेगी जिसके साथ प्रतिस्थापी अधिक हो। अब आपको सब पता है प्रतिस्थापी अधिक, राइट। तो कहा कि देखो आपके पास बच्चों क्या है, इसको मैं समझा देती हूँ। आपके पास C H three, C H two, C H, C H two, यहां लिख दिया सी एच थ्री, ठीक है। यहां पर सी एच लगाया, यहां लगाया बी आर, ठीक है, और यहां वाला टू का एच इधर लिख दिया, ठीक है। बेटा ये फंक्शनल ग्रुप अल्फा कार्बन, ये बीटा कार्बन, तो ये बीटा हाइड्रोजन, राइट। सेकंड यहां पर आओ, C H three, C H two, C H two, C H, B R और सी एच टू इधर एच, ठीक है। बेटा इस अल्फा से जुड़ा हुआ कार्बन ये भी बीटा, तो ये भी क्या है, बीटा है। ये भी बीटा कार्बन, बीटा हाइड्रोजन, ये भी बीटा कार्बन, बीटा, यानी कि यहां से भी हाइड्रोजन जा सकता है और यहां से भी जा सकता है, राइट। तो कौन सा ज्यादा स्थायी एल्कीन बनेगी? तो रिएक्टेंट देख लें, जल्दी से देखो फटाफट। यहां से टूटा और एक यहां से टूटा, जरा ध्यान देना, यहां से टूटा तो क्या बना, C H three, C H two, C H double bond C H, C H three, C H three, C H two, C H two, C H double bond C H two, right? Yes और नो जल्दी से बताएंगे। ओके जी बच्चा पार्टी, आप जरा ध्यान दो, ये आपकी एल्कीन है, इसके साथ ये जुड़ा हुआ ये प्रतिस्थापी एक और ये प्रतिस्थापी दो, ठीक। ये आपकी एल्कीन है और इसके इधर कुछ नहीं है, ये एक प्रतिस्थापी है। तो बताओ जल्दी, जितने ज्यादा प्रतिस्थापी उतनी ज्यादा स्थायी कौन? एल्कीन। देखो जरा, कह रहा है ना एल्कीन वो अधिक स्थायी जिसमें प्रतिस्थापी अधिक। तो बताओ ए और बी में कौन स्थायी? फटाफट कमेंट करो जल्दी, फटाफट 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 फटाफट। ओके जी डन। कौन है? A is more stable because of क्या है? सबसे ज्यादा इसमें क्या है? एल्कीन में प्रतिस्थापी है। तो विलोपन अभिक्रिया समझ में आ गई। विलोपन अभिक्रिया के लिए क्या मस्ट होता है? बीटा हाइड्रोजन। तो बीटा कार्बन होगा तभी तो बीटा हाइड्रोजन होगा। और सेकंड थिंग, वहां पर उस एल्कीन के पास प्रतिस्थापी भी अधिक हो तो वो अधिक स्टेबल होती है। समझ में आ गई होगी बात, फटाफट उतारेंगे। अब चलते हैं अपन आगे, अपना टॉपिक कंटिन्यू करते हैं। अगला टॉपिक है, यदि आप लोगों ने प्रतिस्थापन तो पढ़ा दिया, आप लोगों ने क्या कर दिया भाई? प्रतिस्थापन तो पढ़ा दिया, ठीक, प्रतिस्थापन भी पढ़ा दिया और आपने विलोपन भी पढ़ा दिया, ठीक है, पढ़ा तो दिया। प्रतिस्थापन आपने बताया कि एक डिग्री और तीन डिग्री में ठीक है स्थायित्व है, और विलोपन में आपने बताया बीटा हाइड्रोजन। तो बेचारा दो डिग्री कहाँ गया? इसने कौन सा पाप किया था, या इसने आपके कौन से खेत में से मूली निकाल दी भाई जो आप इसको पढ़ा नहीं रहे हो? कूल डाउन, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? बता रहे हैं ना, बिल्कुल बताइए, अभी बता देते हैं। तो अपन देखते हैं कि जब अपने पास दो डिग्री हो तो उसमें कब प्रतिस्थापन होगा और कब विलोपन होगा, राइट। तो जरा ध्यान देंगे सब बच्चे, आप लोग दो डिग्री ले लें भाई, सी एच थ्री सी, इधर एच एच और यहाँ पर भी एच, दो डिग्री है ये, और यहाँ आ गया सी एल। और यहाँ पर भी ले ले बच्चों, C H three C C H H H और यहाँ सी एल, ठीक, ये दो डिग्री है। अब इसमें न्यूक्लियोफिलिक देखते हैं, न्यूक्लियोफिलिक ले लो, एक तो बड़ा C H three C C H three C H three O negative, और ले लो C H three C H two O negative. ठीक है राजा बच्चों, यहां तक किसी को डाउट तो वो मुझे बोल सकता है, फटाफट कमेंट में लिख दो ताकि मैं बता दूं, जल्दी से बता दूं। ठीक है बेटा, ध्यान रखना जब भी कोई न्यूक्लियोफाइल बड़ा हो बड़ा न्यूक्लियोफाइल हो तो वो यहाँ पर अटैक आसानी से नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसको बाधाओं का सामना करना पड़ेगा। तो उस स्थिति में वो क्या करेगा, उस स्थिति में वो हाइड्रोजन को निकालेगा और अपने साथ जोड़ेगा, और यहाँ से क्या होगा, क्लोरीन बाहर और ये वाला बंध यहाँ पर जुड़ जाता है। समझ आ रहा है? हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ये बड़ा है इसलिए इसके साथ फिट नहीं हो सकता, इसलिए क्या करेगा, बोलेगा कोई बात नहीं, झगड़ा नहीं करो, मेरे को तुम तुम्हारा हाइड्रोजन दे दो, मैं निकल जाऊंगा। राइट, बात समझ में आई? तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया हुई? यहाँ पर हाइड्रोजन चला गया, जो चले जाते हैं वो लौट कर कभी नहीं आते, तो उस अभिक्रिया को हम कहते हैं विलोपन अभिक्रिया। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो प्रोडक्ट क्या बना बच्चों? प्रोडक्ट बना अपने पास C H three C double bond C H two, यहाँ पर क्या आ गया, एक दो तीन, और यहाँ पर H तो भूल ही गए हम, और ये आपका H, right, दो तीन और चार, क्लियर। साथ में क्या बना, C H three C C H three C C H three O H, right. साथ में क्या बना, सी एल माइनस। बात क्लियर हो गई तो फटाफट फटाफट कमेंट में लिखेंगे बच्चों। ये अपना क्या है भाई, छोटा सा है, छुटकू आदमी है, तो ये तो बेचारा हर कहीं फिट हो जाएगा। तो यहाँ लिखा C H three C H two O negative, तो ये आराम से यहाँ घुस जाएगा। इसलिए कहेगा मैं फिट हो सकता हूँ यार, मुझे आने दो आने दो। तो इसलिए ठीक है ठीक है, जरा गिड़गिड़ाओ नहीं, हम जगह दे रहे हैं, राइट। तो ये क्या बन जाएगा, यहाँ पर प्रोडक्ट क्या बन जाएगा बच्चों, यहाँ पर ये जुड़ेगा और यहाँ से ये निकल जाएगा। तो ये अभिक्रिया हो गई आपकी प्रतिस्थापन, क्योंकि किसी की जगह ही तो आ रहा है। तो यहाँ बनेगा प्रोडक्ट आपका क्या बच्चों, सी एच थ्री सी, यहाँ पर क्या आ गया सी एच थ्री और यहाँ एच ओ, अच्छा अपन यहाँ एच तो भूल रहे हैं, O C H two C H three. बात क्लियर हो गई होगी। तो विलोपन कब, जब न्यूक्लियोफिलिक बड़ा, जब न्यूक्लियोफिलिक छोटा, तो क्या होता है, प्रतिस्थापन। क्लियर? न्यूक्लियोफिलिक प्रतिस्थापन वर्सेस विलोपन का जो कॉन्सेप्ट था, आई होप आपको सबको क्लियर हो गया। यहां से भी क्वेश्चन आता तो ध्यान से पढ़ो भाई। क्लियर जी क्लियर? यस। अब चलते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नहीं, अपना नेक्स्ट अभिक्रिया।
कौन सी? Last but not the least, धातु के साथ क्रिया, राइट? धातु के साथ क्रिया, तो धातुएं कौन कौन सी बेटे? अपन ने लिखा मैग्नीशियम और सोडियम। ओके, हाँ बिल्कुल, मैग्नीशियम एक रिएक्टिव धातु है भाई, ठीक है। तो इसकी रिएक्शन जब आप किसके साथ, एल्किल हैलाइड के साथ कराते हैं, तो कहते हैं कि एल्किल हैलाइड में आर एक्स बनता है और यह एकमात्र विधि है जिसमें कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आता है और यहाँ पर मैग्नीशियम जब जुड़ता है तो वो इसके बीच में आकर प्रोडक्ट बनाता है आर एम जी एक्स, जो सबसे पहले किसने बताया, एक साइंटिस्ट जिसने, जिसका नाम ग्रिन्यार था, और उसने ये सबसे पहले बताया तो ये नाम दिया ग्रिन्यार अभिकर्मक। ये बहुत रिएक्टिव होता है, इसलिए इसे किसमें, ईथर के उपस्थिति में कराया जाता है। क्यों कराया जाता है ईथर की उपस्थिति में? ईथर होता है आपका आर ओ आर। कई बार बच्चे पूछते हैं मैम ईथर क्या होता है? ईथर जो होता है ना, लड़कियां नेल पेंट उतारती नहीं है, थीनर थीनर करते हैं हम लोग, है ना, उसमें ईथर होता है, ठंडा ठंडा लगता है एसीटोन जैसा, है ना, लेकिन वो ईथर होता है। तो वहीं पर वो बात आती है। तो ईथर जो है उसकी उपस्थिति में क्यों? क्योंकि ये क्या होता है, मोर रिएक्टिव होता है, मोर रिएक्टिव होता है। अत्यधिक रिएक्टिव होने की वजह से अगर आपने इसको क्या कर दिया, खुले में रख दिया, तो ये तुरंत क्या होगा, नमी के साथ क्रिया करके, नमी मतलब एच टू ओ के साथ क्रिया करके, कौन, R M G X reaction with H plus O H minus, यहां से रिएक्शन करेगा, यहां पर पॉजिटिव, यहां पर नेगेटिव होकर के तुरंत क्या कर लेता है, यहां पर OH, यहां पर H, और एल्केन बना देता है। Mg, इधर X और इधर OH। राइट, बात समझ में आ गई होगी। क्लियर क्लियर क्लियर। चलते हैं आगे। ये बात समझ में आ गई? बताया ना मैंने, एकमात्र विधि है जिसमें आर पर कौन सा चार्ज कंटेन होता है, negative charge. Generally carbon positive charge ही कंटेन करते हैं। ओके, तो ये था सोडियम के साथ अभी, मैग्नीशियम के साथ अभिक्रिया, जिसमें अपन ने देखी क्या बनता है, ग्रिन्यार अभिकर्मक। सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये ग्रिन्यार अभिकर्मक जब आप ईथर के साथ इसको डुबो के क्यों रखा जाता है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है, नमी के साथ यदि खुला छोड़ दिया तो नमी के साथ क्रिया करके एल्केन में कन्वर्ट हो जाता है। बात समझ में आ गई? तो चलते हैं आगे। अब रिएक्शन किसकी करानी है, सोडियम के साथ। सोडियम के साथ में जब कौन रिएक्शन करता है? एल्किल हैलाइड, तो आपके पास क्या बनता है? एल्केन ही बनती है। और ये एक नेम रिएक्शन है बच्चों, क्या? वुर्ट्ज अभिक्रिया। एक नेम रिएक्शन है, it's a very important. Wurtz अभिक्रिया कैसे होती है, जरा ध्यान देंगे। R X plus two mole N A plus X R, टूट गया, प्लस माइनस प्लस माइनस, और ये बन गया क्या? R R plus two N A. Clear ji clear? Yes ji yes, बात समझ में आ गई होगी सबको, ये क्लियर भी हो गया होगा। इसको आप लोग C H three C H two C L plus two N A plus C H three C H two C L के साथ भी करके देख सकते हैं। यहाँ से ये टूटा, यहाँ से ये टूटा। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता नजर आए। यस और नो? बिल्कुल। तो ऐसे अरेंज करो भाई, C L C H two C H three, ये हुआ आपका टूटना और अपने पास बन गई C H three C H two C H two C H three plus two N A C L. तो बच्चों ये थी सभी रासायनिक अभिक्रियाएं जो अपने को पढ़नी थी, क्लियर हो चुकी है सारी अभिक्रियाएं। तो चलते हैं अब अपन अपना अगले टॉपिक पर आएंगे। तो शुरू करते हैं बिना ज्यादा समय को गवाए। बच्चों बस समझने की एक ही शर्त होती है कि आप पूरा ध्यान वहीं पर केंद्रित कर रहे हैं जहां पर जरूरत है, यानी कि क्लास में ही, क्योंकि क्लास जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्लास भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। और आप लोगों को जनरल ऑर्गेनिक Chemistry भी मैंने एक ही वीडियो में बना, एक पूरा क्लास बना कर दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर के जल्दी से देखें और वो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चे उसका लाभ उठा सकें। ठीक है बच्चों, तो चलिए ज्यादा समय कंज्यूम ना करें और अपन शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक जो है हैलोऐरीन की रासायनिक गुणधर्म या रासायनिक अभिक्रिया। बेटा जैसे हमने हैलोएल्केन के रासायनिक गुणधर्म पढ़े थे तो वहां पर अपन ने देखा था क्या कि वो नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं देते हैं और वो होती है दो प्रकार की, S N one, S N two, right. फिर हमने देखा विलोपन अभिक्रिया और नेक्स्ट लास्ट था धातु के साथ अभिक्रिया। एज सिमिलर एज वैसे ही रिएक्शंस यहाँ हैं, वही तीन भाग है, लेकिन थोड़ा सा अलग है। जो अलग है वही तो सीखना है। तो शुरू हो जाओ, जल्दी से आओ मेरे साथ। अपन सबसे पहले बनाएंगे चार्ट। आज जो रिएक्शंस आपको पढ़नी है वो कौन कौन सी है, फटाफट देखते हैं। ओके बेटा, चलिए जी, पहला क्या है? सबसे पहले आपको पढ़नी है नाभिक स्नेही, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन अभिक्रिया किसकी? नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया किसकी? हैलोऐरीन की, राइट। दूसरी इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, राइट। थर्ड है धातु के साथ क्रिया, धातु के साथ क्रिया। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। अब जल्दी से अब देखते हैं कि नाभिक स्नेही तो हमने वहां भी पढ़ा था, पर यहां कैसे हो गई फिर? क्या दोनों देती है? नहीं बेटा, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया हैलोएरीन्स सामान्य परिस्थितियों में नहीं देती हैं, उसके लिए उसे अलग परिस्थितियां चाहिए, यानी कि अत्यधिक ताप चाहिए, अत्यधिक दाब चाहिए, राइट। तो वो कौन से कारण है जिसके कारण ये नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया देने में सक्षम नहीं है सामान्य परिस्थितियों में? तो वो है आपकी, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। सबसे पहली है क्या? सबसे पहला है अनुनाद प्रभाव। कौन सा प्रभाव? अनुनाद प्रभाव। सेकंड है संकरण। थर्ड है क्या? थर्ड है प्रतिकर्षण। और फोर्थ है बच्चों क्या? एरीनियम धनायन, धनायन का अस्थायी, राइट। चारों पॉइंट वो बैरियर्स हैं जो आसानी से क्या नहीं देने देते हैं, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया नहीं देने देते हैं। ये बैरियर्स हैं और इनका रीजन इनको डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे, तो आराम से। सेकंड, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं जो होती हैं उनके अंदर चार अभिक्रियाएं हैं, कौन कौन सी है जरा ध्यान देंगे। सबसे पहले है हैलोऐरीन का हेलोजनीकरण, हेलोजनीकरण, राइट। सेकंड है, फर्स्ट आ गया, सेकंड है क्या? दूसरी अभिक्रिया है आपका हेलोजनीकरण का क्या? नाइट्रीकरण, हेलो एरीन का नाइट्रीकरण। फिर है हेलो एरीन का सल्फोनीकरण और लास्ट है फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया। फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया में भी दो भाग हैं, एल्किलीकरण और एसिटिलीकरण। ठीक है, बात समझ में आई? अभी समझने जैसा कुछ नहीं है, मैंने केवल सार लिखा है जो टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं उसका, तो ध्यान से, ये सब आपकी बुक में नहीं है बेटा, किसी के नोट्स में भी नहीं है, इसलिए कोशिश करो कि जैसा हम लोग चार्ट बना रहे हैं वैसा आप भी बनाकर पढ़ें। मैं कह रही हूँ ऑर्गेनिक जितनी इजी है उतना Chemistry के कोई भी कोई भी सब्जेक्ट नहीं है। ओके, लास्ट है धातु के साथ क्रिया। तो धातु में सबसे पहले मैग्नीशियम के साथ होगी, फिर सोडियम के साथ होगी, देन सीयू के साथ होगी। और इनमें से कुछ अभिक्रियाएं नेम रिएक्शन भी हैं, वो भी यहीं पर डिस्कस की जाएगी। नेम रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कंफर्म 101% में कहूं आएगी ही, वो रिएक्शन आनी ही होती है, हर साल आती है। एकेडमिक बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ जो नीट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो मैं कहूँ ही क्या, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। बात समझ में आ गई? तो ये है आपका चार्ट जो आज आपको पढ़ना ही है। ओके डन। तो चलते हैं आगे, फटाफट इसको आप उतारेंगे और अब अपन शुरू करते हैं अपना पहला नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। तो सबसे पहले नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया।
राइट, जिसमें पहला पॉइंट क्या है कि कोई भी हैलोएल्केन, सॉरी हैलोऐरीन नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया सामान्य परिस्थितियों में क्यों नहीं देते हैं? जरा ध्यान देना। पहला इफेक्ट क्या है बेटा? अनुनाद प्रभाव। कौन सा प्रभाव? अनुनाद प्रभाव। सामान्य परिस्थितियों में नहीं देता। क्यों? हम सब जानते हैं, मैंने अनुनाद बताया हुआ भी है, जिसने जीओसी पढ़ी है उसको पता है अनुनाद क्या है, राइट। तो देखो बेटा, अनुनाद प्रभाव की बात करूं तो हैलोऐरीन जो है वो यहाँ पर जैसे क्लोरोबेंजीन है या फिर एक्स भी लगा सकते हैं। बेटा अनुनाद प्रभाव में ये अनुनाद दिखाता है, लेकिन ये हैलोऐरीन है पर सी एक्स जो एल्किल हैलाइड्स हैं, हैलोएल्केन है, वहां तो अनुनाद नहीं होता, तो वहां कोई बैरियर भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या होता है कि ये इस तरह से इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ उपस्थित हैं, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ देकर के ये बंध तोड़ता है बच्चों, तो ये अनुनाद कुछ इस प्रकार दिखाई देता है, राइट। यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, यहाँ Cl, ये, ये और यहाँ प्लस चार्ज, यहाँ पर माइनस चार्ज, ये और ये। क्लियर? बात समझ में आ गई? यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ये आया और यहाँ पर ये डबल बॉन्ड, यहाँ माइनस चार्ज, यहाँ double bond, double bond, Cl, जहां पर इलेक्ट्रॉन है और ये क्लियर। यहीं पर आगे देखें तो सिमिलरली ऐसी ही रिएक्शन आ जाती है, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर, तो यहाँ माइनस चार्ज, यहाँ बंद, यहाँ बंद, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ Cl और यहाँ प्लस चार्ज। बच्चों यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो जाती है, यहाँ वापस और ये अपना यहाँ, ठीक है। यहाँ पर एक बात क्लियर है, क्या यहाँ एक बात क्लियर है कि यहाँ एकल बंद था, सही है, और यहाँ द्विया बंद आ गया, यहाँ एकल बंद है और यहाँ द्विया बंद आ गया, आ गया ना, द्विबंध आ गया। तो हम सब जानते हैं कि क्या एकल बंद में यदि किसके गुण आ जाएं, द्विबंध के गुण आ जाता है, तो वो क्या हो जाता है, प्रबल हो जाता है, और प्रबल हो जाता है तो आसानी से तोड़ना संभव नहीं है, नहीं है ना, आसानी से नहीं टूटेगा, वो प्रबल हो जाएगा। तो वो प्रबल हो जाएगा, आसानी से टूटेगा नहीं। तो यहाँ पर अपने को क्या करना पड़ेगा? उच्च ताप, उच्च दाब देना होगा, यानी यह सामान्य परिस्थिति में अभिक्रिया संभव नहीं है। तो अन-, अनुनाद का इफेक्ट समझ में आ गया, बात क्लियर हो गई। अब चलते हैं अपन दूसरा, क्या है दूसरा पॉइंट है अपना संकरण। संकरण मतलब क्या? आप देखते हैं कि haloalkanes में और हैलोऐरीन में बेटा, हैलोऐरीन में अगर रेजोनेंस किया जाता है तो क्या मौजूद आ जाता है? डबल बॉन्ड हो जाता है। सिंगल बंद में क्या आ जाता है बेटे? डबल बॉन्ड। यानी यहाँ पर कौन सा संकरण है एकल बंद में? sp3। वहीं द्वितीय बंद यूं लिख लें या फिर यहाँ पर देख लें, यहाँ पर कौन सा संकरण है बेटा? यहाँ पर संकरण है sp2। आप में से कई बच्चे संकरण नहीं जानते हैं, सोचते हैं कि हमें पता ही नहीं है, तो डरने की कोई बात नहीं है। जहां भी एकल बंद दिखे वहां हमेशा sp3 संकरण। इलेवेंथ में इतना तो पढ़ाई है, संकरण शब्द भी सुना ही है, ठीक है। तो वहां पर यहाँ ज्यादा डिटेल नहीं जा रहे हैं, केवल इतना ही ध्यान रखो कि जब कार्बन कार्बन के मध्य एकल बंद तो sp3 संकरण, द्विया बंद तो sp2 संकरण, त्रिया बंद तो sp संकरण। ठीक बात, बात क्लियर हो गई, समझ आ गई, ओके डन। तो यहाँ sp2 है, तो sp2 संकरण और sp3 में बात करें तो प्रतिशतता देखते हैं S की। यहाँ S की जो प्रतिशत मात्रा है वो क्या है? कम है। वहीं पर यहाँ पर S करेक्टर क्या है? ज्यादा है। अब आप सोच रहे हैं ये S करेक्टर मतलब क्या? संकरण जब पढ़ते हैं तो S कक्षक और P कक्षक भाग लेते हैं। S कक्षक का योगदान कम है यानी उसकी प्रतिशत मात्रा कम है। S कक्षक का योगदान ज्यादा है तो उसकी प्रतिशत मात्रा ज्यादा है। यहाँ पर ये जो शब्द मैं बोल रही हूँ वो आपको समझने के लिए पर्याप्त है, बस ध्यान से सुनने की ही जरूरत है। डन, क्लियर हो गया होगा बेटा। तो कहा गया जहां एस करेक्टर ज्यादा होता है वहां बंध प्रबल होता है। क्या होता है भाई? बंध प्रबल होता है। जब बंध प्रबल होगा तो आसानी से टूटेगा नहीं, नहीं टूटेगा, नहीं टूटेगा ना, नहीं टूटेगा तो इसके लिए हमें क्या चाहिए? उच्च ताप, उच्च दाब। राइट, बात क्लियर हो गई होगी सभी बच्चों की, या फिर यूं भी कह सकते हैं कि sp2 संकरण है, वहां द्विया बंध है, सिंगल बंध में द्विया बंध के गुण आ जाते हैं तो बंध प्रबल हो जाता है, एज सिमिलर एज अनुनाद, तो वो आसानी से तोड़ना संभव नहीं है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई होगी। तो दोनों करेक्टर की वजह से नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया सामान्य परिस्थिति में नहीं हो सकती ना। अब दो करेक्टर और है, वो कौन से हैं जरा वो भी चेक कर लेते हैं। वो करेक्टर है आपके कौन से भाई? तीसरा है आपका कौन सा? प्रतिकर्षण। ठीक है बच्चों, अब प्रतिकर्षण में क्या, प्रतिकर्षण क्या होता है बच्चों? हम सब जब हैलोएरिन की बात कर रहे हैं तो क्लोरीन, हैलोजन, राइट, इसके ऊपर कौन सा चार्ज होता है बेटा? नेगेटिव, राइट। अगर आप इसको हटा भी दें तो बेंजीन खुद भी क्या है? इलेक्ट्रॉन धनी है। इलेक्ट्रॉन धनी है मतलब रिच है, किनसे? इलेक्ट्रॉन से। अच्छा, कोई व्यक्ति पैसे से रिच होता है, कैसे? पैसे से धनी है, इसका मतलब क्या होता है? उसके पास क्या ज्यादा है, पैसा कम है कि ज्यादा है? जल्दी बताओ कमेंट में। मैं तुमसे बात कर रही हूँ और तुम किसी और से बात करने में लगे बिजी हो। अरे नहीं भाई, अभी हमसे ही बात करो, मेरे जाने के बाद में दूसरों से बात करना। डन, ठीक है। तो पैसे से धनी है, इसका मतलब पैसा ज्यादा है। इलेक्ट्रॉन धनी है, इसका मतलब उसके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। अच्छा, ये कैसे मालूम चला कि वो इलेक्ट्रॉन से धनी है? अच्छा, अभी अपन ने रेजोनेंस पढ़ा है पीछे, बिल्कुल पढ़ा है। रिंग पर कौन सा चार्ज घूम रहा है बच्चों? कौन सा चार्ज घूम रहा है? माइनस। अच्छा, किसी पर माइनस चार्ज होता है, इसका मतलब उस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है। हाँ जी हाँ, है ना। तो अगर इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है तो अब यदि मैं किसी न्यूक्लियोफाइल का अटैक कराती हूँ तो उसके पास भी माइनस है, दोनों के पास माइनस है, तो ये तो क्या हो, युद्ध छिड़ गया, ये तो युद्ध छिड़ गया भाई, हो गया ना। तो समान समान में प्रतिकर्षण ही तो होता है, होता है कि नहीं होता है? होता है ना। तो वही यहाँ है, तो प्रतिकर्षण होगा तो सामान्य परिस्थितियों में ये भी अभिक्रिया संभव नहीं है, इसलिए इनके लिए भी क्या चाहिए? उच्च ताप, उच्च दाब की आवश्यकता होती है। बात क्लियर हो गई होगी सभी बच्चों को, तो फटाफट लिखेंगे यस मैम। फोर्थ आता है आपका बेटा क्या? एरीनियम, एरीनियम धनायन का अस्थायित्व।
अस्थायित्व। क्लियर? तो ये अस्थायित्व क्या, कैसे? अस्थायित्व की बात करें तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि जनरली अगर सामान्य खुद से ही वो अलग होता है, कौन? क्लोरीन। तो क्लोरीन इलेक्ट्रॉन लेकर जाएगा ना बच्चों, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन से ज्यादा है। अगर जिसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी या कहूं कि विद्युत ऋणता ज्यादा होती है तो वो इलेक्ट्रॉन को लेकर जाता है, जाता है ना। अगर वो इलेक्ट्रॉन को लेकर जाएगा तो यहाँ चार्ज क्या आ जाएगा? प्लस, ये एरीनियम धनायन बन गया। लेकिन रिंग के ऊपर तो क्या रहता है? माइनस चार्ज। आपने क्या चढ़ा दिया? प्लस चार्ज। तो ये क्या हो गया? अस्थाई। हाँ या ना? बोलो जल्दी, अस्थाई हुआ या नहीं? हो गया ना? यस और नो। अब इसके लिए हमें सामान्य परिस्थितियां तो नहीं चलेगी। इसकी मैं कुछ रिएक्शन आपके सामने करके दिखा रही हूं ताकि बात समझ में आ जाए। अपने पास जैसे एरेनियम धनायन है, जरा ध्यान देना सभी बच्चे। एरेनियम धनायन में मेरे पास क्लोरोबेंजीन है, ठीक है, और क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन केवल NaOH के साथ करवाऊं। फिर ऑर्थोक्लोरोनाइट्रोबेंजीन है, ऑर्थोक्लोरो नाइट्रोबेंजीन है, फिर ऑर्थोक्लोरो डाइनाइट्रोबेंजीन है, और एक ये है Cl NO2 NO2 NO2। यहां तक किसी को दिक्कत है तो बताओ। मैंने अनुनाद जब पढ़ाया था तो वहां ये बताया था कि ये इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने वाले जुड़े हुए हैं, अपनी तरफ खींचते हैं ये इलेक्ट्रॉन को, ठीक। अगर आप NaOH की रिएक्शन यहाँ करवा रहे हैं तो ये रिएक्शन सामान्य तो नहीं होगी, इसलिए इनके लिए हमें कौन सा तापमान चाहिए? मैक्सिमम तापमान कितना चाहिए? 623 केल्विन चाहिए, राइट। क्योंकि सामान्य परिस्थिति में ये जाएगा नहीं, ये जाएगा नहीं तो अभिक्रिया होगी नहीं। तो 623 केल्विन तापमान दो, तब तो ये रिएक्शन क्या हो भाई, यहाँ OH लगे और ये बने NaCl, ठीक है। ये प्लस, ये माइनस, माइनस के साथ प्लस, प्लस के साथ माइनस। क्लियर?
सेकंड, अगर अब यहाँ आप NaOH की अभिक्रिया कराते हैं तो वही प्लस टूटा और यहाँ माइनस। अब यहाँ पर आप देखेंगे बेटा कि OH यदि यहाँ अटैक करता है तो क्या होता है, जरा ध्यान से देखो। यहाँ अगर आपका OH अटैक करता है तो यहाँ Cl और यहाँ जो बंद है वो टूट रहा है तो यहाँ आ जाएगा माइनस, यहाँ आ जाएगा प्लस और ये हो गया इधर। अब कौन आएगा यहाँ पर आसानी से, OH नेगेटिव। क्लियर, क्योंकि यहाँ प्लस में है ना, जुड़ गया। अब जैसे ये अटैक करेगा ये यहाँ पर आ जाएगा और ये यहाँ पर, जरा ध्यान देना। तो ये कुछ यूं हो गया क्या, यहाँ Cl, यहाँ OH, यहाँ पर माइनस, यहाँ बंद और यहाँ पर बंद। हाँ या ना, जल्दी बताएंगे फटाफट। ये बात समझ आई कि नहीं आई कि OH को यहाँ अटैक कराना है तो उसके पहले ये बंद तोड़ना पड़ेगा। बंद टूटा तो एक तरफ प्लस और एक तरफ माइनस आ गया। जैसे ही प्लस के ऊपर OH अटैक कर रहा है तो यहाँ तो OH जुड़ गया और माइनस यहाँ घूम करके यहाँ पर बंद बन गया। हाँ या ना? अब चलते हैं आगे, बात समझ में आ गई यहाँ तक। अब देखा कि ये यहाँ और ये यहाँ टूट गया तो यहाँ पर वापस ये रिंग बन गई क्या, यहाँ बंद, यहाँ बंद, यहाँ माइनस और यहाँ Cl और इधर OH। यहाँ तक किसी को कोई भी दिक्कत है तो वो बता सकता है। बताओ जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर बेटा? ध्यान दोगे तो मैं कहूँ 101% समझ में आएगा, अगर आप ध्यान दोगे ही नहीं तो फिर दिक्कत है। अब बेटा देखो, ये यहाँ पर आया और ये इलेक्ट्रॉन लेकर निकल गया, तो ये कुछ यूं हो गया। ये देखिए यहाँ पर ये बंद, यहाँ ये OH और यहाँ पर भी बंद। हाँ या ना? बात समझ में आ गई। तो ये केवल एक बार हो रहा है ऐसा, केवल और केवल एक बार। यहाँ पर एक NO2 है तो ये स्थिति है। अगर यहाँ पर अपने पास दो NO2 हो तो क्या होगा, तीन NO2 हो तो क्या होगा। तो हमें कहा गया कि यहाँ पर माइनस चार्ज जो आ रहा है, यहाँ NO2 लगा हुआ है ना बेटे, ध्यान दो, हाँ या ना, लगा हुआ है। यहाँ भी क्या लगा हुआ है, NO2 लगा हुआ है। अब यहाँ माइनस चार्ज आ रहा है और ये इलेक्ट्रॉन को खुद की ओर खींच रहा है। अगर ये इलेक्ट्रॉन ले रहा है और माइनस चार्ज, तो माइनस चार्ज स्थायी हो गया, स्थायी हो गया तो ये रिएक्शन पॉसिबल हो गई थोड़े कम टेम्परेचर। यहाँ तो एक ही NO2 था तो उसने एक बार एक ही अपनी जितनी क्षमता उतने इलेक्ट्रॉन लेगा, दो होगा तो ज्यादा लेगा और तीन है तो और ज्यादा स्थायी कर देगा। तो कहा गया क्या, ये बात समझ में आ गई? तो यहां लिख रही हूं, जरा ध्यान देना। तो यूं यूं हुआ कि अगर आपने क्या कर दिए, दो NO2 लगा दिए तो अभिक्रिया कितने में, दो लगाने से तीन सौ अड़सठ पर ही, और तीन लगाने पर अगर आपने तीन NO2 लगा दिए तो क्या होगा, तब तो भगवान कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। हल्का सा गर्म किया कि क्या बन गया, एल्कोहल बने गया। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। डन? यस। तो फटाफट कमेंट में लिखेंगे और ध्यान से पढ़ेंगे बेटा, बातें नहीं करो भाई, पढ़ाई पे ध्यान दो। चलें आगे, फटाफट उतारेंगे। अब चलते हैं आगे। चलो जी, तीनों पॉइंट तो क्लियर हो गए। एरिनियम धनायन का बनना, उसका अस्थायित्व पता चल गया और स्थायित्व भी मालूम चल गया। संकरण, अनुनाद और प्रतिकर्षण क्लियर। अब से कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब हम आने अपन आते हैं अपनी दूसरे, जिस पर दूसरा अपनी रिएक्शन का पार्ट है, वो क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन्स ने ही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। कौन सी है? इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया। ठीक है, बात समझ में आ रही होगी, आ रही है ना? तो बातें नहीं करोगे तो आएगी ही, उसमें तो कोई डाउट है ही नहीं। तो उसमें भी चार अभिक्रियाएं बताई थी ना मैंने। तो सबसे पहले आओ जी आओ, जल्दी से देखो, पहला क्या था जरा बताएंगे सभी बच्चे, फटाफट कमेंट में लिखेंगे। पहली अभिक्रिया कौन सी थी? हैलोऐरीन का हेलोजनीकरण, हैलोऐरीन का हेलोजनीकरण। अच्छा, आप में से किस किस को याद है मैंने हेलोजनीकरण में क्या बताया था? एक चीज बताई थी आपको, बताओ जल्दी से कमेंट में क्या बताया था। मैंने बताया था ना कि जब भी हेलोजनीकरण करो तो वहां पर प्रकाश की उपस्थिति में होगी और वहां हमेशा समांश विखंडन होगा, जिसे मुक्त मूलक अभिक्रिया भी कहा जाता है। बेटा देखो, पढ़ नहीं रहे हैं क्या? रिवीजन करो भाई, जरूरत है। हैलोऐरीन का बेटा हेलोजनीकरण, राइट। बात समझ में आई? जल्दी बताओ हाँ या ना, जल्दी जल्दी बताओ। हैलोऐरीन का क्या करना है? हेलोजनीकरण करना है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि अपने पास क्या है, हैलोऐरीन है, है कि नहीं है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। हेलोजनीकरण यहां पर अपन ने लगाया Cl, क्लियर? यस और नो? अगर इसके रिएक्शन में आप क्या करते हैं, Cl2 के साथ रिएक्शन प्रकाश की उपस्थिति में करते हैं, तो जल्दी से बताओ कि क्या होगा। जल्दी से, जल्दी से, जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट। अगर आप इसकी प्रकाश की उपस्थिति में कराते हैं तो क्या ये अभिक्रिया हो पाएगी? हाँ या ना? नहीं, ये अभिक्रिया यहाँ संभव नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर समांश विखंडन किया तो हाइड्रोजन यहाँ पर समांश विखंडन है नहीं कर पाएगा, क्योंकि हेलोजन जो है वो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दे रहा है और वहां पर समांश विखंडन संभव नहीं है। इसलिए यहाँ पर क्या होगा बेटा, यहाँ पर हम करेंगे हैलोएरीन की रिएक्शन क्लोरीन के साथ, लेकिन किसकी उपस्थिति में? FeCl3 की उपस्थिति में। तो होगा विषमांश विखंडन और यहाँ बनेगा Cl प्लस, यहाँ होगा Cl माइनस, राइट। जैसे ये हुआ बेटा, यहाँ से हाइड्रोजन जाएगा प्लस में, यहाँ आया माइनस और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स नहीं हो गया क्लोरीनियम आयन, ये करेगा यहाँ अटैक और आपके पास प्रोडक्ट क्या बनेगा राजा? जल्दी बताएंगे मेरे प्यारे बच्चे, Cl Cl ortho dichloro benzene, right. बात समझ में आ गई होगी। और साथ में बन जाएगा HCl। बताओ तो जल्दी से, बात समझ में आई या नहीं? ये बताना जरूरी था, अगर ये नहीं पता होता तो अभी गलतियां कर चुके होते हैं, राइट। चलते हैं आगे। सेकंड रिएक्शन का नाम कौन बताएगा आप में से? जो सबसे पहले बताएगा वही सबसे ध्यान लगाकर पढ़ाई कर रहा है। सेकंड रिएक्शन कौन सी है? नाइट्रीकरण। हैलोएरीन का क्या? नाइट्रीकरण। बच्चों नाइट्रीकरण क्या होता है? नाइट्रीकरण का मतलब होता है NO2 का जुड़ना। लिख लेना नोट्स में, अभी लिखो लिखो, किसका जुड़ना? NO2 का जुड़ना। जिसमें NO2 जुड़ जाता है वहां पर नाइट्रीकरण हो जाता है। पर कैसे? जब HNO3 कंसंट्रेट और वहीं पर ही कंसंट्रेट H2SO4 परस्पर रिएक्शन करते हैं तो क्या बनता है? जरा ध्यान देंगे, क्या बनता है? ध्यान दो, ध्यान। क्या बनता है? HNO2 और कंसंट्रेट H2SO4 की उपस्थिति में क्या बनेगा? यहां पर बनता है आपका, ध्यान दो, HNO2 में क्या होगा, सॉरी HNO3, HNO3 ये स्ट्रक्चर होती है, हाँ या ना? साथ ही H2SO4 की स्ट्रक्चर, हाँ या ना, जल्दी बताओ। हो गई? ये टूटा प्लस, ये टूटा माइनस, यहां से ये टूटा माइनस, ये टूटा प्लस। NO2 दिख रहा है? जल्दी बताओ किस किस को दिख रहा है। जिसको भी NO2 दिख रहा है वो जल्दी से लिख दे भाई। ये NO2 दिख रहा है, ये क्या हो गया? इलेक्ट्रॉन स्नेही, हाँ या ना? बात समझ में आ गई? तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बच्चों, जरा ध्यान दो। प्रोडक्ट बनेगा आपका क्या? आपका प्रोडक्ट बनेगा H2O, ये H और ये OH, H2O plus NO2 positive plus HSO4 minus. ये बात कितने बच्चों को समझ आई, जरा फटाफट कमेंट में लिख दें। क्लियर? जब तक बच्चों तोड़ना जोड़ना नहीं आएगा तब तक अभिक्रियाएं संभव नहीं है। तो अपने पास इलेक्ट्रॉनियम आयन बन गया भाई, इलेक्ट्रॉन्स नहीं, नाइट्रोनियम आयन। इसकी रिएक्शन किसके साथ? क्लोरोबेंजीन के साथ, Cl plus किसके साथ, क्या क्या है? HSO4 minus plus NO2 plus, right. इसकी ऑर्थो और पैरा कंडीशन किसी में भी कर सकता है, क्योंकि यहाँ दोनों पर ही नेगेटिव चार्ज घूमता है, अनुनाद हमें ये बताता है। तो ये यहाँ पर भी अटैक कर सकता है, यहाँ पर भी कर सकता है, यहाँ का H भी निकल सकता है, यहाँ का भी H निकल सकता है। प्रोडक्ट क्या बना बच्चों, जरा बताएंगे सभी ध्यान से। क्या बना भाई प्रोडक्ट? बेंजीन रिंग, उसके ऊपर क्लोरीन, NO2, या फिर या क्या बेंजीन रिंग, क्लोरीन, पैरा स्थिति पर NO2 प्लस जो H निकला उससे वो H किसके साथ जुड़ जाएगा और क्या बन जाएगा? H2SO4। यस और नो से जल्दी जल्दी जल्दी। यस मैम, राइट, हाँ जी हाँ, बिल्कुल बात समझ में आ गई होगी, क्लियर कॉन्सेप्ट हो गया होगा। देखो बेटा, आपके बुक में कहीं पर भी इस तरह से तोड़कर नहीं बताया गया है, क्योंकि जब तक आपको ये चीज क्लियर नहीं होगी तब तक हमें बात समझ में नहीं आएगी कि ये प्रोडक्ट कैसे बना है। अब इसके बाद कोई भी बच्चा ऐसा नहीं हो सकता जिसको ये पता ना चले कि NO2 के NO2 किस तरह से जुड़ा है। बस इसके लिए केवल इतनी जरूरी बात है कि आप बिल्कुल क्लास पर ध्यान दे रहे हैं। ओके, तो फटाफट उतारेंगे, फिर चलते हैं आगे अगली रिएक्शन पर। <clears throat> बेटा अगली रिएक्शन क्या है, जरा ध्यान देंगे। अगली रिएक्शन है आपकी क्या, सल्फोनीकरण। अच्छा ये तो व्हाइट नहीं हुआ भाई, व्हाइट चाहिए हमें, तो व्हाइट दो भाई, लो भाई। क्या है तीसरी, सल्फोनीकरण, सही है। सल्फोनीकरण मतलब सल्फोनिक एसिड का जुड़ना, SO3H का जुड़ना, ठीक। ये कैसे हुआ, ये कहां से आया, अभी देखते हैं, अभी बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। हम लोग HSO3 को भी बनाएंगे यहां पर, राइट। तो सबसे पहले पता है इसको बनाने के लिए एक फॉर्मूला है H2S2O7, जिसे ओलियम कहते हैं। क्या कहते हैं? ओलियम। ये ओलियम जब हीट किया जाता है, इसको हीट कराया जाता है, ऐसा रिएक्टेंट है ये, तो ये क्या बनाता है? ये बनाता है आपका HSO4- minus plus HSO3 plus. Yes और नो, जल्दी बताओ कैसे, देख लो। यहां पर S H S double bond O double bond O, कितने हो गए जरा देखो, एक दो तीन चार पांच छह और ये हुआ सात। ये इसका फॉर्मूला है जिसमें क्या आया, एक दो तीन, ये यहां से टूटा, टूट गया। ऑक्सीजन पर क्या चार्ज, माइनस, सल्फर पर क्या चार्ज, प्लस। वाई, क्यों है ऐसा? ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होती है, ज्यादा होती है, अधिकतम मोर नेगेटिव है ये, बात समझ में आई? तो ये HSO4 क्या आया? माइनस, HSO3 क्या आया? प्लस। बताओ बात समझ आई या नहीं? जल्दी कमेंट में लिखो। ऐसा बहुत जरूरी है इस तरह से पढ़ना। जिसको इस तरह से ऑर्गेनिक आ गई मानो उसको जन्नत मिल गई घर बैठे बैठे, क्योंकि इस तरह से ऑर्गेनिक पढ़ना बहुत जरूरी है। ओलियम समझ में आया? तो नाउ अब ये रिएक्शन कैसे करेंगे? अब अपने को रिएक्शन किसके साथ करानी है बेटा? क्लोरोबेंजीन के साथ। ये रहा क्लोरोबेंजीन, ठीक। यहां से निकलेगा हाइड्रोजन या फिर यहां से। रिएक्शन में क्या है? HSO3 plus plus HSO4 minus. यहां से टूटा, ये प्लस, ये माइनस, माइनस के साथ प्लस, प्लस के साथ माइनस। प्रोडक्ट क्या बनेगा? फटाफट सभी बच्चे मुझे कमेंट में लिखकर बताओ जल्दी। जितना जल्दी आप सीखेंगे उतना जल्दी आंसर आएगा समझ में। Cl SO3H। बच्चों पता है हम लोग कई बार कैसे लिख देते हैं, हम ऐसे भी लिख देते हैं, हम तो अपने मर्जी के मालिक हैं, हमारे भले से तो कोई क्या कहे। HSO3 लिख दे ना, क्या फर्क पड़ता है मैडम? नहीं पड़ता ना। अच्छा सुनना फिर, आपकी हड्डी यहाँ से टूटी, टक तोड़ दिया। अब डॉक्टर के पास गया, हड्डी तो टूट गई है यहाँ से, कोई नहीं, अब डॉक्टर कहेगा प्लास्टर बांधो, तो वो डॉक्टर यही प्लास्टर बांधेगा कि यहाँ पर कह देना उसको कि यहाँ क्यों बांध रहे हो भाई, यहाँ बांध दो, एक ही बात है, यहाँ टूटे यहाँ बांधो या यहाँ जुड़ तो जाएगी। संभव है नहीं ना। वैसे ही जहां से टूटता है ना मॉलिक्यूल वहीं पर जुड़ता है, यानी हड्डी जहां से टूटती है वहीं से जुड़ती है, वैसे ही मॉलिक्यूल भी जहां से टूटता है वहीं से जुड़ता है, ऐसे कभी नहीं जुड़ेगा। टूटा कहां से? यहां से, तो यहीं पर जुड़ेगा। साथ ही कैसे? सल्फर से। सल्फर से टूटा है ना तो सल्फर से ही जुड़ेगा। यस और नो जल्दी बताएंगे बात फटाफट। बात क्लियर हो गई होगी, सबको समझ में भी आ गई होगी बात क्लियर। और साथ में क्या बन जाएगा बच्चों? H2SO4। क्लियर? देखने में लगता है कि H2SO4 ही यूज किया था, H2SO4 ही वापस बन गया, तो क्या हो गया ये? अरे कुछ नहीं, जैसे जी अपने आप ये कंसंट्रेट फॉर्म में वहां अशुद्ध था, ये शुद्ध H2SO4 तुम्हें प्राप्त हुआ है, राइट। H2SO प्राप्त, H2SO4 प्राप्त करने की एक शुद्ध प्रक्रम की विधि भी है ये एक, जरा ध्यान दे लेना। नाइट्रिक सल्फोनीकरण, सॉरी। चले, ओके जी, ओके डन, आगे चलते हैं। इनके नाम जरा आईयूपीएसी नामकरण बताते जाओ भाई।
ऑर्थोक्लोरोबेंजीन सल्फोनिक एसिड। ये मैं नहीं, आप बताओ, मैं तो बता ही दूंगी। चलो आप सोच रहे हैं मैडम सब आप ही बता दो, अरे नहीं है, तुम भी करो कुछ। फोर्थ अभिक्रिया लास्ट इसकी क्या है? फ्रिंडल क्राफ्ट। जरा ध्यान देना, फ्रिंडल क्या नाम है? अब ये एक तो वही है, तुम्हारे जैसे ये बोर्ड भी हो गए। फ्रिंडल क्राफ्ट, क्राफ्ट अभिक्रिया। फ्रिंडल क्राफ्ट अभिक्रिया को दो भागों में बांट दिया, फ्रिंडल क्राफ्ट एल्किलीकरण और फ्रिंडल क्राफ्ट एसिटिलीकरण। बात समझ में आ गई? जल्दी बताओ यस और नो। फ्रिंडल क्राफ्ट एल्किलीकरण और फ्रिंडल क्राफ्ट एसिटिलीकरण। एल्किलीकरण, एल्किल मतलब सी एच थ्री का जुड़ना, याद रखो एल्किलीकरण, एल्किल और क से क्लोरीन, एल्किल मतलब ये तो पता ही है आर सी एच थ्री होता है। एसिटिलीकरण, सी एल तो आना है, क्या है तो acyl C H three C double bond O, ये एसिल ग्रुप है। तो इसकी रिएक्शन किसके साथ राजा? इसकी से रिएक्शन क्लोरोबेंजीन के साथ, यहां से एच या यहां से एच, आपकी जहां से इच्छा, दोनों ही स्टेबल है, पर मोर स्टेबल क्लोरो पेरा पर होता है क्योंकि वो सममित होता है, अधिक स्थायी होता है। क्या बना प्रोडक्ट जरा जल्दी फटाफट बताओ। Cl और यहाँ पर C H three, orthochlorotoluene, right. Para ज्यादा स्टेबल होता है, आप बना सकते हैं, फटाफट साथ में ही बनाओ मेरे। और यहाँ पर क्या बना अब बताओ, यहाँ कैसे जोड़ू? सी एच थ्री सी ओ लिखूं या सी ओ सी एच थ्री लिखूं? जल्दी बताओ, जल्दी कमेंट में लिखो भाई, बातें करवा लो बस, कभी भी शुरू हो जाते हो। अरे नहीं भाई बाद में करेंगे पक्का, क्लास का टॉपिक पूरा होने के बाद में हम लास्ट में पक्का पांच मिनट बातें करेंगे, उससे पहले पढ़े पढ़ाई करो, ठीक है, डन। चलो फिर, चलो फटाफट। तो क्या बना? C double bond O C H three. Clear, समझ में आई? ऑर्थोक्लोरो एसिटोफिनोन।
ऑर्थोक्लोरो एसिटोफिनोन। लिखो लिखो, नाम लिखो, जल्दी जल्दी लिखो। रिएक्शन दोनों क्लियर, एसिटिलीकरण और एल्किलीकरण क्लियर हो चुका है। नाउ हम आ चुके हैं अपने अंतिम पड़ाव पर। कहां पर? जहां रासायनिक गुणधर्म खत्म होने वाले हैं। तो लास्ट अभिक्रियाएं कौन सी है भाई? धातु के साथ अभिक्रिया, धातु के साथ अभिक्रिया। बच्चों धातु के साथ अभिक्रिया में क्या क्या थी धातुएं? फटाफट कमेंट में बताओ जल्दी। देखो मैं इतने सारे क्वेश्चन पूछ रही हूँ, फिर भी पता नहीं तुम्हें टाइम कैसे मिल जा रहा है। कितना धातु के साथ अभिक्रिया कौन कौन सी? पहली मैग्नीशियम, याद है? एल्किल हैलाइड्स में भी पढ़ा था, सोडियम और कॉपर। क्लियर? अपन ने पीछे एक नेम रिएक्शन पढ़ लिया है, फ्रिंडल क्राफ्ट एल्किलीकरण। अच्छा अब तक कितनी नेम रिएक्शन है फटाफट कमेंट में लिखो जल्दी से। बातें करने से तो अच्छा है कि मैं तुम्हें होमवर्क ही दे दूं इस तरह का, ठीक है? जल्दी लिख के बताओ। तो मैग्नीशियम के साथ सबसे पहले रिएक्शन करना है किसकी? एरिल हैलाइड की। बच्चों ध्यान दो, Cl इधर H, हाँ या ना, प्लस Mg। मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। तो यहां पर हम लोग इसको यहां Cl लगाओ और यहां H लगाओ, ठीक है। तो यहां पर अपन देखेंगे यहां से टूटेगा और बीच में से, क्योंकि वहां पर भी यही तो था R X plus M G, तो ये बीच में घुस गया था यूं और बन गया था आर एम जी एक्स। बताओ इसका नाम क्या है? किस वैज्ञानिक ने दिया था ये? किसने? ग्रिग्नार्ड, ग्रिन्यार्ड अभिकर्मक है। किसकी उपस्थिति में होता है ये? शुष्क ईथर की। क्यों? क्योंकि अगर ये शुष्क ईथर में नहीं रखोगे तो रिएक्शन हो जाएगा और रिएक्शन होके एल्किल हैलाइड की तुलना में सीधा क्या बना देगा? नमी के साथ रिएक्शन करके एल्केन या फिर डाईफेनिल का निर्माण कर देगा या बाईफेनिल का निर्माण कर देगा। तो यहां पर ये हो गया क्या? एम जी सी एल, ग्रिग्नार्ड या ग्रिन्यार अभिकर्मक। क्लियर? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी बताएंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके डन, ये तो हो गई बात क्लियर ग्रिन्यार अभिकर्मक की। अब आ जाते हैं हम किसके ऊपर? सोडियम धातु पर।
बच्चों आपको पता है ना, पीछे अपन रिएक्शन पढ़ के आए गए तो उसे क्या कहा था, जब alkyl halide reaction with sodium, तो कहा था वुर्टज अभिक्रिया, याद है? हाँ या ना? और वहीं पर यदि क्या हो, सोडियम तीन तरह से रिएक्शन दिखाएगा। अगर सोडियम दो बेंजीन रिंग के साथ क्रिया कर रहा है, क्लोरोबेंजीन, या फिर एक एल्किल हैलाइड और एक क्लोरोबेंजीन के साथ रिएक्शन कर रहा है, या फिर केवल एल्किल हैलाइड के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो क्या होगा? ध्यान देना, वुर्टज अभिक्रिया, वुर्टज अब बेंजीन के साथ फिट हो रही है ना, कौन? एल्किल हैलाइड, तो नाम दिया वुर्टज फिटिंग अभिक्रिया। और यहां पर केवल बेंजीन है, एल्किल हैलाइड नहीं है, तो ये वुर्टज वहां से कट और केवल दो बेंजीन फिट हो गई, फिटिंग अभिक्रिया। ये नेम रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे अच्छा एक्सप्लेनेशन नहीं होगा, इसलिए जल्दी से जल्दी इसको उतार लेना। बात समझ में आई? तो अपन को ये तो अपन पढ़ चुके हैं ना, ये वाली तो यहाँ पढ़ना है। तो यहाँ सोडियम रिएक्शन करेगा तो क्या बन जाएगा? दो बेंजीन रिंग आपस में, इधर Cl, मैं छोटी बेंजीन बना देती हूँ, ये बहुत बड़ी बड़ी बेंजीन है, plus Na plus Cl। Molecule को हमेशा ऐसे अरेंज करो कि वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। क्या बन गया राजा बच्चों? बाई फेनिल। यस और नो? जल्दी बताओ जल्दी। डन जी डन, क्लियर? यस। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिखो यस मैम। लास्ट रिएक्शन है कॉपर के साथ, ये है आपकी नेम रिएक्शन। अगर सोडियम और मैग्नीशियम की जगह कॉपर धातु का यूज किया जा रहा है तो ये एक तो ऊपर से जाने वाली अभिक्रिया हो गई, थोड़ी ऊपरी ऊपरी सी बातें हो गई है तो, तो नाम दिया उलमान अभिक्रिया। उलमान अभिक्रिया क्या है? उलमान अभिक्रिया। बात समझ में आई कैसे होगी? सिमिलरली वैसे ही, बस यहाँ पर आयोडो बेंजीन लेनी है, plus C U plus iodobenzene.
क्लियर? और प्रोडक्ट बन गया बाईफेनिल। बात कितने बच्चों को समझ में आई जरा जल्दी से बताएंगे, फटाफट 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 क्लियरली बताओ जल्दी, और जल्दी से इसको उतारेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। ओके, उतार लिया होगा मेरे साथ साथ ही, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपके रासायनिक गुणधर्म क्लियर है, इसमें कोई डाउट नहीं है और होना भी नहीं चाहिए। जहां तक मेरी, जितना मैंने अब तक दस सालों में बच्चों को पढ़ाया है, जितना मेरा अनुभव रहा है बच्चों के साथ, वहां तक यही अनुभव कहता है कि इतना क्लियरली पढ़ाने के बाद बच्चों को कोई डाउट नहीं रहता है। अगर फिर भी है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं सॉल्व करूंगी, आप मुझे कमेंट में लिखकर भेजना। ओके बेटा, चलते हैं आगे। अब अपना लास्ट टॉपिक जो अपने चैप्टर को अंतिम पड़ाव की ओर ले जाएगा। ओके, तो अब शुरू करते हैं हम कुछ महत्वपूर्ण पॉलीहेलोएल्केन्स, राइट। पॉलीहेलोएल्केन्स क्या होते हैं? कुछ महत्वपूर्ण पॉलीहेलोएल्केन्स जिनमें है आपके पास, लिख दूं पहले, अच्छा, पॉलीहेलोएल्केन। ओके बच्चों, क्या है भाई? पहला एथिलीन क्लोराइड, एथिलीन क्या क्लोराइड। अच्छा, एथिलीन क्लोराइड का फॉर्मूला हमेशा ध्यान रखो, कार्बन की चार संयोजकता, मेथेन, ठीक। अगर इसकी एक हाइड्रोजन को हटा दो तो उसके बाद इसका नाम मेथिल, ठीक। अब आपने दो कार्बन हटा दिया तो क्या हो गया? मेथिलीन। इसे हम लोग कार्बन के साथ में अगर दो ही हाइड्रोजन है, इसका मतलब इसके साथ कोई कार्बन और जुड़ेगा, तो नाम दिया क्या? एथिलीन, सॉरी मैथिलीन। हाँ मैथिलीन ही है भाई, हम तो भूल ही जाते हैं, मेथिलीन, ठीक है। तो यह आ गया मेथिलीन।
क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। क्लियर हो गया? जल्दी से उतार लो भाई। तो अब मेथिलीन क्लोराइड का फॉर्मूला क्या हुआ भाई? जब केवल क्या बचा हो, दो ही हाइड्रोजन बचे हो कार्बन के पास, तो ये हटा दें, इसको हटा दें। ओके जी ओके, लो जी लो, हटा दो। मेरे बच्चों को तो बात समझ में आई गई है। ये आया C H two C L two, ये इसका फॉर्मूला है। डन, ठीक। अब चलो आगे। अब ये कैसे बनता है, सबसे पहले ध्यान दो। जब भी आप एल्किल शब्द की बात करते हैं या हैलोएल्केन की बात करते हैं और वहां क्लोरीन जोड़ना है, तो आंखें बंद करके रिलैक्स होके वही सोचना जो मैंने बताया है। क्या कि एल्किल हैलाइड जब भी रिएक्शन करते हैं हेलोजन के साथ, तो वो हमेशा कौन सी रिएक्शन होती है? मुक्त मूलक अभिक्रिया या प्रकाश की उपस्थिति में होने वाला समांश विखंडन। तो वो होगा अगर आप मेथेन की रिएक्शन क्लोरीन के साथ कराएं प्रकाश की उपस्थिति में, तो आपके पास होगा C H three C L plus H C L. इसको तोड़ के देखना चाहते हैं तो ये देखिए C H H H H plus C L C L, टूटा, यहां से टूटा, मुक्त मूलक मुक्त मूलक मुक्त मूलक, ये इसके साथ, ये इसके साथ। दिख तो रहा है ना सबको? बच्चे कहते हैं कमेंट में लिख रहे हैं बहुत थोड़ा मैम तेज बोलो तेज बोलो। अरे इतना तेज तो बोल रही हूँ, सुन नहीं रहा है, क्या कर रहे हो तुम? चलो जी चलो, बात समझ में आ गई। Okay, product is done, right, clear. फटाफट कमेंट में लिखेंगे यस मैम। मैं आप लोगों से ज्यादा बातें कर रही हूँ, मुझे लग रहा है मैं पढ़ा कम रही हूँ, ऐसा तो नहीं है? चलो जी चलो, पहली रिएक्शन समझ में आई, इसको आप कंटिन्यू भी कर सकते हैं। अब अपने पास C H three C L आया है, तो भाई सी एच थ्री सी एल, अरे ये तुम बच्चों की तरह पेन जो है ना बिना मतलब ही चल जाता है कभी कभी। C H three C L plus C L two is equal to बच्चों क्या आएगा, एक हाइड्रोजन फिर गया, C H two C L two plus H C L, methylene chloride बन गया क्या? यस, फटाफट लिखो यस मैम, जल्दी लिखो जल्दी। आ गई बात समझ में। तो अब हो गया ये बनाने की विधि। मेथिलीन क्लोराइड का उपयोग कहाँ किया जाता है? जनरली इसका उपयोग प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में किया जाता है। किसका? मेथिलीन क्लोराइड का उपयोग जो है प्रयोगशाला में, साथ ही जो धातुएं होती हैं उनकी फिनिशिंग में भी इसका यूज किया जाता है। धातुओं की चमक होती है ना, सोना है उसको चमकाना है तो किसका यूज करेंगे आप? मेथिलीन क्लोराइड का। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, इसका उपयोग समझ में आ गया। चलते हैं आगे। आगे दूसरा है आपका क्या? दूसरा है आपका chloroform. It's a very important chloroform.
क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म क्या है, क्लोरोफॉर्म क्या काम करता है, जरा ध्यान देंगे। क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला लिखो जल्दी सब बच्चे फटाफट, आप भी मैं नहीं बताऊंगी, फॉर्मूला सबको पता है, जल्दी बताओ मुझे फटाफट फटाफट, कमेंट में जल्दी लिखो किसका फॉर्मूला क्या होगा, जल्दी बताओ, जल्दी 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 फटाफट जल्दी। क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला बताओ तो। नहीं आया? अरे तुम तो भाई, अच्छा तुम यूं सोच रहे हो कि हम नहीं बताएंगे तो मैडम तो बता ही देगी दो मिनट में क्या होता है, है ना? अरे तुम इतने होशियार कब से हो भाई? अरे लिखा करो भाई राजा। C H C L three, no no, ये नहीं है। कौन सा है फॉर्मूला बताओ तो? यही है, किसका? क्लोरोफॉर्म का, राइट। चले आगे। अच्छा इसका फॉर्मेशन पढ़ते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कैसे बनता है। एक्चुअली इसका निर्माण किसकी विधि, किस विधि से होता है, तो बताया गया कि क्लोरेल, क्लोरेल ट्राइक्लोरो एसिटल्डिहाइड की रिएक्शन जब किससे करवाई जाती है, NaOH के साथ कराई जाती है, तो क्लोरोफॉर्म का निर्माण होता है। Trichloro acetaldehyde, trichloro one two three, इसे हम क्लोरेल भी कहते हैं, एसिट एल्डिहाइड इसे हम क्लोरेल भी कहते हैं, chloral. Okay, reaction with NaOH, बेटा इसको ऐसे भी लिख सकते C double bond O H. Molecule को हमेशा ऐसे अरेंज करोगे टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए, टूटा minus plus double bond O. Clear? Product क्या बन गया? ये एच यहां आ गया, जल्दी ध्यान दो, क्या बना? C H C L three plus H C double bond O O N A, sodium formate. इसका नाम क्या है? Sodium formate. Clear? और ये क्या है? क्लोरोफॉर्म।
सिंपल। बात समझ में आई, बहुत उपयोगी है। क्लोरोफॉर्म का उपयोग कहाँ किया जाता है, जल्दी बताओ कहाँ? मूवीज तो खूब देखते हैं हम सब, देखते हैं ना। किडनैपर्स जो लिक्विड का यूज करते हैं वो क्या होता है? वो ऑर्गेनिक कंपाउंड क्लोरोफॉर्म है, राइट। इसका उपयोग ऐसे किया है, क्योंकि ये हानिकारक बहुत है। और एक बात, एक क्वेश्चन है क्या कि क्लोरोफॉर्म को हमेशा रंगीन बोतल में ही क्यों रखा जाता है? कलरफुल रंगीन बोतलों में ही क्यों भरा जाता है भाई, क्यों बंद रखा जाता है? क्योंकि क्लोरोफॉर्म जो है C H C L C L C L three, अगर आप इसे ऑक्सीजन की उपस्थिति में खुला छोड़ देते हैं तो ये क्या करती है, ऑक्सीजन इसके साथ रिएक्शन कर जाती है और क्या बन जाता है, C O C L two plus H C L. इसका नाम क्या है? ये एक विशेष जहरीली गैस है, फॉस्जीन। कौन सी गैस है? फॉस्जीन गैस का निर्माण हो जाता है, जो कि क्या होता है, लंग्स में जाकर मैथिल अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देती है, जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया। साथ ही फॉस्जीन गैस जो है ये जो बनती है, इसको यदि तोड़ना है, रोकना है, तो हमेशा क्लोरोफॉर्म में एक परसेंट एथिल अल्कोहल मिलाकर रखना चाहिए, जिससे कि वो क्या करता है, वो विषैली गैस बनने से रोक देता है। कौन? Ethyl alcohol. It's a very important topic और कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको पता होनी चाहिए कि एक विषैली गैस का निर्माण हो जाता है जब इसको वायु में या फिर हमेशा रंगीन बोतलों में कवर करके रखा जाता है और ये हमेशा बंद ही रहता है, खुला नहीं छोड़ा जाता, रिएक्शन के दौरान ही निकाला जाता है। अगर खुला छोड़ दोगे तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके एक विषैली गैस फॉस्जीन का निर्माण कर देता है। क्लियर, बात समझ में आ गई है? तो चलते हैं आगे, फटाफट उतारेंगे। अब आता है अगला, जैसे क्लोरोफॉर्म का निर्माण हुआ वैसे ही किसका निर्माण हो सकता है? आयोडीन का, है ना। क्लोरोफॉर्म, आयोडोफॉर्म, इसको क्या बोलते हैं? आयोडो। क्लियर?
बात समझ में आ गई होगी। तो क्लोरोफॉर्म आयोडोफॉर्म का भी निर्माण ऐसे ही होना है। कैसे, किसके साथ में? क्लोरेल। तो क्लोरेल की जगह क्या होगा? अब आयोडीन लगेगा और यहाँ पर C double bond O H plus किसके साथ रिएक्शन? के ओ एच के साथ। प्रोडक्ट क्या बनेगा? Similarly C H I three, right? Yes और नो जल्दी से कमेंट में लिखेंगे। और इसका उपयोग जो है किसमें किया जाता है? एज ए एंटीबायोटिक के रूप में, प्रतिजैविक के रूप में भी आयोडीन का उपयोग किया जाता है। बात समझ में आई? बहुत यूज है, उपयोग तो थ्योरी में आप किताब से भी पढ़ सकते हैं, पर रिएक्शन कैसे होती है वो समझ में नहीं, इसलिए मैं बहुत ज्यादा फोकस कर रही हूँ। क्लियर? ये तो हो गया। साथ में ही इसके ये थर्ड हो गया, फोर्थ एक और है, किसका निर्माण? सी सी एल फोर का निर्माण। इसका निर्माण भी वही है, मैथेन की अभिक्रिया क्लोरीन की प्रकाश की उपस्थिति में यदि करा दी जाए तो क्या बन जाता है बेटा? Similarly C C L four plus four H C L. पर ये अभिक्रिया किसके? 400 डिग्री टेम्परेचर पर संपन्न होती है। बात समझ में आ गई? तो क्लियर, फटाफट देखे जल्दी से उतारेंगे। ओके जी, ओके, यस और नो फटाफट फटाफट कमेंट में लिखेंगे। लास्ट टॉपिक, चैप्टर खत्म, और सबसे इंपॉर्टेंट भी है डीडीटी का निर्माण। डीडीटी क्या है? एक कीटनाशक है। क्या है डीडीटी? एक कीटनाशक है। डीडीटी का फुल फॉर्म बताओ। डाइक्लोरो डाइफेनिल ट्राइक्लोरो एथेन। डीडीटी का फुल फॉर्म क्या है बच्चों? डाइक्लोरो डाइक्लोरो डाइफेनिल ट्राइक्लोरो एथेन। बात समझ में आई? यस और नो? चलो जी चलो, इसका निर्माण कैसे होता है? किसका? डीडीटी का फॉर्मेशन किससे होता है? फटाफट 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 बताएंगे। वही सिमिलरली किसके साथ रिएक्शन? क्लोरेल के साथ। C C C double bond O H reaction with किसके साथ बच्चों? बेन, क्लोरोबेंजीन के साथ। पता है मैं अभी एक ट्रिक बताऊंगी तुम्हें ताकि तुम्हें इजी हो जाए। अच्छा, डाइक्लोरो डाइफेनिल, डाइफेनिल में ना दो बेंजीन, फिर इन दोनों पर क्लोरीन, तो दो क्लोरीन हो गए।
ट्राइक्लोरो, एक दो तीन, ट्राइक्लोरो एथेन, दो कार्बन है तो एथेन। क्लियर? वैसे तो क्लोरेल का फॉर्मूला तो याद होता ही है, फिर भी अगर ना हो जिसको क्लोरेल। ठीक, मॉलिक्यूल को हमेशा ऐसे अरेंज करोगे वह टूटता और जुड़ता हुआ नजर आए। आइए जी आइए, टूटता और जुड़ता नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जल्दी बताओ, यस और नो, हाँ या ना? बोलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बोलो भाई क्या हो गया? यही है क्या? जहां से हड्डी टूटती वहीं जोड़ा है कि नहीं? कि कांधे से, कोहनी से टूटी ना कांधे पर जोड़ी है, ऐसा तो नहीं है? अच्छा ना, देखो नाम देखो, dichloro diphenyl trichloro ethane, it's a D D T. इसका उपयोग कीटनाशकों के रूप में किया जाता है। इसका भी अभिकर्मकों के रूप में यूज होता है, पर सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है इसका यूज, जिसको अपने को याद रखना है। तो now chapter is complete, happy? Okay ji okay, बिल्कुल। जितना आज मैंने पढ़ाया है बच्चों, प्लीज इसको नोट्स में लिखना, ऐसे ही इसको अच्छे से लिख कर के बार बार प्रैक्टिस करना। प्रैक्टिस जितना करोगे उतना ही ज्यादा आपको चीजें क्लियर होगी। एक बार से नहीं होती, चाहे आप कितना भी कोशिश करें, एक दो तीन बार कम से कम उसको लिखना पड़ेगा। ओके, तो जितना कोशिश हो सके करो ताकि बात क्लियर हो जाए। तो जब तक मैं नेक्स्ट क्लास में अगले नए चैप्टर के साथ आती हूँ, तो मस्ती से पढ़ना, अच्छे से ध्यान लगाकर खुश रहो, मस्त रहो और लेकिन पढ़ते रहो। Thank you.